कि देखिए दोस्तों अभी हम बात करेंगे अल्टर नेटिंग करेंट अब देखिए यह चैप्टर कहते लोग कि यह बहुत खतर नाख रह त यह कैगी और इसमें इसमें कोई गलत बात हो रही है लड़के तब भी रखते हैं लड़किया तो रखती है लड़के भी रखते हैं तो यहाँ पर बात चल रही है अब यह चैपकर टुफ तो है पर अगर आप ध्यान नहीं देते हो तो अगर आप ध्यान दे तो इससे इजी कोई बनाई नहीं है यकीन मानों बहुत सिंपल चैप्टर है कोश्चन भी बड़े सिंपल आते डारेक्ट डारेक्ट कोश्चन आते हैं इसके उपर तो चलो डूट ही जोटा जिसको बोलते हैं डी सीर डी सी का मतलब क्या तो डी सी अब अब तुम में इसके पारे नहीं होता है जो बचपन में आप लोगों ने बहुत यूज किया छोटी चोटी बैटरी आते तो बैटरी रिमोट की बैटरी और एक थोडी चोड़ी सी बैटरी उसको जीम जीम में लगा लेते हैं तो जिन्दा हो जिन्दा वो चोटी सी वेल्यू वो डीसी करेंट पैदा करता है और चोटी सी वेल्यू होती तो आपको फरण नी परता लेकिन वही एसी लगालने तुमने लाज तो तकड़े आएंगे तुम्हें सीधा खौलता हुए तेल दिखाएदेगा और पाफ इतने किये कि आ नरकी जाने तो खौलता हुए तेल दिखाएदेगा फेटा ध्यान देना आप यह थे को बज़ाओ क्यप करेंट हो नियंक होता है जो हम बचंपन से अबतक देखते आ रहे हैं डाइक्क कुछी नहीं होता अगर हम बोले आ यह और यह समय को क्या देखने को मिलेगा कि करेंट कि वैल्यूस अधिंट की विक्स है टाइम अंगि बढ़ रहा है ब्स फाइब से तो हम बोले हैं हम डरेक्क्र के चिंए वाद करेंगे डीदिस सी महीं बात करें हैं कि अ ओब देसे के पड़ना इए अब तुम बेंगे का मतलब होता क्या मतलब होता है ऐसा हो मतलब अ नहीं पता है बहुत होता है क्या आप और मतलब नहीं जानते जानदा चभी अगर नहीं जानते तो देखिए और लेटेंड और अल्टर स्नुंत बोलते हैं जिसार मना मालनों हमारे प्रिंट भाई फ्रीम्स भाई ने राहुल वाई फ्रीम्स भाईने राहुल को कुछ कर दिया तो राहूल अब प्लैनिंग बना रहा है रोहित के साथ कह रहा है कि तू भी आर मैं भी आर चल उसको मारते हैं चल उसको मारते हैं तो प्लैन क्या बनाया कि समझे वेरी बात आल्टरनेटिक चुब जाओ आल्टरनेट का मतलब क्या होता है मैं आपको बदलना तुमने खराब कर दिया चोड़ो बढ़िया श्टोरी बनाए थी बहुत खतरनाव सी ठीके ना बदलना जैसे मैं बता रहा हूं ना जैसे मचल स्टोरी कंटिनियों कर देता कि समझ में आजा और आपका समय है कि इसको ऐसे करेंगे या इसको एसे मारेंगे या इसको वहां मारेंगे तो इनको प्लैन बदलना तो ऑल्टरनेटिव का मतलब होता है दुसरा और आपका समय है तो आप क्या पाएंगे की करेंट बदल रहा होता है करेंट की वैल्यू चेंज रही होती है और पोलेटी भी देखो पहले करेंट की वैल्यू यहां पर है जहिने जिरू धियान देना प्लीज, बहुत जुरू धिया धियान देना है। पहले करेंट की वेल्य रेट्ट की वेल्यू जीरू है। फिर आपके current का value maximum पहुँच गया फिर current का value कम हो गया फिर नीचे चला गया direction change हो गई फिर तो value बार बार चेंज हो रही है उपर नीचे उपर नीचे उपर नीचे उपर नीचे समझे भी बात को तो जब value चेंज हो रही हो तो उसको बोलते हैं alternating current अब मुद्दा यह है कि यह alternating current पैदा कैसे होता है मुद्दा यह कि सर आपने बताया alternating current होता है alternating current में value change होती रहती कभी 0 कभी 2 कभी 4 कभी 10 कभी 5 कभी 3 कभी 2 कभी 1 ये कि मुद्दा यह है कि alternating current हो बनाए कैसे लेकिन alternating current बनाए कैसी मुद्दा हमारा अभी भी होई है और नेटिंग कैसे बनाएंगे उसके थोड़ी से आपको बाते बताता है अल्टरनेटिंग करेंड बनाए जाता है एसी जन्रेटर अब तुम बोलोगे सब एसी जन्रेटर तो हमने पढ़ाई नहीं पढ़ने के नीड भी नहीं बड़ा सिंपल होता है थैंज में थाई यह ला नौर्स पोल अफ मेंगनेट इसके अंदर एक लूप रख देते हैं लूप क्या रखते है लूप और इसे लूप को न हम रोटेट करवाते हैं इस लूप को मोटर लगा दो या सबसे असान तरीका क्या था तरवाइन वाला सिस्टम तरवाइन आप क्या करो यहां पर ऐसे गोड़ी टाइप बना दो कि और कहीं से हाइ स्पीड में पानी छोड़ दो यह जो पानी आएगी पानी डैम से रिपन का गूमेगा फंखा से लगा हुए राड घूमेगा और मैं ऍल्जक से ओंगी यह और अम पूछ थो समझना मैं न यह पूर सो कोल तो होता गया है दोस्तों कि यह घूमेगी और आपको पता है जब भी मैगनेटिक फिल्ड में आपने इमाई चप्टर में पड़ा है जब भी मैगनेटिक फिल्ड में कोई कोई घूमता है जब मैगनेटिक फिल्ड में कोई कोई घूमता है तो वहाँ पर यहां पर आपको यह में पैदा होता हुआ मिलेगा और भाइस आप जो इनोट साइन ओमेगा टी यह आप लोगों को पता होना चाहिए उसके लिए मैं शमाज आता हूं अगर आपको नहीं आता है तो ठीक है अगर यहां पर इतना E.M.F मिलता है मेरे बच्चो और इस EMF को बोलते हैं, E naught sin omega t, जहाँ पर E का मतलब आपका EMF है, E naught का मतलब होता है, बता दूँगा E naught का मतलब बाद में, omega का मतलब बता दो आपको omega क्या है यहाँ पर, अगर हमने rod को घुमाया है, यह घुमा है, रोटेट हुआ है, तो किसी ने किसी speed से घुमा होगा, यह angular speed है मेरे दोस्तो, this angular speed मेरे प्यारे बच्चो, मेरे होनहार बच्चो, this angular speed is called, this angular speed is called what, omega, t का मतलब क्या है, time, तो यहाँ पर अभी आप समझना कि अगर एक North Pole, South Pole के बीच में, एक कोईल को घुमाएंगे, एक वायर किया गया कोईल को घुमाएंगे, तो इतना EMF पैदा अगर आप इस EMF के देखते हो, मेरे प्यारे बच्चो, अगर आप इस EMF को फुरा ठीक से देखो, तो लिखा है, जो EMF है, वो समय के साथ बदलेगा, t लिखा न, t, अगर time की value 0, तो EMF 0, time की value 1, तो EMF कुछ और, time की value 2, तो EMF कुछ और, जैसे समय बढ़ेगा, EMF की value change होत होते, तो आपको क्या मिलेगा, मेरे प्यारे बच्चो, कि EMF, sign के हिसाब से change हो रहा है, और sign का graph बच्चपन से हम जानते हैं, ऐसा होता है, कई सारे बच्चे होंगे, जो नहीं जानते होंगे, बच्चपन में उन्होंने देखा नहीं हो गई है, कई सारे होते हैं, जिनको अगर हमएं हलका सा feel ले, तो EMF का मतलब होता है voltage, क्या मतलब होता है, तो अगर हलका-हलका feel ले तो, यानि जो voltage है, वो change होंगा, sign का हिसाब से, समय के साथ, तो voltage को अगर change होगा, voltage अगर change होगा, तो आपको क्या लगता है, कि यहाँ पर एक बार ऐसा point आता है, यह वाला point, इस पॉइंट को देखिए ध्यान से मेरे दोस्तों अगर आप इस पॉइंट को ध्यान से देखेंगे मेरे पैरे बच्चों अगर इस पॉइंट को आप ध्यान से देखेंगे तो आपको देखने को क्या मिलेगा ये पॉइंट है हाइस्ट क्या पॉइंट है ये ये पॉइंट यह point highest है इसी को बोलते हैं हम E not क्या बोलते हैं कि भीया देखो graph के अंदर एक point तो होगा जो विल्कुल peak होगा जो की maximum होगा तो यह जो E not है यह हमारा peak है प्यारे बच्चो यह जो E not है यह हमारा maximum है प्यारे बच्चो तो यह होता है peak यहां फिर maximum value तो E not का मतलब दोस्तों य maximum value कि सर्थीक आपने बताया कि alternating current AC generator से बनाया जाता है तो अभी अपने alternating current तो बताया है नहीं फिर बता रहा हूं देखो हमने प्यादा कर लिया हमने कुछ नहीं किया हमने का यार जब हमें E not by R और यहां क्या हो जागा sin omega t जहाँ पर r का मतलब resistance होता है तो आप क्या देखेंगे कि अगर हम emf को resistance से divide करेंगे दोस्तों तो आपको current मिलेगा और e naught को r से divide करेंगे तब भी आपको क्या मिलेगा क्या मिलेगा बताओ i naught मिलेगा e naught भाई r क्या वाजागा आपका i naught यहां पर साइन है और यह क्या है है? तो आप यहां पर क्लियरली देख सकते हैं आई इसटेर टू आई नोट साइन अज Tet, अजूक ए भाई आर आपका आई बन जाएगा इनोट भाई यार देखो, इनोट यहां पर मैक्सिमम् था, यहां पर आई नोट क्या होवा? यानि अगर मैं इसका graph बनाऊं, अगर मैं यहाँ पर current और time का graph बनाऊं तो current भी, यहाँ पर current भी आपका समय के साथ change हो रहा है, current भी आपका समय के साथ change हो रहा है, current भी आपका समय के साथ change हो रहा है, I is equal to time पर depend ज़र रहा है, और sign के हिसाब से, यानि आपका current भी ऐसे छीजा है लेकिन यहां पर ये जो हाइट होगी इस हाइट को हम आई कहते हैं आई नौट कहते हैं मैक्सिमम कहते हैं यह जो हाइट है इसको'll आइनोट कहेंगे मैक्सिमम और आप पर आपने 11 थलकी भी पड़ी हो तो मैक्सिमम हाइट को ही एम्पलिट्यूड कहते हैं क्या कहते हैं इसको हम एम्पलिट्यूड भी कहते हैं मेरे दोस्तों तो एसी चप्टर को समझना बहुत एजी है कोई टेंशन वाली बात नहीं है तो अनुट मेरे दोस्तों मेरे बचो मेरे प्यारे मेरे प्यारे बचोव यूटे नॉट इडाउन फर्र हम धूब बचाते हैं । कि क्यों कि देखिए दिस इससलाइड आप समझिये मैं हलका स्लाइड बनाया आपके लिए कि alternating current किसे कहते है देखिए मेरे प्यारे बच्चो मेरे सुन्दर सुन्दर नलायक बच्चो तो लिखा है current whose magnitude changes continuously with time alternating current किसे कहते है AC किसे कहते है जिसकी value समय के साथ change और यहां लिखा है यह DC है direct कोई change निसीदा सीदा काम चलेगा है तो छोटी सी बात मैंने आपको नोट करा दिया है यहां मैंने आपको यह भी नोट करा दिया है वेन वैन और कोईल वैन अकोईल इस रोटेटेड इन मेगनेटिक फिल्ट एन और alternating EMF is induced यह एक alternating EMF आता है जो बदलता रहता है इस इकल टू इनोट साइन ओमेगा टी अगर दोस्तों अगर हमें करेंट निकालना है तो रोजिश्टेंस से डिवाइड करना पड़ेगा तो आई इस इकल टू आइनोट साइन ओमेगा टी और दोस्तों यहाँ पर आजनट का मतलब और आइनोट चा मतलब क्या मैंने आये उम्प powerless MR आए नोट का मतलब पीडमेड करेंट और पीक मतलब होता है मैकसिम या फिर एक कौर sir हमने बढ़ाइए आपको आम्प्ली टी वोड क्या बदा है मैंने आम्प्लीटी यूद क्या होताया आप लेटी और प्रिंस ठीको अप अंधर आई या लेती हो आप जोर जोर से वाज आवाज तो नहीं आई पठीक है कैसे मैं समंझ नहीं आ रहा है इतना तगड़ा कुछे जुक रहा है क्यों घर से सो क्या आया करो अब यहां पर कुछ कूर बात यह पूर प्लीज हो गया ठीक या अगली बार से नहीं करेगा ठीक है अब मेरी बात संओ देखो आपको ना हमेशा छोड़ो बहुत ग्यान बाट चुका हूँ बच्छपन से आज तक अब नहीं सुनो आप लोगोंने पड़ा E is equal to E not sin omega t जहां omega नाम की चीज होती है omega उसका मतलब क्यों होता देखिए तो omega होता है अगर एक पूरे चक्कर की बात करें तो 36 डिगरी तो टू पाई बाई टाइम पीरिट जहां पर टी का मतलब क्या है टाइम पीरिट और एक ही जोती है अंत पाई यहां फ्रिक्वेंसी और दोस्तो इस का मतलब क्या होता है कि और अंग्मीलर फ्रिक्वेंसी न हूँ दोस्तों को दर्थ तो नहीं कोई दुख तो नहीं कोई कश्ट नहीं कोई बाई प्रिंस तब इत्वराव है कि फिट्स हो गया तो भाई यकीन मानो यह चैप्टर ना खा जागा तुम लोगो चैप्टर में हर एक बात को समझा जोड़ी है बिटा अधर के लिगा है हाउस हाउस में जो एसी सप्लाई होती है दोस्तों देखिए अच्छा कई लोगो फ्रिक्वेंसी का मतलब नहीं पता ह मतलब क्या होता है फ्रिक्वेंसी का मतलब होता है वन सेकेंड में क्या मतलब होता है वन सेकेंड में कितने साइकल कितने साइकल कितने राउंड जैसे मैंने का यार देखो साइकल का मतलब साइकल नहीं आपर साइकल चक्कर होता है क्या यार मुझे इतना समल के चलना बढ़ कि प्रिक्वेंसि का मतलब होता है वन सेंड में किसने में जखकार जैसे मैंने गा मानलो मैं यहां पर एक खूटा गारू क्या गारू और खुटे से रस्टी बांदू और मैं किसको लूँ इस बार नहीं भूट रसी और रसी से बैल को बाद दिया बात बराबर यह तुम्में कूज आज करना खूटए से रस्तिक्ते से बैल ओर बैल चक्कर काट रहा है Disc Anda है तो बहुत ठीच से गूंग रहा है है सब्सक्रीं कि ऊवद्टे के चार गूमेंगा तो उसकी कितनी होगी चार तो फ्रिक्वेंसी का मतलब होता है वन सेकेंड में कितने चक्कर मेरी बास समझे तो कोई इंसान एक सेकेंड में कितने चक्कर काट सकता है कितने साइकिल कम्प्लीट कर सकता है वही उसकी फ्रिक्वेंसी होती है तो समझ यह यहां लेका है कि घर के अंदर जो एसी सप्लाई होता ह घर के अंदर जो बन के आता है उसकी फिर्क्वेंसी को कि उसकी फ्रिक्वेंसी को उन्हें से 50 हर्ज aircraft और लृई यानी कि घर के अंदर एक सेकेंड में ऐसे पचास बार फूम जाता है एक सेकेंड में पचास बार इसी बहुत ज्यादा है एक सकंड में पचास बार लिए पुछ भी नहीं है जब हाई फ्रिक्वेंसी तो आपको तू हंड्रेट भर्ज का भी मिल जाएगा अललग अललग घर के अंदर यह सप्लाई करते हो तो लो यह दो थोड़ी तो बचने के चांस थोड़े और तो इस दुबारा उठाता है और अगर तुम्हेत किराया कर नहीं करना तुम्हें दिल्ली से भीर जैना कोई रहताइंगा जैना उन cent से यहां reflection में खुद को देख रहा हूं तो चलो कहानी यह सुनो जहां से कि यह सब बाते आपको पता हो न अच्छी इस नोट कर लो फिर हम आगे वरते दोस्तों फटाफट नोट मेरे प्यारे बच्चो अब दोस्तों कहानी यह है कि ना अब एक दिक्कत है दिक्कत यह है मेरी बास सुनो कि यह अगर current है और यह समय है दिक्कत यह है यह यह ग्राफ ही दिक्कत है इस्टार्ट अब मेरी बास समझो हमने alternating current को समझा हमने पहə ौमेगा को समझा हमने frequency को समझा हमने इनोट को समझा हमने ऐनोट को समझा लेकिन दिक्कत यह है कि मेरे से की से बोला अरे ने कि इल नोडक दैठ deduction कि वहलु आरहे हैं किया तो है तो नर्समाइ। दो है कभी थीन और फिर टीड़ है जो है कि इतनी सारी वैल्यो मेरी बात समझो मैं आपसे बोलू है अब बात करो मानल मैंने टो पुल अरहन भाई अल्टरनेटीग करेंट की वेल्यू गया है तो कहारा है सर में को देखा जी रो भी होता है तो जी रो नहीं बोलेगा यह लॉजिकली बोलेगा वन है मैंने मौहित से बोला भाई क्या वैल्यू मौहित कह रहा है जिस इंसान ते पूछो कहें अलग-अलग व जिसे मालनों कि इस भाई को दिली से बिहार जाना है इस भाई को दिली से बिहार जाना है तो अपनी कार से जा रहा है इसने खूब पैसे कमाया बढ़िया बढ़िया कार लिया आप कहरा गाउं में कार चमकाने जाओंगा मैं ठीक है तो अपनी कार लेके यहां से बिहार निकल तो हसने वाली क्या बार्ट तो गभी स्पीड जीरो कभी 10 जहीं कभी 12 कभी 15 कभी 100 जब गाऊं पहचा इसके दोस्तों ने पूछा अरे वाइव नहीं कार क्या स्पीड जाया है तो अब यह बोले आप मेरे तो यह लगा लें यह लगा लें लगाले on an average on an, so problem यह है कि जब हमारे पास। विकल्प ज़्यादा हो तो हम सहारा लेते है on an average का हम ने का सब्सक्राशब है alternating current के बारे में मझा नहीं आ रहा तो लोगे उनका average value लो, क्या लो? average value क्या पंढ़ने झाएं हम करने धे तुन ले रहे हैं एवरेज वेल्ई टिक एवरेज वैल्यू या फिर कह सकते हो मीन भी बोलते आप लोगों को मिन वैल्यू क्सा ओफ ए सी आवर Ore और फॉल-साइकल समय्ज्ट किया और यहां तक हम गए तो हम वैल्यू निकाले कैसे तो वैल्यू निकालने में आप लोगों का सब कुछ निकल जाएगा अब यकीन वानों पहली बोल रहा हूं जिसको यह समझना आए क्योंकि इसमें इंटीक्रेशन लगेगा वह आप बोलना यह टॉपिक भार में जाए इसको रट लेना है क्योंक के बस डीप इंटीक्रेशन नहीं है उनके यह टॉपिक हाई नहीं मैं क्या कोई भी नहीं समझा सकता आपको हाँ अगर आप भगवान जी के अफ्तार हुए तो आप पहली बार में समझ जाओगे या आपका दिमाग बहुत शार्प है अब बहुत बुद्धिमान बहुत सक पर बढ़ बढ़े तो और तुम्हारी किसम अरी समझ भूगे ना समय समय था फ्ली कोई तुम्हारी कशना इस आप इसले खारा हूँ तुम लग बंधिन निकरो निवा सम्झेर वे निप करो है नहीं बहुत आफ डिमांड आप डिमांड नहीं कर पाएंगे और विटा फिर सुबह जाओ दिमांड नहीं करोंगे तो यहां पर दिमांग लगा जा रहा है पूरा बढ़िया से कि जीते तब भी जीत हारे तब टीक है याँ अब काम की बात कैसे जुनों दोस्तों कि यह किसी को समझना आया है न आएगा यह तो इतिहास रभावे फिर भी देखते हैं तुमने किता दिमाग है तो हमने का यार हमेना वैल्यू निगालनी है यह एन ऐन अन एवरेज काम करना है तो हमने लिए दिमाग लगा के यह तो करेंठ कैसे निकलेगा टोटल चार्ज अपन टोटल टाइम बताना पड़ेगा तो किसी को को पता नहों तो बता दू किसी भी टाइम पर एट एनी इंस्टेंट किसी भी समय पर ना करेंट को लिख सकते हम डी क्या बात है करेंट आप कहीं लोग बोलेंगे हमें यह नहीं आया अरे क्यों नहीं आया भाई चार्ज निकल जाये तो मजा आजाये ऐसा मजा आजाये कि वहीं क्या बात है मजा आ दिक्यू को रख लो और डी क्यू को पकर लो और डी क्यू पकरने को दिटी को उद्र भेज़ दू आई नोट साइन ओमीगा ठी डी ठी क्या बात अब ठीक है अब दोस्तों आपको निकालना है टोटल चार्ज क्या निकालना है तो आपको करना पड़ेगा इंटेग्रेशन देखो डीकी उसे ख्यू बनाने के लिए हमें इंटेग्रेशन करना पड़ेगा इंटेग्रेशन करेंगे तो ही हो जाएगा आई नट साइन टो मेगा T DT आए नोट साइन अमेगा अटींटू क्या बात है दोस्तों दोस्तों अब तुम्हारा बजने वाला जाने आई आक रहीन शाएगा तीजबी आज दो है तो आ चाहेगा oma t अब तुम्हें दुख दर्ध कस्ट पीरा पेन जलन सब होने वाला है अब ध्यान दो कैसे अब मेरे दोस्तों अब मेरे दोस्तों आई नोट साइन का का इंटीकरेशन बताऊ मुझे शाइन का इंटीकरेशन बताऊ चाहिए साइन का सारी बच्चे कह रहे हैं मायनस कॉस्स को क्या था वाला कर रही है आप भी वाले हो वाले हो इतने कॉन्फिडेंस क्यों कह रहा है अरे मैं ऐसे मजाक नहीं रहा हूँ एक्षिली मिना बाइलोजी में होता ही नहीं होता है तो समझे तो साइन का लिख देते हैं माइनस कॉस ओमेगा टी और जब इंटीगरेशन करते हैं नीचे ओमेगा आएगा नीचे क्या आएगा समझे और देखे हमें लिमिट कहां से फुल साइकल जीरो से लेगे टी तक अरे यार बायो वाले की क्या गलती है सोचो आप मुझे ऐसा लगता ना बायो वालों के लिए फिजिक्स भी अलग से डिजाइन करना चाहिए लेकिन फिर वह बिचारें भी के रह जाएंगे बता इस लोग की एवरेज उमर पता कितनी होगी थी 40 साल 35 साल मैंने बहुत दर बता है बात जब हमारा बायोजी और इंसम में साइंस में इतनी डिसकवरी नहीं थी तो लोग जल्दी जल्दी इदम मतब ऐसा है लोग जान बचके ददस बच्चे पैदा कर रहे थे 12-12 बच्चे कु लोग क्यों पता है रीज़ già यह था कि पहले उनको बता Sith कि बच्चा खेले का साप काटे निकल लेगा या बच्चा खेल रहा है बुखार राए आगा निकल लेगा त्योंकि पहले बुखार से लोग बहुत मरते थे अ thitte इसलिए उन लोगों ने प्लैनिंग कर रही थी दस करने हैं एक आतो हाथ में आएगा बड़ा हो जाएगा आपको साप काटे नेवला काटे लड़की काटे हो मजाग कर रहा हूं सोरी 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 कोई भी काटे आप बच जाते मालों आपको डिप्रेशन हो गया तो बाइलोजी बाइलोजी वालों ने ढूंड दिया है एंटी डिप्रेशन वाली गोलिया खाओ अच्छा अच्छा फील होता है तो बाइलोजी वालों के वह जैसे दुनिया है यह आजके टाइम पर इतनी सारी भीमारी आती है उनकी सॉलूशन ढूडते हो लोग ठीक है लेकिन लोगों सब्सक्राइब कि थोड़ी मैस उनके बाए होती है तो काम के बाद क्या है ध्यान दो परते हैं तो अब जीरो से टी साइन कामने कोस लिख दिया अगर विटा यह माइनस ने आया तो यह जए जिए जिरो से टी है क्या यह जीरो से टी और यह हमारा चार्च चल रहा है चार्च यह माइनस आई नॉट ओमेगा लिमिट है लिमिट बशते है बाता है आप एक वास्टिवा लिखना है अब आब उम्यगा को खोल के लिखो में क्या होता बताओ टू पाइब बाई लिटे और इस को टी की जगह पूड करना अपर कै निसम्जाएं ओमेघा गहोता है बदाओ तो पॉर भाई ही और टी की जगह पे सrüे सीरा को माय नागाना और फो फुर्टक से जगह रहेगा वाज रहेगा फुराइगा टूपाइटी अडियो जीर ल Mys com यह रहे है श्युक्त में लीजा लेलिया लिए अमुझे कुछ निकरना ईक वाली जो मेलियो को समेगा टी-क था और पर एक जागा टी यह गती तूपाई वाई थी अम मेरे दोस्तो आई नोट बाई ओमेगा अब टी से टी गया कॉस्ट टू पाई कितना होता है कॉस्ट टू पाई कितना होता है एट वन होता है तो चार्ज की वेल्यू इतने आ गई तो लिखाए लिखवाद है यहां पर कॉस्ट टू पाई वन कॉस्ट जीरो डिग्री वन तो वन मैंस वन कितना आ गया फ्रसुट फ्रसुट पाई साम छार्ज कि वैल्यूए जीरो आ रही है अगर चार्ज की वैल्यू जीरो आयेगी समझना किसी को पहली बार में सब्सद Anyone स Mengरवग दो है तो जीरो एंद जीरो अपन में Ēं मोल्य ती कितना हो गया आपका बिजली बिल ले रहा है बेटे बेटे देख साइंस क्या कहता है साइंस कहता है करेंट क्या है जीरो तुम उसे बिजली ओफिसर उसे बोलगा आजा बेटा करेंट की वैलियो जीरो है टार वाज थे तो कहानी यह है कि साइंस साइंस नहीं कहा ओवर फुल साइकल एवरेज करेंट की वैलियो सिरो प्र उलाग होगा यह तो यह इस बात में दम नहीं अब कुछ और पड़ेंगा तो लोगों ने जिमाग लगाया लोगों ने क्या दिमाग लगा है हम आगे पढ़ेंगे तो आप प्लीज इसे नोट कीजिए सब्सक्राइब करते हैं इस्टार्ट करते देखो यह नीचे ओमेगा कहां साया यह यह वाला ओमेगा कहां साया यह इंटिग्रेशन का नियम है कि साइन ओमेगा थी का और कॉस कॉस है तो साइन का दो चूगा है यह ओमेगा की जगह हमने लिख दिया दोस्तों कि विजली वाले के पास माल कौन गया था बतां किसको ले जाए कृष्ट तो अब नहीं तो आपने से जो भी बिज़ी वाले के पास गया कि मेरे मास्टर मेरे मास्टर ने कहा था देख बेटे ओवर अ तुम कल्कूलेशन करके दिखा है इंटिगरेशन लिमिट उधर कह रहा हूए तयार कर अपने कलीक को कह रहा है तो तयार कर वायर तयार कर यह बास वायर लेका यार लगा जया तुमारे नाख मुझान पे बैटा करेंट जीरो है क्या नहीं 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 बिजली भी लाएगा तो आप तहान यह है जब भुडब ही जयां दो जब वर फूवस्ट अ गयल गया तो लोगनए करेंगे लोगने डिमांगा लगा हुर्ट नेंगे आन नकालेंगे किसमे लिए तो लोगने हावत है के ल? में तो सेम लिए दो प्लीज अब आपको अलग से लिखना है चुप जाओ मैं तो इसी में चेंजेस कर रहा हूं वर्ट टॉपिक का नाम क्या रहेगा टॉपिक का नाम रहेगा एवरेज वेल्यू या फिर मीन वेल्यू ओवर हाफ साइकल किसकी बात कर रहे हैं हाफ इस बार हम हाफ साइ टाइम भी जगा टी एगा बस सेम रहेगा यहां परजीरो से क्या हो जागा टी कि जगा पर क्या हो बताओ घुली है अरे मुर्ड को समझ्ञे आ रहे हैं सबकु सेम चल रहा है टाइम की जग पर टी वाइटू तो यहां से श्रैप दूबार करा देता हूं मैं आप लोगो क ठीक है कोई टेंशन ही नहीं है देखो बस सब कुछ सेम रहेगा फुल की जगह हाफ आएगा अब इंटेग्रेशन करते हैं चार्ज है यह यह आई नोट है साइन क्या होता है माइनस कॉस ओमेगा टी डिवाइड वाई ओमेगा डिवाइड वाई और इसकी लिमिट कहां से कहा की ओमेगा और टी और स्ट्राइम के जग़वर हमें पूट करना है ऑफ यह मायनस और मैइनस पॉट Presca 2-2 ओमेगा और टी और टी डिव जग़वर एब यह अगा अब मेरे दूस्तों मेरे सुन्दर वच्च्चों मेरे 5니다 यह जेता हो सुनों चार्ज लिगाबर क्या है आइनोट भा puppies उमेगा देखो 2 से 2 गया ट से T और स्ञाइब वहलाश पा इस वस्फडर्न होता है बढाता हो लिक देता हूं पाइद कॉस्पाइब सभी माइनस वं पहता है और कौस जीड़ डियो टीव्स होता है तौच इसनोट अमेगा मैनस क्यों पाइस कैद इह आज की दुनिया हो बादा और ऑग多 क्रेंट चला है अभी एक हम दो डेंट चल रहा है बहुत जदा बहुत जदा बहुत जदा बहुत जदा बहुत जादा अभी मैं घलती से घ्र मैंस माइनज माइन सब्सक्राइब प्लस हो रहे है और मैंने का अच्छा उनलों को नमस ज्यादा बढ़ ली निक गलत नहीं है सहरे मास मास माइनस तो सहिए और पिर बोल रहा है तो मैं किसी को सब्सक्राइब कहता गलत है इस एप एप जक्री एख according to math according to sense कि मैंस माइनस है कोई बात नहीं माइनस माइनस यह माइनस माइनस क्या हो जागा प्लस तू आई नोट बाई ओमेगा वे खुल आम बोला गर तो आई सबस्क्राइब मैं तू अचैन से तू आई नोट ओमेगा कितना होता है और बगल में डी टू ने तो तो आइड़ वाई बै आभ दोस्तों टू भाई भाई परेंगे ना यह बता है अगी जो टो पॉइंट संथेंगा ठीक है जीनों पाइंट एक बांग अग। तो 2 by pi को अगर हम solve परेंगे तो इतना आएगा, 0.636 के आसपास या आता है, यानि कि जो current की value आ रही है, half cycle में किसमें आ रही है, वो निकल गया रहा है, 0.636 I0, यानि बोला गया, समझना वेरी बात को, बोला गया, अगर ये हमारा peak value, क्या ये, peak value, तो इसका average क्या लेंगे ह अगर ये हमारा peak value है, I0 is peak value, तो average क्या आएगा, average इसके आसपास आएगा, किसके आसपास, 0.636 into में I0, मेनी बास समझे, यानि अगर मैं आपसे कहूं, example के तो इक आएगा, ये 100 A कितने का है, तो average कितना माना गया है, average कितना माना गया है, बताओ, average माना गया है, जो average माना किया, वो मना गया है, 0.636 into में I0, यानि कि 100, तो कितना आएगा, बताओ, almost approximate कि अगर हम बात करे, तो approximate कितना आएगा, 63 A के आसपास, कितना आएगा, यानि कि अगर आपको average value देखना है, तो माली जी अगर वो उसकी उचाई पहुंसती है, 100 तक, कहां तक, तो on and average कितना मान 63, जैसे for example, आपकी जो car थी, आपकी car कभी 100 भी touch की थी, आपकी car कभी 0 भी touch करी थी, जब आप सुसू कर रहे हैं, तो कोई गलत बढ़ है, फिर हसरा है, अरे करते नहीं हो, तो जैसे car जो है car, कभी, चुब जाओ, कभी car जो है, car कभी 100 थी, कभी 50, कभी 30, कभी 80, कभी 90, इसी परिकार से अगर current की value change हो रही है, 1, 2, 3, 10, 12, 15, 16, 100, अगर current की value 100 तक जा रही है, तो इसकी mean value कितनी आ रही है, 63 ampere, तो on and average बाते कर रहे हैं, पर ये भी ethical नहीं है, ये भी सही नहीं है, बोलो क्यों, मतलब तुम बढ़े smart बन रहे हो, कि पूरे cycle में answer 0 आ रहा है, तो आधा ले लो, ये भी logic है, मेरी बात नी समझे, बात नी समझे, वो कह रहा है, पहले answer 0 आ रहा है, अच्छा, 0 आ रहा है, तो कुछ जुगार लगाते, तो पूरे current की, पूरे full cycle की study मत करो, आधा की कर लो, और ये कोई logic है, तो ये तरीका भी अपना बेकार है, तो इस वाले नहीं आएगा, पर पढ़ना दा सब कुछ है, छोड़ ने सकते ना कुछ, अरे क्या हो गया यार, वहा नहीं अभी तक, शुपता हो गया, रही मैं, और यार, चलो, guys, start करते आगे, मैं दो कर रहा, आज 2-3 गंटे पढ़ लेते हैं, लगे तार 5-6 गंटे में खतम करते हैं, चलो, आज 8-9 गंटे बढ़ेंगे, 10 गंटे, 12 गंटे, 15 गंटे, ठीक है, कंबल की नीड है, अभी, मेरी बात सुनो, 5-9 गंटे आज पढ़ते हैं, शप्टरों खतम करते हैं, छुट्टे का दिन है, हरे कृष्णा, हरे कृष्णा, मतलब, आज जन्न मास्टमी का दिन है, चलो, सो दोस्तों कहानी यह है, कहानी है चुट्टी, भाई, ठीक है, कल हम पढ़ेंगे कि यह सब बेतु की बाते है, असली बाते होगी, आज तुम लोग इधर ही घूमने आने वाले हैं, पिछली बार हमने बात किया था, कर लिया था, अब हम इस बात में अटका हुए थे, कि आप तुम कह रहे थे कि फुल साइकल में वैल्यू जीरो आ रही है, तुमने अपने ही मंसे कहती है, हम हाफ साइकल का निकालेंगे, आज यह कुछ बात होती है, मतमना, एसी की एफ आक्टीव वैल्यू निकल बारेंगे, शाक्टीव वैल्यू नहीं निकाल पारेंगे, शाक्तिव वैल्यू समस्के हो, जो रिय यह जाथा, फील यह क्या मतलब है, कि हम पूरे का निकाल लेका आंसर जीरो आएगा, तो हाफ क यह है कि हमें क्या करना है हमें निकालना है effective value of AC alternating current की effective value निकालनी हों कि एफटीव वेल्यू ऑफ ऐल्टरनेटिंग टरेंट अल्टरनेटिंग करेंट की एफ वेल्यू निकालनी है आप तुम बोलो कि हम कैसे निकाले एफ आप टिव यह इसका और नाव रखेंगे रूट मुझा रहा हूं रूट मीन स्क्वर वैल्यू आरे मेस बताऊंगा बाद आरे मेस वैल्यू अब इस बात को लेके बढ़ा हो चल रहा है टेंशन विवात चल रहा है कि निकाले कैसे टेंट बंदा आया वह बंदा कैता यार तुम लोग क्या फाल तुम यह क्या कर रहे हो एक असान तरीका बदार हो वह बंदा गयता तुम्हें रहें लेलो रहेंग सब्सक्षाइब सभी सब्सक्राइब उसवेल्यूंद समेड़ पालék तुम लगात यॺ डीसृ सब्सक्राइब में तुम लगा दो AC क्या लगा दो AC समझ ना मेरी बात उसी हीटर में DC लगा दो उसी हीटर में AC लगा तो सफाई सायो बिल्कुल आगर हरसेथ चलो तो उन्हों दिमाना लगाया गया कैसे निकाले रियल वैल्यू और यहां पर ना मालो इसकरेंट की वैल्यू है 100 एंपियर कितना है और जो गर्माहाट पैदा हुई जो हीट पैदा हुई वही मालो 500 जूल किता हुआ आपने 100 एंपियर का करेंट दिया और हीट पैदा हुआ 500 जूल हां यहां का करेंट आपको नहीं बता है यहां करेंट आपको लेकिन हीट को तो फील कर सकते ना अगर यहां भी हीट यहां तो 500 जूल का है जैसे यहाँ पर जो हीट है, मैंने कहा अगर 100 एंपियर 500 जूल हीट पैदा करता है, तो 500 जूल हीट कितना एंपियर पैदा करेगा, 100 क्या बात है, या निक हमने AC की वेल्यू भी निकाल ली, कितनी होगा AC की वेल्यू ऑटोमेटिक, 100, AC की वेल्यू कितनी होगी ऑटोमेटिक, आप तो जो दिमाग लगाओ, सिंपल बात है, मैंने कहा, 100 एंपियर का करेंट 500 जूल हीट पैदा करता है, 100 एंपियर करेंट 500 जूल हीट पैदा करता है, अगर यहाँ पर भी सेम हीट है, तो करेंट भी तो सेम ही मानेंगे, यानि एक इन डारेक्ट तरीका हो गया, अल्टरनेटिंग करेंट को नापने का, यानि DC की वेल्यू ही AC के बराबर हो सकती है, अगर हीट सेम पैदा हुआ, मेरी बात नहीं समझे, कि मुझे इस पत्थर को तोलना है, कि यह पत्थर कितना है, कितना वजन है इस पत्थर का, क्या करूँ, क्या करूँ, तो राजू लेके आऊंगा, एक तरफ रखोंगा जो मुझे पता है, बात समस्य है बात, एक किलो, दो किलो, से पता है दस किलो पांच किलो बाट होता है बाट तराजू पे बट्टा बोलते हैं तो मैं तुम यहां पर तरीका वोला कि भया तुम क्या गर रहे हैं तुम AC की वैल्यू कभी 0 निकाल दे रहे हो कभी रहे हैं त Bible 20 पशुंचल हैं पांसो जूल रहा हो रहे हैं है हमें किसी मतलब है फिर भीम की वैल्यू । DC current के बड़ाबर होगा DC current की value हमें पता होता है अब नहीं समझ माया तो what is effective यह क्या effective value है क्या हुम real value मान सकते हैं मान सकते हैं न भाई क्योंकि आपके घर का bulb की चलता ही जलता है यह energy से चलता है कैसे आरे में स्वेल्य ओफ एस निकाला गया समझें इन डिर्ट तरीके से तो अगर आप से कोई बोले चलो एक बाद इफिनेशन लिखता हूं फिर आप समझ जाओ ठीक ना आप इस एक बाद नोट करो फिर में डेफिनेशन लिगदूंगा आपके लिए नोट करो नोट करो है नोट करो चलो इस्टार्ट करते हैं विअंचर क्या लिख एक ओंपड़ो दोस्तो लिका शय गुवेल्याइए यह आऊ-मस में वैल्यो कि से गाऊ-मे तो वोलंगे इद इस दा वेल्योँ आफ ०ीसी Значит वय्विए क् produces same heating effect as produced by AC अगर दोनों में heat same है तो DC की value ही क्या होगी AC के बराबर same time में same resistance candle so it is the value of direct current देखो AC की value कितने बराबर होगी बताओ direct current के बराबर तो AC किसके बराबर है direct current के बराबर so it is the value of direct current which produces same heating effect as produced by DC और AC है ना समझ पार हो तो definition समझ भाया effect produced by AC it is the value of direct current which produces same heating effect as produced by AC in same time through same register तो बता प्लेक से नोट कीजिए बहुत बढ़िया तरीका है फटा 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 धूम मचा देंगे अब अब दोस्तों ध्यान दोगे आप लोग तो क्या देखने को मिलेगा आपको कि भाई ठीक है तुमने कह तो दिया पर यह निकाले कैसे पंगा यह है निकाले कैसे अब यहां भी भाई लगिया जिसावन देखना बहुत खतरनाक चीज है यह अब यह इंटीग्रेशन करने में क्या-क्या छूटे का वो सोचने वाली बात है अब प्रॉब्लम यह हम कहेंगे ठीक है वाई आप अगर हम ऐसे सिंपल ही बात करें डीसी में तो हम डीसी में क्या बोल सकते कि हीट का फॉर्मला जो होगा आई स्कॉर आटी होगा लेकिन हमने यह बोला ना उसी का नाम क्या रखेंगे घंट ए कि वहीं ऐसके बराबर होता है है और इसके लिए अगर हम हीट की बात करें तो यह instantaneous होता है इसका formula यह होता है i2rdt साथ हमने समझाओ बात पर फर्मला होता है हीट का i2rdt at any instant at any instant किसी instant की अगर हम बात करें तो किसी particular छोटे सा time के बात करें तो हीट का यह formula आप कई लोग करेंगे हमें तो हीट का फॉर्मॉला भी नहीं आता है सारे बच्चे फोन साइलेंट पर या वाइबरेशन पर लखेंगे प्लीज आई रिक्वेस्ट ठीक है तो आपको पता ही है उसने बोला है ध्यर्फोर हीट इकवल टू हीट अब हम कैलकुलेशन कर रहे हैं तो हम बोलें यह भी नहीं पता नर्ख में जाओगे सीज़ा मेरी बास समझे तो तुम कहरो सर यह हीट है यह भी हीट का फॉर्मॉला है यह भी हीट और यह भी हीट का तो देर्फोर अगर हम एकवल रखें तो क्या मिलेगा बताओ आई इफ्रक्टिव का स्क्वेर आरटी एकवल होगा किसके बताओ आई स्क्वेर ऑर्डी। आइफ्रक्टिव का स्क्वेर आअटी इसिकल टू आइ स्क्वेर आर डीटी का इंट्गरेशन नहीं सम्झे बरी बात अरे यार क्या और यह वह इसका जो राइट एंट साइड है और इसका राइट क्या हो गया आए अधिक आया नी मैंने हीट इक्वल टू हीट रख दिया अब यहां पर आप एक चीज नोट करेंगे आर ने आर को लपेट दिया यहां तो आई इस एक्टिव का स्क्वेर जेको टाइम को नीच अच्छा मेरी बात सुनना ध्यान से अगर मैं आपसे यह कहूं ध्यान दो अगर मुझे स्क्रिफ आई एक्टिव चाहिए तक्या मुझे यहां पर रूट लगाना पड़ेगा ऐसे वन बाई टी इंटिग्रेशन आई स्क्वेर डिटी अब तुम्हारे मन में आएगा पहले इंटिग्रेशन कम पड़ गया था कि रूट फूट और आगया देखो यह रूट मैंने जान मुझके लगाए तापको मैं फील दिसकूई है क्या देखिए आई इस अक्टिव को ही हम बोलेंगे आई आर एमस पदा है क्यों क्यों कि देखो आर एमस में एस का मतलब होता है स लिख से क्या क्या है कि गया तो सब को एड़ करने के मीन यहां पर और रूट इसका नाम क्या बढर जाता है और नाम बड़ता है नाम बढ़ता है तो क्वेल्यू फोलते और फैक्टी वैल्यू भी बहोते आप तो अगर आप चाहो तो यह पॉइंट शो करो अधरवाइस आपका तो यहीं से काम स्थाट है यहीं से करना है रूट फूट भार में जाए अब हमें कैसी भी आई इस अक्टिव निकालना है तो मैंने यार मन में सोचा मैंने का यार कहीं से जुगार तो करना पड़ेगा तो 1द्ер टी रखामने चलिण का माि मैं ठोता है इसे हैं तो आई का मतलब होता है नौल ऑी नौट साइन ओमेगा टी का मतलब होता है आईमट साइनी ओमेगाटी इसका ससुख्वे चलेगा जीरो से लेके टीत पूरा निकालेंगे हम पूरा कोई गंजोसी नहीं अब हम कहां फसके पता आपको इंटेग्रेशन चलो फिर भी करेंगे यार अब क्या करें करना तो पड़ेगा ना समझे अब मेरे दोस्तों आइनोट स्कुर को बाहर लेलो क्या बोला मैंने आइनोट स्क बहुत लोगल बात है जो इनसान बहुत टाइम से इंटीक्रेशन नहीं कर रहा है जिस इनसान को हिह नहीं कर रहे हों कैसे बहुता बात किईल आ आप जिसको नहीं आता क्या वहर इसकी लिए डिन इसको मैस से प्रॉब्लम में रट लेंगे वरना उनको चप्टर मुस्क नहीं लगेगा आप बोलो यह बाहर में जाए वाला टॉपिक यह टॉपिक में हम हैसी कर लेंगे वैसे एक्जाम मैंने के चांस कर लेंगे अब क्या होगा साइन स्कूर ओमेगा टी ना आपको बताऊं साइन स्कूर ठीटा को साइन स्कूर ओमेगा टी है नहीं इसको ऐसे लिखा जाता है अब मुझे पता नहीं कि कितना सही है कितना गलत है साइन स्कूर ठीटा पता है यह वी होता है अगाइक नाम है बंदा राजू है राजू का पापस सोहन है उसका पापा सब्सक्राइब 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 यहां मजबूर हूँ मुझे माफ कर दो अब यहां पर लिखना पड़ेगा वन माइनस कॉस्ट टू ओमेगा टी वाइब अब टू अब अब बगल में क्या चल रहा है डीटी दिकत हुई किसी को रोहन ठीक है चलो तो यह बात हो गई हमारी की बई साइन स्कुर्ण के जगए अब सारा खेल हैं इंटिग्रेशन का आई इफ्रक्टिव का स्कुर्ण अब मेरी बात ही समझे कई लोगों को लग रहा हो होता है वही वाली बात है तो होता है साइन स्कुर्ण ओमेगा टी होता अब आधि नहीं करता क्या हो गया क्या हो गया हो प्लिद के पहली फेज दो कि बाद में कोई दिक्रत नहों इस टू को उठाके मैं पहली धर ले गया हम पहली समझा रहा हूं है अब अच्छा वन की जगह पे टी और कॉस का इंटेग्रेशन पता है क्या होता है साइन तो साइन कॉस क्या बन गया साइन टू ओमेगा टी डिवाइड डवाइड टू ओमे अब को याद करना पड़ेगा बात है साफ है आप देगे सुनिए अब आपको लिमित पुट करना एकपर क्या पूट करनी है ती जहां भी टी है जहां भी टी एवहां टी मोट्ट करना है, डीदकए साइन वंवा embaixo k वकνα माइनस माइनस लाइना लिमिट लाइन के लिए अब जहां भी ती है, वहां ẽवहाँ दर्शीरो पंट करना है तो तो 0 आ ₹рий ही आजागास कि जीरो माइस एस दूला आब इसका बताओ, तो देखिये जब आप ओमेगा खोलो यह को तो बता ओमेगा पता क्या होता है तो इसाइन फॉर पाई जीरो होता है तो यह वाला पार्ट भी क्या हो जागा पूरा जीरो तो बता जिए अंदर की बात है जहां यह जो है ना यह आपने लिखे ना कहीं यह जागा 0 4by निकल के आएगा और वो जागा 0 यह जागा जीरो के बराबर ठीक है अब हो आक्षा किया आई फ्रक्टिव का स्कुर यह सब को 0 हो गए यह आगा बचा टी अट्री से एडिटी गया ये बचा आई नोट स्क्वेर भाई टू अरे मेरे लाड़लो तू तो आई क्या जाएगा आई फ्रक्टिव आई जो इसाक्ट थे फैसाथ समस्ते है इसाइए जो इसाथ पैदा कर रहा है वह रूट लगेंगा लगेगा आईनो दिश्कर भाई टू तू आघ जागा आई नोट भाई रूट्र्टू यानि कि यह है वो वैल्डू यहा वाली जिससे हमारा बिजली कि मिलिकल के आने वाले हैं यह आई यह अर्ण भाई रूट्रू क्या होती है मतलब बरना परता है आपको तोकि हमार पास वह वाली बात नहीं है कि हम इसे से कैसे करें तो आपको बिजली घुत्ते का भरना परता है हाइट का थोड़ा सा नंगें के निगला निकला कि आइस अपके बात करें तो वह हो रहा है मैक्सिमम का नीचे रूट टू या आरे में इसकी बात करें तो वह क्या होता है आई नोट भाई रूट टू तो बैटा टफ था मैं मानता हूं टफ था लेकिन हमारी भी मजबूरी है यार अब ऐसा तो है नी कि तुम्हें मजा नहीं आ रहा तुम्हें टफ लग रहा है तो हम मिठाई मिठा तो मिठाई मिठाई तो वह वाले किसा का कॉस का साइन जो भी है नोट किजिए इसे प्लीज अरे सुरो मैंने यह बता दिया क्या यह टी से टी कैंसल हो जाता है बच्चे पूछ रहे हैं कितना सब्सक्राइब दोस्तों तो हमने क्या सीख आपको समझ में आय अब जैसे यह जो करेंट है वन बाई रूटू कि निकालके देख लेना होंबग दे रहा हूं सब्सक्राइब कि इसकी पीक वैली जाती है सो एंपियर मालो तो तुम्हें कितना का इस आक्टिव एल्यू कितने की विजली मिल फर्मिए देखें इसका मतलब है दूसरा यह समझेगा फोड़ा सान तरीके से कि जैसे हमने का यार आई आरे मेस या फिर आई इसक्तिव इन दोनों का एक आउनसर आने वाला है आई नौट वाई रूट तू वैसे ही अगर हम हीट का इक वल करके यह अर्म से अगर निकाले ए और पे या फिर इस अक्तिव तब भी आउनसर आपको क्या रहेगा ए नौट बाई रूट तू अब यह वाला कैसे आता है लिकसे निक यहां पर हम भी यूज नहीं करेंगे यहां पर हम यूज करेंगे एफटिव स्कुर्ण आटी और दूसरे हीट का फॉर्मला क्या होगा बताओ इंटीग्रेशन यादे हैं तुम भी क्या बात कर रहे हो सुनो जैसे हमने दो फॉर्म लिखे नहीं यहां पर यहां पर हीट के कर सब्सक्राइब सब्सक्राइब यहां ऐनाओ ऑस और यहां इस यहां पर जाएगो आटम क्यों अवय गहां मेगा अभी हाङओ यहां इस अखतिवेद 17 अपर पार यहां सीम एथे उस्सेटिव है स्वेश और आप , यहां क्या हो जाएगा बताओ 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 इस्वेयर आर टी डिटी डिटी सोई मेरी बाती सम्दी क्या कर रहा हूं मैं अरे मुर्खो अब हीट का फॉर्मला कॉंसाल लिख दिया हमने वोल्टेज वाला यहां पर टी नहीं आएगा अपर आगा जीटी क्या है अभी रुकत रुकत जाओ कहानी क्या है हीट का यह वह लिखेंगे करके नहीं दिखाना तुम्हें बता रहा हूं बसलका था यहां पर यह फोर्म लेखेंगे नीचे भी चेंज कर देंगे आप कुछ नहीं आप देको सबकु सेम चलेगा देखना यहां आर से आर कट जाएगा आपका और ही कि और यहां पर कचलता रहेगा बताओ अब घर पए करना यहां कहलता रहेगा शेयर ऐख आख कर दो यहां पन द मीं नॉट ईनस्टक्र माद का अधर एनौट स्कट यहाँ भी क्या हो जाएगा यहां भी किया हो जाएगा और यहां पर आईफ क्या होग मताँ आई साक्टिव के नहीं फाक्तिव का स्ट्वेर ए वक्तिव सब कुछ सेम चलता रहेगा लाश्ट में क्याने कर जाएगा बता रहा हूँ कि दोस्तों मैं दुवारे कह रहा हूं सब कुछ सेम रहेगा चेंजेस कहां करने बता रहा हूं हीट का पहला फर्मला यह दूसरा यह नीचे आ रहाएगा लेकिन आर से आर बाद में कटी जाएगा तो अगले स्टेप्स में न जहां आई सक्टिव का स्वेर वहां पर क्या जा आपका दिकार किसी को एक बार आप इसे लिखळो कॉपी में कि वहांसे हम इनोट की वैली फिर निकल सकते हैं तो डूस्तो नेखो यानि मैंने को कहा क्यम इनोड भाई रूट 210 आज सकते हैं पर करके दिखाने की लोड़े सिंपल है एक बार यहां परip t का फॉर्मल यहां एक बार ये वाला फॉर्मला और एक बार एक बार एक स्कूर आर डीटी अब एक की वैल्यू पूट करो सेम इंटेग्रेशन साइन का चलेगा अंसर आ जाएगा कोई टेंशन किसी को पक्का पक्का अच्छा तो यह हमने पढ़ लिया यानि कि हमने क्या पढ़ लिया हमने यह बस जो पढ़ लिया पढ़ लिया आप काम की बाद करते हैं कोशन कर आता हूं एक दो कोशन है 220 वोल्ट है 220 वोल्ट 50 हर्च 220 वोल्ट 50 वर्च अप्लाइड अब लाइड टू एन इंडुक्टर उसरी नकर बोल रहा हूं रेश्टर ऑफ 10 न ऑ फन फांड फीक वैङ्लयो करेंड जोरिंड फीक वैल्लीएअज करनग पहकर उडश्ट्ट पानचंग कोशन को समझते पहले सॉलीशन समझयो कि यह कि तूट वॉल्ट 70 अब देखे आप है अब इसने 220 वोल्ट किया सोचो हम इसने 220 वौट वो दिया होगा जोईद कच भी नहीं बोला है क्या पीक वैल्यू का मतलब है आई नोट कब निकलता है तो आपको याद होगा इनोट वाई रिजिस्टेंस अरे अगर मैक्सिमुम करेंट चाहिए तो वोल्टेज भी क्या होना चाहिए मैक्सिमुम अच्छेंट फाइंट आपको सोचना है अगर मुझे चाहिए मैक्सिमुम तो मेरे को चाहिए नौट और मुझे रजिश्टेंस रश्चेंस कितना है यानि अगर मैं देखा जोगार कर लो कहीं से तो मुझे क्या मिच जाएगा आई नॉट तो मैंने कहां मैं इनोट कैसे निक जालू तो मैंने उपर देखा मुझे आरेमेस का फॉर्मला होता है वह होता है इनौट वाई रूट प्रूट और यहारेमेस कितना बताओ 220 तो 220 को जब रूट 2 से बंटिपलाई करूंगा तो मुझे मिलेगा इनौट क्या मिलेगा तो मैं कुछ निकरूंगा इस इनौट की व सbor्ट के रहा है अगर 220 वर्ट है यारे मैं 50 फृक्व्एयन तो कितना होब पीक वेल्स वेल्यृ फिरेरय का हुआ है यो कि क्या होता है इनॉट वाई आर ये- नौट प्ता नहीं है हमें पता क्या है आर मेशि Act एनॉट नि तो इनॉट निकाला उस इनॉट क्विक पुटिय अपना इसे नोट करो अच्छा कुछिंग दने वर्यवन कुछिंग दने बने नोट करो अच्छा है झाल झाल दन एरिवान दन सर दन रिवी दन खुछ से गरो बेटा डन एरिवान अप्लाइ प्लाइवर और बेस्ताशिर। प्रिटेंग नहीं अश्राइबान दिजय आफी टूर्श अश्राइब दिद्धार अश्राइब अव्राइब एंप लिए एंप लुट्ट है आप आप चलब को अधियान से कोशन के रहा है 220 वोल्ट यानि कि आपको देरेक्टा इर्मेस जब कुछ ना पता हो तो समझ जाओ कि आरे में सी है वहीं तो गाई आपको पता है कि जो एक्वेशन होता है वह होता है वह होता है इस इकल टू इनोट साइन असने बोला टाइम दिख्रत नी किसी इंस्टेंट पे इंस्टेंट का मतला होता है टाइम पुट कर नहीं आपको यह एम एक्वेशन और यह क्या है बताओ करेंड़ का आई आई नोट साइन ओमेगा टी अब मुद्धा यह है एक्वेशन के लिए इनोट की वेल्यू चाहिए तो इनोट कैसे निकालेंगे हमने का देखो आरे में से रखा है हम बोलेंगे जो आरे में सोता है वह होता ऊ chyba हुआ यह इनोट यह हीट रुट तो इनोट कितना होगा र्मस इंटूरोट तो हम कहेंगे बया दोसो पिज्गा दोसो तो ग्काँ है तो तो दोघ्ग हैं देखाई तो यहां पर मेरे दोस्तों और रखा है तो टू पांड यह है यह तो 2π, in to me 10, in to me T, अब दिक्कर थे किसी को, दर दो रहा है किसी को, तो हमारा जो EMF cancer आएगा, 200, root 2, sin, 25, T, अब current पर आते हैं, अब current के लिए I note चाहिए, क्या चिय किया, अब I note क्या होता है, अब I note क्या होता है, अब I note क्या होता है, आँ ऑलते हैं, I note होता है, E note by root 2, क्या यह लोग ने आधि कर दी आई नोट होता है और एक तो रूट यह अधिकर दी अधिन्यों नोटाइग और इनोट कितना है 200 तू इन लोट है रोट वाई तो आइन रोट चालीस रूट टू साइन ओमेगा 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 है 25 बढाइब तो ऐसे कोईशन भी आसकते हैं एक वेशन मनाने के लिए तो आप नोट कर लीजेँ आगे वहागे वठते हैं अच्छा कोईशन था नटरो यानि हम खेल खेलना सीख गए आई नॉट इनॉट इस समय ना पटाफुट चले स्टार्ट करते हैं देखो ध्यान से स्टार्ट अगला चलो यह हमने पढ़ लिया हमने भी पढ़ लिया कि वह तुम फुल साइकल में जीरो कर रहेते हो भाड़ में जाए जो तुम हाफ साइकल फ़र्मिला था आई स्कूर आट इसका जागा जागा जी स्कूर अपॉन में आर इंटू में टी बाइतना तो थोड़ा बार वी क्लास के बच्चे से उम्मीद कर सकता हो वसे इन डेरिवेशन पे ध्यान देने की जौर्ट नहीं इस सम नहीं आता है ठीक है नहीं आता है बस जो भी आपने बढ़ा अब आपने इजंटो क्या अल्टरनेटिंग source को alternating जबी सुट्र्स आपने बनाया है सिर्क्यट एक ऐसा सर्केट है जो बिल्कुल और तो पियोव सिर्किट रहे मतलब इसके अंदर दोस्तों हमने एक बाइबी एक रिज्टर है उस्सरें चाइए का लगा दिया दिया एशी अब हम सब्सक्राइब नहरी नोट कै'? जहां पर i not का मतलब होता है ? यह. याज रखना कि i not गांट कैनल डिन्हों का मतलब क्या होता है ? नोट मेट इन वाय रुखावाट तो बस हो agents गत्रम होगे तोपिक कि अब इसमें क्या इसका डियाग्राम होता है कुछ दिको डाग्राम तो फीजर डाइग्रम धित्दो फेजर डाइग्राम तुमने यह सी पहले भी बढ़ा है कैसे प्लता है स्कूल से तो फ़र कर थो फ़र का रहा है कॉंश्प्ट में तो है तो प्रयांद दो थे को द्यांति एंग्राम फ़र कहते लिएग्राम क्या होता है का चेंट सब्सक्राइब कि और रूंगा और कितने एंगल पर ही ओमेगा-टी एंगल यह गे बना दिया फिर हमने और किसको देखा हमने करेंगा तो सब्सक्राइब तो यह क्या देखने को मिलेगा और एम सेवफ में टो यह हमें फेसका मतलब होता है एंगल है गर इसका हूं फेजा डाइग्राम बनाएंगे और फेजा डाइग्राम बनाते गार्फ लाइँtest था अधिया अधिया हर इंसान के अंदर बच्चा नहीं बच्ची भी होता है अधिया बताओ यह कोई बात है कि भी लाडली बोलो औरे आध मचा दी यार अध मचादी अइंड़ी करें तुम्हारे सत के लोगे कि लिकिन ये लेकिन तुम्हारी फील目 को यहाँ पर खोड़ अरे यार कोई बात नी मुझे कोई फर्ग नी बर्दा तुम छोड़ो इट्स ओके देखा इस तरफ एमफ इस तरफ करेंट है चलो मेरी लाडली आरे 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 समय तो भी हम बना रहे विए डाइग्राम कुर्सी तो को रहा था है चलो का मतलो होता पड़ते है है चलना नहीं है तो यह हमारा यह मैं सबंदा यह मैं सब्सक्राइब करेंट का यह पर मुझे कोई बच्चा बता सकता मैंने करेंट को छोटा क्यों बनाए क्योंकि करेंट कह बाता है जब रॉइश्टेंट से डिवाइए टरैंट कितना अएगा और रद्टीश्टेंट के टना एगा और था चूंता है यह च्था कम हैं फ्सी तो करेंट चॉइब इसे कम होता है इस जाल्ड यह चॉण करेंट को से कम रखा जाता है तो हमने क्या किया हमने अल्टरनेटिंग सोर्स को एक रिश्टेंस के अंदर लगाए और फेरी उसके पढ़ी आप इसे नोट किजिए फिर आम आगे बढ़ते है येस प्रिया क्रिशन विल्कुल सही बेटा था था कुछ लाड़ ली बोला था अरे इस खुशी फीन हां टैन वेरी गुट अथ प्दा निस फिस इतनी आसान के सब्सक्राइब बढ़ता हूं को मिर्वार लगता है जूट है बढ़ता हम ऐसे बढ़ाते कि लोग से लोग को समझ में आजाए अच्छे से अच्छे को भी समझ में आजाए अधा क्या हो गया मुझे बुरा लगेगा और तु चाहिए जाएगा तो पता है क्यों कि भाई हमने काफी ट्राई किया लेकिन तुन स्टार्टिंग खराब करें अपनी अब एक वर इस और एक वर स्टार्टिंग गया तो एंड वी गया और भी गया कि अज़िए ऐसे नहीं बोलते लाडली पुस्पाजल अब तो बेचारे क्यों फसारे हो कितना सरीफ है देखो कोचिंग में वह यहीं लगता है कुस्पा मैं तुमारे स्कूल में बटा सरम करो सरम करो कुस्तो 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 लिहाज रखो टीचर है वाई बेबी मैं बेबी गाना भी तो बेबो लेकिन में इस्पूल में अची होती है यहीं तो जीवान है या देखो लेकिन आलबेस गिव रिस्पेक्ट तो चुब जाओ टीचर्स को लेकर ऐसे संबंद बनाना गलत है मतला ऐसे संबंद मतलब की मैं अच्छी रिखती है अच्छी है दर्स ओके लेकिन यह बोलना की करश है यह सब बहुत गलत है बिलीव में बेटा यह गलत है आपको सोचव वह किसी की मदर है या किसी की बहन है एज़ टीचर है आप उसम पर ऐसे नहीं देख सबते यह इस र बोस्त के पोल खोलो चाहिए सिच्वेशन कुछ भी हो यह बहुत गलत है समझे अच्छा करते हैं सटाट करते हैं सटाट सो मेरे प्यारे प्यारे सुंदर सुंदर बच्चो हम पढ़ रहे थे ऑल्टरेटिंग करेंट की एफ्टिव एल्यू और इफ्टिव वैल्यू दोनों एक तरफ ही होते हैं और फेदर डाग्राम और वेव डाग्राम पढ़ा था दोस्तों आज हम जो करने जा रहे हैं वह बहुत ही कठिन टॉपिक है अगर तुम्हें एक बार में समझ में आ जाए ना मैं अपनी सारी प्रोपर्टी तुम्हारे नाम कर दूंगा अगर कि मेरे पास मेरी प्रोपथी मेरे नाम पर कुछ भी नहीं है मैंने अभर समान भी लफ करिदा हूं तो कि और फम्हें की ने है तो मेरे नाम ते कुछ भी नहीं है दोस्तों इसलिए मुझे किसी ने गिफ्टी किया था यह टीश्ट मुझे मुंबई से किसी ने भीजा था मैं आपके लिए कुछ करना चाता हूं मैंने का भाई देख लोगों अलग होगा तो वह अलग है मुंबई से किसी ने भीया था ठीक है चलो काम के बाद और भी मुझे किस लोगों ने बोला है कुछ कुछ बेजेंगे अधिकर कुछ लोगों का रिस्ता भी देंगे मैंने का थाइंचो अरे आगे अले अधिक टिक यह दूसक्त तो पिछली वह पुंद ना प्लिट आट डेली फुन दिलेट का से गाता है क्या मतलब इसका मतलब इसका मतलब स्टार्ट के बाद तो आएगा तो यही तो प्रवलम है जब आप बच्चों के साथ यह सचाए बतारो जीवन की जब बच्चों के साथ बहुत प्यारे बन जाते हो तो बच्चे आपको फिर ऐसे लिए हलके में हैं आप चलो यह होता है आप टीचिंग प्रफेशन में सबसे सबसे घटिया बात यह सबसे बेकार बात कि जब आप चाते हो कि बच्चों से घुल मिलके उनकी प्रॉबलम को अंडरस्टेंड करके काम करो तो बच्चे जादा खुल जाते हैं अब मेरी बात समय ध्यान से दोस्तों कि कहानी क्या है कि हमने अभी जो बहुत टॉपिक है आज का टॉपिक के स्टार्ट करते हैं देखिए पिछली बार हमने एक रईश्टर के अंदर अल्टरनेटिंग करेंट को देखा था फेजर डियाग्रम डियाग्रम पड़ा आज हम इन डॉष्ट वेजो इंडॉट्टर कहाँ जाए यहां जिसकी designs कितनी है अब इसके अंदर नुआ और वहत्ष सापिसे लाइजा इसना युछ हो आल्टरनेटिंग सोर्थ मैं लगा गहा रहा हूं ऑमेडा की क्लाया द्या सुधकिग यह क्ली य रहों ही जिसीए हम यह समझना कि एगर इतनी वोल्ट विश लगाईंगे यह वक्हें। हमें निकालना है कमारा टार्गेट तो करेंट ही है ना तो निए क्या करें तो हमें याद आया कि में फूर लिए बसावान ऑलने 424 ग्या है प्योर कुकुल ग्या है फियोर डरे लो प्योर ली इंडक्टिव सर्क्टे लिए अंतुम में से बहुत सारे बोलेंगा यार मुझे नहीं पता है यह कहाँ होता है चाप्टर 6 सब्सक्राइब कर दिया इनोट साइन ओमेगा टी इधर क्या है ल को में नीचे ला रहा हूं दिखर आपको अरे की जगा यह पूट कर दिया और यहां क्या हो जागा बताओ डियाई वाइ डियरा अब मेरेको तो आई चाहिए बरूश मुझे लाके दिखाओ तो आई कैसे लाएंगे हम तो वन्हें दिमाग लगाया हमने का न इस डियर दो तो इनोट ऑमेगा टी दोस्तो इनोट साइन ओमेगा टी इधर में डियर दो नीचे ल है और यहां क्या जाग गाँगा अब दोस्तों लेकिन मेरे को तो आइच आई चाहिए विरकों मेरे टो चाहिए तो मैनना integration कर दिया कां कर दियो मैंने integration क्या बाद है तो अगर मैं integration क्राइब तो वहिए उन्ड़ा तो ऑईनोट साइन ओमेगा टी इन्टू मैं धीडिन और दोसतों नीचे लहुद नीचे लह नीचे क्या है और नीचे लह था ही थैसे तो काम कि राद क्या है किया रॉंस कि यह हो गया रइक है बहुत है आपा इटीरेशन में अपमसी लो में mt into dt और यहाँ पर हो गया आई क्या हो गया हाई आइट समझ में आती अच्छ अब हमें यह सुचना है साइन का इंटेग्रेशन क्या होटा यह सोछने वादात है तो माईनस काज आई तो माईनस काज ओमेगा टी और टाइब माईनस कोज ओमेगाती होगे हमारा आश है और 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 यह जो उमेगा है वो नीचे आएगा निए कि साइं ओमेगा एक होता है मैन सक्समेगा और इंटिक्रेशन हमें नहीं आता है उसको सब्सस्क्राइब होता है कि आदण है तो कुछ Serya इन पूरे को मिला के बोल रहा हूं मैं साहिन उन्हें गाने में बोला गया आदमी खिलोना है और तो नहीं बोला गया नहीं साथ नहीं है इसमें यहां पर सबको इक्वालिटी का दिकार है ठीक है और देजी समान होती है इन वह दोस्तों तो यहां पर कहानी क्या चल रही मेरे प्यारे बच्छों कि आई इस इकल टू इनॉट एल माइनस कॉस्ट ओमेगा टी वाई ओमेगा आप कहानी यह है कि वहीं आप मुझे बताओ कि मानलो मैं बहुत बेसिक एक्जामपल लेता हूं हमारा यह देखो क्या है ह आप मुझे इन पूट हूमारा यह दो लगाया है क्या लगाया हमने इस इकल टू इनॉट साइब ओमेगा टी और करेंट क्या मिल रहा हमें फिसके क्रामपलने इस इस तो लिए क्रिश अक्रिश फिश्च इमार्लो क्रिश ने राथ को खाया आलू पराठा है तो सुब लु है तो मैं है कि है अधिक तो यह बात ऐसी है तुम लोग सर्मा रहें इधर दाला तुम्हें लगाया है तुमने इनॉट साइन ओमेगाटी तो मारा इंपुट है मतलब और करेंट लोगे आंद आसे लाओ तो में पलत भूशू को साइन में जब साइन में कनवर्ट करूगे ना, तो कोस को हम साइन में कनवर्ट करें तो यह आएगा ओमेगा T- 5Y2, आप लोग ने पढ़ा होगा, साइन को कोस में कनवर्ट करने के लिए 5Y2 का यूस करते हैं, बता आप लोगों, अगर नहीं पढ़ा है, तो माफिश आता हूं, इसको खतने सब्सक्राइब बढ़िया से लेट ऑस अच्कों बढ़िया सा एक पूरा होगा वथा हूं अगर करते हो आई सीगल टो आई नौट साइनोट डियासा है आई औरहिंड अगर हम कहेंगे स्वील करें आपको यह बाला पार्ट मिलेगा आपको पता है कि नीचे क्या होता है पता है रजिस्टेंस पता है बात अरे बाप रे बाप अगर यह भी नहीं आता तो तो नर्ख में जाओगे यार यानि यह हमारे रेजिस्टेंस जैसा है क्या यह मैं सच में धर जाओंगा अगर इतने भी मुर्क हो गए ना भाई मैं तो बिल्पल जर से पढ़ा रहा हूं बेसिक से यह होगे आपक है आपको औंड यह होता है यह यह अपड़ेशन तूदा करेंट आपन जैसे और यहां पर क्या होता है अभ मेरे दोस्तों यहां पर ध्यान का यहां पर एक इंड़क्टर में हमने लगाया तो करेंट को रुकावट से लोगा करेंट को क्या होगा इसका नाम है ओमेगा यह क्या है रुकावट तो कि इसका नाम क्या हो गया इंड़क्टिव रियाक्ट इंड़क्टर आई बासमझें अब इसके लिए एक सिंबल बना जागिया बोलागे इसके नाम रखेंगे हम एकटर के लिए तो उमेगा यह यूनिट क्या होगी इसकी और यूदि क्योंकि है तो यह रुकावट ही क्या मेरी बात समझे आप यह था हमारे किसके वारे में कि अगर हम अगर एक इंडक्टिव सर्कृट लेंगे क्या लेंगे देखो यहाँ पर इंटिग्रेशन याद करना पड़ता इसके लिए मैं सौरी चाहता हूं ठीक है बाकि आप लोग इ अगर कोई इंडक्टर है तो इसके अंदर अगर कोई करेंट है तो करेंट को रुकावट मिलेगा इतना मिलेगा इसका मतलब यह है कि माल लीजे मैं आप सिंपल भासमें करता हूं कि मैंने नियुक्वक थे करेंट यूचिंहला है सिध्या आदमी है तो यूमारा डी सीधा आदमी है इसकी फ्रिक्वेंसी फ्रिक्वंसीजी जीडू होती ही। देयरफूर, अगर फ्रिक्वंसीजीडू है तो रुकावड भी क्या होगा ? तो एकसल हो जाएगा इसका यानि कि यह एकस और नीचे नीचे चुड़ा सा बता ना अब लोग को, एक्स और नीचे छोड़ा सा एल ठीक है एक्स इंटू एल नहीं अध्यान लगना यानि कि DC करेंट की फ्रिक्वेंसी जीरो होती है इस चक्कर में उसको रुकावट भी जीरो मिलता है यानि एक inductor से DC current बहुत मझे में पास होगा ओगया तो inductor से DC current बहुत मझे में पास होगा बहुत मझे में उससे कोई रुकाबट feel नहीं होगा लेकिन वही पर AC उसकी frequency अच्छी खासी होगा है जैसे हमारे 2PiFL. Frequency की बज़ए से इसका axle क्या है? आएगा. एक्सल जीरो नहीं होगा. रुकावट जीरो? यानि कि AC करेंट को ये रुकावट पैदा करता है. कौन पैदा करता है? इंडक्टर. कौन पैदा करता है? पर DC को पैदा नहीं करता. प्योर में हम बाते कर रहे हैं तो इसका मतलब क्या है अगर हम एक्सेल की बात करें और यह फ्रिक्वेंसी की बात करें तो डिरेक्टली फ्रिक्वेंसी पर डिपेंट करता है जितना ज्यादा फ्रिक्वेंसी होगा उतना रुकावट होगा यह समझे जितना ज्यादा फ्रिक् गर आद केरें दोस्तोफ प्लीज, तो यहाँ पर देखो, बड़ आसान, अगर आपको याद हो तो मैं आपको बदा दू, e is equal to e naught sin omega t e is equal to e naught sin omega t i याद करो i is equal to i naught sin omega t minus ka pi y t यानि कि मैं आपसे कहूँ कि यह हमारा omega t है कितना एंगल हमारा omega t है तो आप कहोगे सर omega t के साथ e है वो नहीं? omega t e पर है अब बोल रहा है current जो है वो omega t से 90 degree पीछे है तो आप 90 degree ऐसे यह 90 बन रहा है दिखरा आप लोगो 90 degree तो यह आपका होगा current क्या होगा आपका? समझे? तो यह होगा फेजर डाइग्रम क्या होगा? इसका बनाने का यह और तरीका असान तरीका बता रहा हूँ असान तरीका क्या है? देखिए असान तरीका यह होता है कि अगर मैं ऐसा मान लो कि यह मेरा E है तो इससे 90 degree पीछे यह मेरा I होगा क्या होगा मेरा यह? यह असान की यह असान? यह books में होता है यह मेरे दिमाग में है और यह भी से सही। मैंने च्राइं में यह लिखा था तो लिखा था यह लिखत आ कि दिकत कि सी ओश्ञा कि सब्सक्राइब तुमे स killed यह थे थे यह होना ही था यह है मारा वेव डियागराम कि बात कर लेतें चलो यह थि अगराई धाउन करो प्लीज प्लीज थे इसको एक सीत थिर्वाइव से धूरां में खुझ से आप चाहं तो एक स्वाइज लगायो आप ऐसे लाइन खी चलो बस कि यह मेरा एक से अब यहां पर आप देखेंगे ना दोस्तों अच्छा अगर हम इसके पीक वैल्यू को बनाए यहां इनोट लिख सकते हैं कि लिखते बताओ आई अगर पीक वैल्यू को दिखाना चाहे तो मेरी बास समच पारे हो पर चलो काम चल जागा ऐसे कोई बात नहीं पर कर देंगे ठ तो वेव डियाग्राम में आपको वेव से दिखाना पड़ेगा और यह कटिन होता है पहली बार में किसी को आई ना बता देना मुझे बता देना कि मुझे आ गया मैं तुम्हें घोसित कर दूंगा देखो यह यह और यह आई है और इस तरफ ने टाइम है टाइम दोस्तों तो मुझे यह आई और टाइन को इस आप से काम करना है तो मैंने का ठीक है मेरा इंफ तो आसान है इंफ तो और बंदा जानता है क्या यह बताओ ईनोट साइं यह मेरा इंफ आई में दिक्कत किसमें अब दिखोगए तो यहां पर करेंट लैक करता देखिए लेख लेन ना बीच नहीं होता है लैग कर गया पीछ लाग कर गया तो लैघ लैग यह पीछ लेक नहीं होता है मैं पीछे इसे मालों इन दोरगे बिच में फेज डिफेरेंस है ना दोस्तों तो मेरे लाड़ लो मेरे प्यारे बच्चों कि यहां पर आप देखोगे तो EMF तो यह है इसमें कोई बुड़ी बात नहीं है EMF है EMF लेकिन जो करेंट है वो 90 डिगरी लैग कर रहा है लैग मतलब पीछे है तो हमें ऐसे बनाना है समझें यह नहीं समझें दर्दुराइं किसी को फूसपा पूछाओ ठीको ठीक है आप सम्झें तो यह होगा आपका वेव डाइगराम तो आप नोट कर लो यह पॉइंट बहुत इंपॉटेंट इस रागे बढ़तें नोट कर लो लोग यह वाई-फाई गयो प्रुब यह वाईगराम तो अच्छा थोड़ा सा देखना जड़ा तो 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 डाइगराम ठीक कर लो उपर नीचे हो गया थोड़ा है कि अगर हम इसको ऐसे श्टार्ट करेंगे ना ऐसे श्टार्ट करेंगे तो ऐसे निकलेगा अब नोट कर लो तो ऐसे ठीक कर लो मैंने डागराम पर ध्यान नीदिया था कि ऐसे स्टार्ट होगा नहीं कि यह आगे ही ऐसे रहेगा नहीं यहां से ऐसे यह ठीक है नोट कर लो डन एब्रीवर्ण कि सच में लेग हो गया था भाई अभी पता है लेक का नाम लेते यह सुनता है मैं इंटरनेट सुनता है मैं कि उसमें फेस डिफेंस नहीं है ना कि अगर हमें यूटूब पे वन मिलियन व्यू तो कितना पैसा मिलता है बता हूं हाँ जैसे मेरे को मिला है वन मिलियन व्यूज पे टोटल इस फोड़ो है नो हजार छेसो अ है ने ओवरल मिलियन व्यूज पे एक मिलियन शॉट्स पर मिलते हैं एक महीने में एक रुपे दो रुपे रुपी चलो आगे बढ़ते है हो गया यह जो अच्छों चलो जयान दो रुस्तों आप कहानी क्या है कि हमने यह पढ़ लिया एक अगर इंडॉक्टर के अंदर जैसे अगर कोश्चन को या सब्दे पोश्चन दिया यह टूट्वेंटी वोल्ट फिप्टी हर्ज टूट्वेंटी अप्लाई टूव इंड़क्टर अप्लाइड टू एंडॉक्तर अप्लाइड टूओर इंड़क्टर इंड़क्टर ओफ एल इस इकल तू 5-1000 कोश्चन के हरा हैं आप से रियक्तेंस यह रियक्तेंस एंड़ दूसरा आई-र्यम-स-fine-dial वह सब्सक्राइब को यह तो में और किसौद नहीं है तो हम क्या करेंगे दोस्तों बताओ हुआ हम लिखेंगे टू पाइब इन्टो एफ हुआ है अग्या और एक्सल निकल जाएगा गाश किया एट निकल जाएगा अब आई आर्मस उला है तो आप बहना देखो जो रमस अपवान में रजीस्टेंज पर यहां पर रेच्टेंज कौन है यहां पर रेच्टेंज और उसके नकाला है तो बहाई हां जुदिया होता है वह क्या होता है पापको जब कुछ भी नपता हो तो दिया होता है यारे मैशक बैटा के फोन पिर यह फोनSet में लगए हुए पता निया दो इदर मुंदिगर काना दैनें तो दो यह कितना है 220 और एकसल कितना निकाल तो ऐसे कोशन हमारा सॉल्व हो सकता है बेसिक बेसिक कोशन हम एजी कर सकते को पर नोट कर लो फिर आगे बढ़ते हैं नोट कर लो जानसे के बेसिक कर लोगा नो अ हम एजाएं। स्कति और एकर बेसिक के को कर लोग Guidे बेसिक दो खत्रोग की कार अभी आ लागे दिया का क सकता है la gonna झाल झाल हो गया है डालेंगे अमन राज डालेंगे बटा पर उसके लिए और भी बच्चों आना चाहिए ना चला आगे बढ़ते हैं करते हैं तो ऐसे बेसी कोश्चन सी आएंगे आपको आइडिया लग गया है कि एक्सल का मतलब क्या होता और कैसे निकालते हैं अब तहानी ना अगला यह रहेगा हमारा कि हम देखेंगे एसी इन प्योर कैपिसिटिव वाइसाब है कैया इस बार प्योर कैपिसिटर और हम देखें ऑल्टरनेंटिंग करेंट इसमें कैसे हैं यह मार प्योंग ठेटर है इसमें पते क्या लाओव बता वुटा खो एसमें जो कोरेंट है क्या है जो इसमें करेंट है वो करेंट क्या है करेंट ठीक है तो दोस्तों हमें क्या देखना है मेरे प्यारे बच्छों कि अगर प्योर क्या पेस्ट्रीब सर्कुट है तो उसके अंदर अगर हम करेंट देखना चाहे तो करेंट कितना आएगा तो हमने का यार क्या किया जा तो मुझे ने दम जटके से याद आया Q is equal to होता है Cv Q is equal to क्या होता है यहां Q का मतलब होता है charge C का मतलब capital strength और V का मतलब voltage तो हमने का यार C और यहां V की जगह तो हम इसको use करेंगे यही तो होता है voltage हमार एक पर करते हैं तो यहाँ पर तो हम E use करने वाले Q is equal to CE जिर उसके लिए क्या सब्सक्राइब एक एक पर हैं झोट साइन और मुझे चार्ज पता है लेकिन मुझे निकालना है करें ruling केम तो मुझे एक थे बचपन से पता है क्या पता है जो करेंट होता है और वह होता है क्या वा होता है कि नहीं होता है करेंट होता है हमेएशा ठीक्वीग टी तो मैंने कहा अरे यार अगर मुझेक 2024 के लिए चार्ज पता है तो मुझे करना है घ्री आपनेशन को यार्द करना है है और शाप्ट warum तेंच कंप डिश्ला क्या करेंगे हम डिफ्रेंसियेशन अगर हम डिफ्रेंसियेशन करेंगे तो सोचो क्या हो का यह हो जाएगा डीक्यू बाई डीटी इसी कल टू दीबाई डीटी सी इनोट साइन ओमेगा टी ऑल्माया आप कुछ नहीं करना है डीक्यू वाइडीटी को हम लिखते हैं आई क्या लिखते हैं और देखो सी और इनोट ना कॉंस्टेंट है तो सी और इनोट को हम ले लेंगे बाहर और हमारा डिफ्रेंसियेशन होगा साइन का साइन का डिफ्रेंसियेशन होता है और साइन का होता है कोस ओमेगा टी इंटू में ओमेगा होता है वह ही वाली बात है क्या बोलो अब में कुछ भी निए बन रहा मिठाए मीठा होता है तो मेरी बात निց समझे होता है तो आप क्या करें यहां से ञ़िकर निगल व्यवीन डाया ऐन रही यह ओमेगा कॉस स्यंध की अपता दिक्कत यह स्टार्ट की यह है आहㅋ कर दोस्के और मेंगर मैं ऑगर को वाया इसा कोश्ण आए कभी कि सब्सक्राइब अगया होगा कि अगर मेंगा दोस्तों मुझे एक बहुत बड़ी गहराई से बताना कि बहुत गहलाई से बताना है तो तुमने खाया क्या था अलू कया निकला क्या था अलू स्वोग क्या आगर आपने इनपूट में दिया है साइन और तुम कहा रहा हो में गलत है देद सो गनले है एक तुरप से एक तरफ से सोना सबस्क्राइब निकलेगा तो वही वाली बात तो तुमने साइन डाला था निकाल रहे हैं आप लोगे को एते तो बहुत लौजिकल सेंस कॉमन सेंस तुमनें चुमने एक बडर समक्राइब करना है तो इस फर पताइबाइब साईन ओमेगा टी प्लस का पाईवाइब प्लस क् तो यहाँ पर क्या है तो याद भी नहीं होता है यार मैं पता है इस शेप्टर में से परेशाम जाता हूं बचे गए थे मुस्किल लग रहा है अब मैं क्या करूं कि दिण ना थुनिया पहन लो लिटिस्टिक लगा लू ऐसे ऐसे बढ़ाई वह वाली वात क्या करें कि इसी मेरी बात नहीं समझे आगे समझे यह वह देखर तुम्हें इतना आगया समझे रहे हैं जिक बच्चों सो बता क्या चीए बच्चों को मज़ा भी चाहिए बच्चों को सब्कुर्स आत्या कि दोडसेंगे आई के वगल मैं होते हैं यह आई नोट क्या उताइब है डिएरफॉर मिलेगा donne करो यह अरे-डिक आगे पञाद प्रेकिट में होता हूं आई नोट वेलिए इनोटि रूख मोड़ा घो वनवनी ओमेगा से मुझा एसsti रूखावर्ट है यह इफ्यक्टिव रजिस्टनस तो ठीक है यह एक और नाम पढ़ेगा बताओ क्या रियक्टेंज इसका नाम पढ़ेगा रियक्टेंज कि भई परेंट को कितना रोक रहा है पर इसका नाम है इसका सिंबल बनाओ तो बोला गया एक्स के नीचे सी तो एक्सी आएगा वन बाई उमेगा सी वन बाई यह एक्सी है मेरी बास समझे यह है रुकावट क्या वाद तो यह बताते है बढ़िया से आप इसे नोट कीजिए बढ़िया से फिर और भी हम बाते करेंगे फट आफ़ नोट करो तो प्यारे बच्चो पिछली वार पिछली वार हमने पड़ा था और आपको मैंने यह बताया था कि एक चीज़ता है एक्स क्या होता है और इसके नीचे छोटा सा सी यह दिखना यह एक्स इंटू सी नहीं है एक्स मतलब रिजिस्टेंस पर क्यापिसिटर का इसक इस यह जो यह जो रुकावट है इसका मतलब रुकावट था दोस्तों याद है आपको रुकावट रुकावट क्या था ये रुकावट ये जो रुकावट है दोस्तों ये frequency के inversely proportional है रुकावट frequency के inversely proportional है अगर रुकावट frequency के inversely proportional है तो graph कैसा आना चाहिए अगर आप देखेंगे दोस्तों तो यगर इस दोस्तों कि एकबार एए अकबार एक के लिए डिर्ट करेंट के लिए झा जरुट करेंगे और यहांढ जिरो क्रणाइब तो यह जाएगा infinite क्योंकि फिरो क्या होता है draw चीजो स के अंदर से बिसी करेंट जब जा रहा होगा तो इसको रॉकाबट मिलेगा इंफानाइट रुकाबट का मतलब है कि भास नहीं होगा मेरी बास समझे तो एक डीसी सोर्स को DC करेंट को कि अपिसेटर बहुत तगडी तरह के सा रोग देगा बोलेगा तेरे लिए बहुत रुखावट है तो निकल ले चल तेरी बोल देगा जैसे अब वह DC करेंट ऐसे आ रहा है वह चल तेरी सब्सक्राइब अब मेरे दोस्तों दियान दो एसी की बात करते हैं अब एसी मेंना फ्रिक्वेंसी होती है अच्छी खासी चाहे 50 हर जो है नो दोस्तों चाहे 100 हर जो चाहे 1500 हर जो चाहे 200 हर जो चाहे 2000 हर जो तो अपने पास फ्रिक्वेंसी अच्छी खासी होती है अब फ्रिक fix should feel frequency जitने ज़्य होगी एकसी उतना k։म होगा यानि की क्यब सेवती हिए जञाद होती है इसलिए एसी को क्यपिश्टर इडी पास होने देगा समझे नहीं मैं more भी स्टी आया में इस से बाइब मने क्ली न घुराए के लिए सmbल कि$ कषब कर सुन्डी मत कर का हो हो मैं मैं किस कंडीशन में कोई फरक नहीं पढ़ता कुंडीमत मैं खाना खा रहा हूं पानी ती रहां हूं छात्र ऑख आता हो समझे रहे और को इसको यह कह रहा है तो कुंडी सका ज 변र नोज ज इसका मैंने वीव डियाग्रम नेगी घर एए इसमें एक कलेंट क्या आता है करेंट कि ना आता आपको बता होगा अगर इसमें फोता है E-note sine omega T दोस्तों जो करेंट आता हुआता है आई-note sine omega T यहां पर याद रहना आपलो करेंट लीड कर रहा दीख आपको करेंट लीड कर रहा है यहां पर अब है लेट मता होता है आगे यहां करेंट करेंट कि फ़ेज में वाइट से आगे होता है और यह पाइवद से होता है एत यह वटेजर को चो डाया हमें क्या होता है कि फेसर नहीं बता है। फेसर अब कर दाते पहले तोแล समझते कह fram है फेज़ोर डाईग्राम तेरी हार तेरी हार मेरी जीत मेरी जीत अगर तुम्हें ऐसा लगता है तुम्हारा दोस्त तुम्हारी काम्यावी से खुस हो का गलत है जीवन की सचाहिए ये है, अगर तुम दोनों काम्याब हो लोगै तो ठीक है, अगर एक काम्याब नहीं हो रहा है तो तो उसके द्वारा ही छोग दिया जा जरू जीवन की सचाहिए क्या है देखो, मैं सच लता लोगैं, इस बईशिका है जब तक कोई तुम्हारा दुसमन न कोई दुष् Paulo कॉछ थे तुम्हारी त vihma पैचाने बिना जान प्रेम भाइव के बिना दोस्ती के कभी दुश्मरी नहीं हो सकते यहीं जीवन की सच्च चाहिए को पोई तुम्हारा भला नहीं चाहता तुम्हें अपने लिए काम करना है बहुत बार बहुत बड़ा है कि जब तुम्हारी थाली में रोटी की घमी होगी दूसरा बंदा आके नहीं डाले को डाल भी इंसानियत के नाम से एक दिन 229 चॉथे दिन तुम्हारी टाली में रोटी तुम ही लेगा होगे तुम्हारी फैम्ली की सिच्वेशन तुम ही सिघार होगे तो स्थी के लिए काम करो पता नहीं कहां से बावा बन जाता हो बीच वीच में अगर इंसानियत के नाम पर को याएगा तो तुम्हारे चाचाता हुआ जागा दो दिन तीन चाट दिन तो इसको भी लगेगा अब चार दिन हो गया अब भाई उसको अपनी फैमली का भी देखना है ना तो भाई तुम्हारी रोती में जब थाली तुम ही डालोगे तो इस रोटी के लिए महनत करनी है ना कम से कम पेट वरने के लिए लिए मैनत इतनी तबड़ी करनी है ना बसकि पूरी एक जनरेशन लगेगी बलिदान देना पड़ में एक बंदे को पूरी जनरेशन लगेगी अपने को यहां से यहां लेकर आपी तो पड़ेगा तुम या तुम्मारा आने बेटा, यह बेटा आएगा ही नहीं सिच्वेशन होजाएगी, आज से 10-20 स frames 230 कंवा पहले तुम यह निमानोंगे हम लोग 3-3 दिन खाना भी नहीं खापाते हैं और शूखी रोटी कहीं से मिल जाये किसी ने किसी ने दे दिया तो उस पर नमक लगा लिया तेल लगा लिया उसको पानी में डुबा दिया चीनी डालके पानी में डूबा दिया ऐसी situation मैंने जेला है मैं चाहता नहीं कि दुवारा वहां तक पहुंच जाओं इसलिए भाई मैं पूरी जान लगा देता हूं मैं कभी-कभी तो दो दिन तक नहीं सो पाता हूं कोई वात नहीं हेल्थ खराब होगी फूर्ट्स खालूंगा जिम चले जाओंगा ठीक कर लेकिन चीजों को हासने जाने दूरूँगा तो जब मैं इतना रेडी हूं मैंनत करने के लिए तुम क्यों नहीं हो मुझे समझे नहीं आता साइध मैं ज्यादा मेरी सिच्वेशन खराब थी इस चक्कर में यह तुम लोग की थोड़ी बहुत ठीक है तो नहीं कर रहे हैं तो हमस्ता आगे कूदनी का प्रयास करो रुको मत कूदते रहूं कूदते रहूं अगर तुम्हें यह खाई पार करनी है ना दो तरगे लोग है खाई पार करनी तो यहां खड़ी होके देखते रहो खाई है खाई है ठीक है और मुर्ख लोग क्या करेंगे कूदने का प्रय वहां से लतार लाएंगे, लते लाएंगे, लते लाएंगे, लकडी लाएंगे, कुछ भी लाएंगे, पूल का निर्वान करेंगे, धीरे, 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 पुल का निर्वान हो रहा है, और जिसने पूल बन जाएगा, वो फेक देंगे, या कुछ भी करेंगे, वो टेवर, च तब तक कमेटी जाओ साहित फोड़ा बहुत बचोगे सच है मौगब ड़िने का इसको ऐसे लगाओ इतना लगाओ किसी टीचर पर भरोसा मत करो किसी पर भरोसा मत करो खुद के अलावा इतना पढ़ो इतना पढ़ो समझ में आये तब भी पढ़ो इतनी सब चीजे हैं बताओ YouTube है आप किसी ने एक जनरेशन पूरी लगानी है अब कुन लगाएगा मुझे नहीं नहीं भी कर पाए तो मेरे से कोई satisfaction नहीं चीन पाएगा अगर पढ़ाई के अलावा तुम किसी और चीजों में घुसे हुए हो तो वो गलत है है कि बहुत गज़त है मैंने बारवी क्लास तक काम किया है तक कि मैं तुशन फीसी तो तुशन में जाब था था थोड़ा बहुत दो महीं निकले में गया था ठीक है तो उस टाइम बिना कैसे बोलते हजार रुपे पर सब्जेक्ट के आस पास था तो मेरे लिए बहुत था था फिर भी मैं थोड़ा बहुत करता था क्या काम करता था था थो चोड़ो मैं बता नहीं रा मैं वैसा बताओ तो मैं तो गलकवाद इस स्कूल के बाहर सब्जी की रेडी लगाता था तो मारे स्कूल ने सज़दार बलभाई पटिल उसके बाहरी साम को सच बता रहों सब जेलावाई मैंने जीवन में तो हम उतनी ज्यादा श्रगल करते थे कि फिर सूबे का टाइम पर चार बजे पांच बचला मंडी जाते थे वहां से लेके आना सब्जी लेके आना फिर जीके टू तक पहुंचाना तो सोचो सूबे छे वजे तक अपना सूबे का काम कर लिय फिर स्कूल गए स्कूल से आए पढ़ा थोड़ा बहुत टूशन है तो पढ़ लिया अधर्वाइस किताबों में लगे हुए है उसके बाद साम को सब्जी के रेडी पर खड़ी हुए मतलब इतना कुछ करने के बाद भी जब हम पढ़ सकते तो भाई तुम्हें तो बहुत दिक्कत होगी तुम्हें समझना पड़ेगा कि हर व्यक्तिक अपना श्ट्रगल होता है देखे ऐसा होता है कि कोई यहां से स्टार्ट करता है कोई यहां से स्टार्ट करता है को यहां से स्टार्ट करता है जो यहां पर है वो सेफ है यहां पर भी बंदा सेफ है पर यह मोका मिलते हों भी काम ने करना और तुम सब यहां पर हो जीवन में कितना कई पाया सकता पैसा हो जीवत बहुत खुबसूरत है लेकिन घ्रीकले पैसा चैल में सच्छाइए है कैसा ही लोग गयाए क्या ही इंका बिल होता है पाँज जारगा व्याग नहीं कर रहा हूं कितना पैसा खर्च करते हैं और कहते हैं कि भगवान ने हमें इस लाइख बनाया है एक बार किर्ष्न के बहुत बड़े वक्त बड़े वक्त पागलो कित्रा वक्त पीका यह क्रिश्न जी के भगवान के मैंने फि विल याइट दर्शन करपा उनके तो भगवान ने मुझे स्लाइक बनाया है कि वगवान के अच्छे दर्शन जाईए चाहिए तो पैसा चाहिए सब कुछ पैसे से होता है वाई बिलीव में आप जैसे नाटक होता है या रमायन होता है कुछ भी होता है तो आपको व्याइपी पास खरीब लो हजार उपे का तुम्हें आगे सीड देंगे बढ़िया रेक्ट वराम से तो पैसा यार एवर्यदिंग इस मनी व्याइपी चोड़ो अब करते जाना सफिलोफिय होगा ठीक है पैसे को नदी के आगे जुकना होता है तुम पैसे हो और नदी काम्याभी जुको उप विसी आगे तो और यह हैं ओमेगा टी एंगल ऊपर है किंगल और तो इससे कितना डिगरी आगे बताओ इससे 90 डिगरी आगे तो यहापका करेंट है ठीक है यहां का करेंट है कि नाइंटी डिगरी का यहां पर फेज है यह फेजर नोट कर लो इतना फिर डियाग्राम करेंगे यह में एक जनरेशन किसी को दान करना पड़ेगा पर मज़ा तुम्हें भी आएगा जरनी में जब तुम एक दिन समाप तुजाओगे तुम्हारे खांदान वाले तुम्हार लेंगे कि यह था हूँ दो तरह से नाम लेंगे एक तो आज से नाम लेते हमारे दादा ने हमारे लिए कुछ निकिया मम्मी गाली देती होंगी करदानी कैसे दादा था इसके सब बेश के खा गया है जो था वही पर बाद कर दिया और एक में होता है बलते भाई है अब कि वैसे बता रहा है टाटा जी है मरने के बाद भी जिन्दा रहेंगे रहेंगे कितने साल रहेंगे लेकिन बंदा सोचता कि मेरी इंजत का क्या हुआ मैं तो नैनो वाला हूं अगर तुम कॉलेज में जाओगे ना तुम्हें ऐसा मज़ा आगा तुम सोच भी नहीं सकते हैं आगे बढ़ते हैं सोलो मेरी बासनो अब तक जो भी आपने पड़ा है उसमें एक बात का छोड़ा सजया नखना कि जब हम मैसिमम वैल्यू दिखाते हैं मैसिमम वैल्यू तो उसको इनॉट कहते हैं उसको क्या क्या आइड लिख लेना इस्टार्ट करते हैं पीछे आपने जो भी पड़ा है प्लीज उसे ठीक कर लें सोड़ा सा कि जब हम मैक्सिमम वैल्यू को दिखाते हैं उसको क्या बोलते हैं इनॉट एंड आइनॉट मैसमं वेल्यू को एनोट एंड आइनोट से रिप्रिजेइंट करते हैं यह जितने भी त्ली डाइग्राम से ना उसमें यह घς माक्सिमम वैल्यू की बात करेंगे तुछ इसकी बात पकूरेंगे जिएनॉट ंद एनॉट यह आइनॉट होगा जितने ही आपके डाइंग्र वेव-डाइग्राम कोई बहुत बड़ी बात नहीं थी सब्सका पता होना चाहिंग घूल्ट बात करते हैं दोस्तों तो टो सब्सक्राइब में में क्या होता दोस्तों देखी की कि कि सब्सक्राइब लुए अब यहाँ पर ॥ै अगर मैं इस तरफ मेर에 एम एस और करेंट को रखता हूं और सबस्क्राइब को तो आपका एम एस तो आपको पहली से पता है यार एमस यह होता है लेकिं जो इसमार करेंट है वो leed कर रहा है कर इन्हें दर रहा है लीट मतलब ऐसे खला है नाइन्टी सब्सक्राइब पड़ेगा एक चोटा भी बनाना पड़ेगा यह यह ना वीव डाइगरम में थोड़ा सा धिया नखना पड़ता हरे चीज का छोटा भी अनाइन टीजी ठीक है समझ जाया तो यह वाला आपका क्या हो जाएगा यह यह जागा आपका आई इसको ब बोलते हो वेव डाइग्राम मैक्सिममम कोई नोट आइनोट बोल सकते हो मैक्सिममम कोई प्रावलम ने है चलो थीक है तो आप इसको भी नोट कर लीजिए फिरम आगे वटके कोई टेंशन नहीं है त्राइम डामी सुदेंट टोसर मैं में डारेक्टिव प्री बोर्ट दे सकती हूं डारक्ट ली आपका वह वह विटा देखेंगे वान इस टोके दू यू या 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 देखेंगे चली है किया या मैं फ्हूktor मैं जाओ रिर में लısı होँ़ि एक थट्क डनर या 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 yemek आप यह लिए गौसंट एच्छा कोश्वन एब लिए पूरे सीखने के लिए पूरे इससे बाहर खुश्वन आता है इसके उपर कोश्वन को समझना सॉलीशन को समस्के फूशन को दोस्तों कि एक क्या थे अब बनादो एक क्याब्र शेटर आप बोल दो 5 माइक्रो फैराड यानि की सी की वेल्यू है 5 और माइक्रो का मतलब 10 की पार माइनस 6 ऐसे रॉफ हमने कुशन लिया है कि मतलब इंपोटन बहुत जाद है करनक्ति टू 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 ट्वट अब मैंने आपको बात बताइए गया जब कुछ न दिया हो तो कौन सी वेल्यू होती है तो यह तो यह तो टू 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 आपका है आरे मेंस दे रखा है के लिए reactants क्या होता है XC तो first question solve कर रहे है Maxi XC होता है one by omega C to one by two into pi into F into C omega का मतलब होता है two pi F अब देखिए दोस्तों यहाँ पर two आपको पता है pi आपको पता है f आपको पता है C आपको पता है solve करें क्या मिलेगा XC इसको solve करना आपकी जिम्मेदारी है मैं टाइम इस नहीं कर रहा हूं एक्जाम में easy calculation आती हाड नहीं आती ठीक है तो first question is solve दे रहा हूं second question करता है RMS current निकालो तुमको होगे बई I RMS क्या बोलोगे I RMS तो आएगा E RMS by मतलब current क्या होता है voltage अपन में resistance लेकिन क्या होगा इस बार XC यहां पर जो भी value solve करके आएगी यहां पूट करना है और E RMS की value कितनी है बताओ तूट टूट टूएंटी सेकेंड कोशन भी दन हो जाएगा अब देखको आप लोग घर पे लोग क्याले करना और जो ऑनलाइन हो आणसर लेख सकते हैं कर रहे हो तो अब अगला क्या है equation of current देखे equation of current आपको बताया था कैपिस्टर के लिए था I not sin omega t plus pi by 2 लेकिन equation में कम से कम दो चीज़ा पुट करनी चाहिए हमेसा I not और omega क्योंकि time के लिए उसने बुला है equation of current at any instant time कुछ भी हो परक्नी पड़ता तो आपको उमेगा निकालना है और 220 इंटू में root 2 आपका क्या जाएगा E not तो दोस्तों आपको E not मिल गया आपको क्या मिल गया आपको क्या मिल गया E not मिल गया एक सी पर ही निकाल चुके हो उन दोनों का ratio लोगे तो क्या मिल जाएगा I not दोबारा बोल रहा हूं इतने hard calculation exam में नहीं आते यह बस concept सिखाने के लिए कोश्चिन है अगला omega omega 2 pi f सिर्फ 2 pi f तो 2 पता है पाई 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 तो पता ही होता है और frequency पता ही है तो लोग, you have done your question this is amazing question for solving this concept whatever note कर लो फिर धूम मचा देंगे आप तुम बोलो को यह LR circuit का होगे हवाई प्रियक्रिश्न सुभंदास है सुभंदास दास हो आप तो AC in LR circuit is in LR circuit L समस्तो आप लुटलब इंड़क्टर अलम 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 इंड़क्टर लोग ने अब देखा अगा असे निदेखा एल एक लाव सरकिर देखो इस कैसा तो दिखा देंगे हैनी हैनी अब नहीं है वह तो का करें वह यह है आप अच्छा मुझे पता है किसके बाद होड़ी है चलो आर एल आरल सरकेट याने एलर सरकेट सीरीज में किसमें यह सीरीज आप दोस्तों यह ना अगर एक बार में समझ में आ जाए आप मुशे बोलना मैं 5 लाक रुपे कैश देंगा आपकी जेब में बजाग निकर रहा हूं अगर एक बार में समझ में आ जाए तो सर्त लगा रहा हूं जो ऑनलाइन देख रहे हैं इमेल करो या कमेंट करो कि सर मुझे एक बार समझ में आ गया पांच लाक रुपे मेरे आपके ओपर खिए और पक्का बोला पक्का एक ना एक दिन साथ जनम में एक ना एक जनम में तो अच्छा तो एसी इन एलार सरकेट आप देखिए आपको बता दू आर के अंदर अगर करेंट और वी आर सेम फेस में बता बता है तको रहिस्टेंस के अंदर लेकिन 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 इंडक्टर के अंदर वोल्टेज आगे होता है करेंट पीछे होता है तो वोल्टेज को आगे बता होगे इसको लिखो गया VL यह मंटिप्लाई में यह बता रहा है कि वोल्टेज ओफ इंडक्टर अगर मेरे प्यारे बच्चो अगर मेरे नन्ने मुन्ने कि अब हम बनाएंगे हिनकाफ ऐrekन मिवह जते आप समझना बढ़ीया से आप मुद्य 57 राइकरम देखना अनुथ मेरे भी यहां को और यह उन्पा किसी को यह से नहीं बोलते वह किसी के राज की बातें नहीं खोला जाता फेजर डेखो फेजर डाइग्राम में अगर आप देखेंगे इधर में एक एक्सिस ले रहा हूं वोल्टेज वोल्टेज राइस्टेंस तरफ है और करेंट वी इस तरफ है ज्याद लंबा बना दिया मैं देखो कि यहाली लाइन को समझना देखो याद करो अगर आपके पास एक वोल्टेज इस तरफ है दू आर्ट निया यह यह बता रहा वोल्टेज ओफ रिजिस्ट अइसे है है आसे वी के नीचे चुछा सा तो इनका रिजल्टेंट हम मानेंगे इनके बीच में कहीं समझे तो यह इनका क्या होगा अगर कोई मुझे इदर खीचे इदर कीचे में कहा होगा इन दोनों के बीच में कहीं तो दो आप ऐसे मालों यहाप रहेंगे यूजिंग ये इदू पैरलेलो यूजिंग पैरलेलो ग्राम लो और रच दिशनपना यह यह क्या होता है कि अगर दो अप्टर इदर इदर ईदर है तो उनका जो रिजल्टेंट वह जो का अंडरूट अंडरूट एस्क्वेर बी तू एबी कॉस्ट थीटा पर यहां पर कॉस्ट नाइंटी डिगरी कितना होगा और नाइंटी नहीं नहीं आप जुगोंगे नहीं चुगोंगे पिलकुल नहीं जुके का तो यह वाला पार जो हो जाएगा जिरो हो गया तो एजक्वर बचेगा तो रिज़ल्टेंट का मतलब क्या बता इनिक पर क्या है एंडर रोट में इसको ए बालो तो वोल्टेज ऑफ रिंड़क्टर का स्वेर्ट तो थीडिकर है है अब यहां पर हमने खेल खेला हमने का तू भाईया नैट वोल्टेज इक है तो तो वोल्टेज का फर्मला होता है कि है इंटू ईस्टेंस थो अगर वी आर और वी यल रोड़ वी यल दो चीजे है तो आसा तुम कह सकते हैं इधर पर इंडॉक्टर तो इन दोनों का एक वर अगर एक फोर्स इदर है अगर एक फोर्स इदर है तो उसका नेट फूर्स इदर है न वैसी उन्हें कुछ रॉक्त सब्सक्राइब तो तो अबने वोल QI Kao क्या होता है इंट्यू उसके पहले हमने ओला ऐसके लिए प्र 558 वोलाख अब यह दो लोग करें गार했습니다 जैड यहांपर क्या लिखता हूं मैं जैड जैड यहां पर है नेट ओपोजीशेंस क्या है नेट ओपोजीशन किसे अनगे हैं यहां आई इसको भी खोल देंगे तो बताब यह वोल्टेज आफ रिजिस्टेंस तो करेंट इंटू भाए एक प्रक्राइब बने तो विडिकल टू आयार रश्क्राइब पता है विएल वॉल्टेज ओफ इंडॉक्टर तो वीजिकल इस्टेंस फीजिकल टू करेंट इन्टू करेंट का स्कुर्ण भी आएगा और प्रक्राइब श्यूपन होता है लोता है ओमेगा कोन के रहता अभी निकाल बंदुक लेकर बेटे इंचानते नहीं हो तो यह आई का स्कुरेर ना बहार आके आई बन जाएगा रूट से बाहर आके अंदर बचेगा आर स्कुरेर एक्सल्सक्राइब को कमा अनल जेमा के लिए वह को ही फिर्ट सेखर दिखार है कॉझका पुसी पढ़क के तो थोड़ा्य हो जाता है पुस्तपा का नेचर बढ़िया लगता है तो यह हमने क्या निकाला है जैड को बोलते हैं इसका नाम बता रहे है इसको बोलते नेट ओपोजिशन नेट ओपोजिशन रुकावट नेट ओपोजिशन इन एल आर सीरी सरकेट एलार सीरी सरकेट और इसी जैड का एक और नाम है इसी जैड का इस यह ओं है इमिबरेंस चींग्यानाहरव करते अब दुनिया जहान की तुम्हें कोईन सोलुकंख Pero No है कि तुम्हें यह सब बाते पता हुना अच्छी यह देखो लाज़े कि अगर आप फेज डिइग्राम देखते हो अपको फेजर डिज़ार में है फेजर डियार रहे है छास बत कर देगी अगर इधर वीर है और इधर करेंट है तो इधर आपका वी यह क्या है और यह आपका फेसे का सेफिरेंस ऐटेफरेंस रिटेंट ए वोल्टेज एंद करेंट क्ळिप्र ऑ और कितना फेस्ट इफ्रेंस से फाई का ठीक है तो इतना नोट करो फिर सब्सक्राइब करना से खाऊंगों मज़ा आ जागा तुम्हें ऐसा मुझा आएक तुम क्या बोलोगे तुम बोलोगे मुझे नहीं बढ़ना जो च्छाइए था लिया ठीक है नोट करो है ड़न फ्रद दोन एरिवंडूट लाज रोट टॉट अट करते हैं दो आज का लेक्टर तो पिछली बार हम लर सब्सक्राइब पढ़र रहे थे हम तो लर सब करेक्ट करते हुए आगे बढ़ते हैं देखिये अगर हम ङ्यां ल्र चर्केट को अगर सो रिवाइज करवाए तो आप लोगोगा ने पढ़ा था कि हमारे पास क्या होता है एक होता है इंडॉक्टर और उसको लगाते हैं है L, तो resistance है R, inductor है L, हम लोग ने क्या किया, फिर हमने उसको लगाया था, एक alternating source से, जो कि था E is equal to E not sine omega T, E is equal to E not sine omega T हमने लगाया था, जिसके बेसे जो current पैदा हुआ था, जो current यहाँ पर था, I not sine omega T minus 5i2, याद है कि दर्द हो रहा है किसी को? वो पूछ रहा है, सागर भाई है, उसे बता भाई है तू बता भाई से, चक करो, अब मेरी बात समझा या, तो आई, एट, जगह बता रहा है, कि यहाँ चेक नहीं करना है, अरे होगी हसी मजा का लग बात है, लेकिन बेटा ही बुरा मान गया, मानो आप गए, चुब जाओ, आप गए, आप गए, आप गए, आप गए, और सच में यह भाई निकला, फिर क्या होगा, एचे बजाओ, भाई मतलब भाई, तो भाई नहीं दुनिया का, एरिया रक्टर, क्या बात, आरे हो भोला है, सीधा बच्चा है, चलो, अचा मेरी बात्सनो, बेटा, लास्ट अपी क्या बढ़ाते है, आई इस इकल टू, आई नोट साइन ओमेगा टी, माइनस पाई बाई टू, अब मेरे दोस्तो, हेलो, एक सेकंड डूप जाओ, यारी सेके रिकॉर्डिंग, आउन करदू, आउन है, गुड़ मॉर्ण अवर प्लीज, आई इस इकल टू है दोस्तो, आई नोट साइन ओमेगा टी माइनस पाई बेटू, और यहापने जैड निकला जैड, और जैड निकला होगा, इंपीडेंस, आर स्क्वेर प्लस, एक सेल स्क्वेर, ठीक है, और हमने कहा था, कि, हमने ये कहा था, कि अगर ये मेरा क करेंट है, तो ये मेरा होता है, VL याद आपको, और इस तरफ होता है, VL याद आपको, और मैने कहा था, इन दोनों का रिजल्टेंट हमारा होता है, E, और उनके बीच में एंगल क्या होता है, 5, phase difference between current and EMF, अच्छा, ये मैंने निबताया होगा आपको, पिछली बार, ये तो उसमें था, inductive में, sorry, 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 ये यहाँ पर निए, उसमें था, स्रिफ inductive में, यहाँ पर current कुछ और लिखवाया होगा, चाप करो, मैंने ये लिखवाया हो, current, I is equal to, ने लिखवाया गया, ओमेगा T minus Y, ये लिखवाया गया, ने लिखवाया, चलो, ये बतारा है, ये एक् I is equal to I not sin omega T minus pi by 2, पर ये खाली inductor नहीं है, यहाँ inductor भी और resistance भी है, तो उनके बीच का जो angle है, वो phi है, देखो, इस बार जो phase difference है, current और EMF के बिच में हो कितना है वो, phi, अगर phase difference phi है, तो हमें I is equal to I not sin omega T minus phi लिखना पड़ेगा, तो हमने क्या बढ़ा, E इतना होता है, current इत और ये एक phaser diagram, अब यहाँ पर कुछ और काम की बाते करते हैं, दोस्तों आप ध्यान दीजिए, प्लीज, वो काम की बाते क्या है समझना, काम की बाते ये रहेगी, प्लीज, ध्यान दीजिए, कि यहाँ से हम question solve करने के लिए, चलिए, तो अगर आपको याद हो, ठीक है, ध हमने बोला थे कि यहाँ से यह है net EMF, VR और VL का net EMF है, और हमने लगाया था parallelogram law याद आपको, और parallelogram law लगा के हमने E की value निकाल ली थी, और कुछ हमने impedance तक पहुंचे थे Z तक, और हमने कहा थे Z होता है हमारा r square plus xl square, जहाँ Z का मतलब होता है net resistance या फिर impedance, और मैंना वो कहा current end voltage, लिखवाया था, 5 का मतलब क्या होता है, phase difference between current end, आप देखें, दुनिया जहान का कोई भी question solve करना हो, इस पूरी दुनिया जहान का कोई भी question solve करना हो, आपको एक तरीके को follow करना है, वो तरीका के आप बचा रहा हूं देखें, मैंने कुछ नहीं कर रहा हूं, यह जो VL आपको देखो, इस VL वाली लाइन को, यह जो VL वाली लाइन दिख रही होगे आपको, VL वाली लाइन, इस VL वाली लाइन को उठा के इस तरफ ले जा रहा हूं, ताकि एक triangle बन जा है, बोलो क्यों, यह और यह आप असे parallel हैना parallel, तो मैंने एक triangle बना दिया, आगर आप triangle को देखोगे तो, तो एक triangle बनके हमारे पास ready है, जिस triangle का यह वाला पाट हमारा E के बराबर है, यह वाला पाट E है ना आपका, और नीचे वाला पाट क्या है, VR के बराबर, मेरी बात ही समझे, और यह वाला पाट बदाओ किसके बराबर होगा, VL के बराबर, मेरी बात ही सम अगर किसी ने यह ट्रेंगल याद कर लिया, वो दुनिया जहान के सभी नुमेरिकल को वहां रखेगा, कहां रखेगा, मजा आग निकर रहा है, आप कहानी को समझना, इसी ट्रेंगल का एक एडवांस वर्दन, एडवांस वर्दन समझना, देखो, अब यह ए-e-e-e-e-e-e- आपको जाँदो, वीया लके लिखते हैं, हम i into r याद है आपको, और vr को लिखते हैं, i into xc, external घ्र अन्य इंड़रांयर यख़ pandemic आ अगर आपको याद विर्वेक सार्ञ यह हो जयलरीर है वेटोर्टेज क्या घर अक्थ आहो करेंट बॉंट लेस्टर कर न्युम सब्सेंट आर यहां इमिलिगा से करेंट घया करेंट से करेंट चैन्व यहां ठीक है इंपिडेंश रंगल मिलेगा वह एंध्य पसhaft Sherland करो हो क्यों में करो है तो आपने कैस ने आ गया है को इंपिडेंश लिए देखmb का ूंपर इसान ओमेगा टी delegate करेंट मेंग होता है यह दोन ओमेगा टीड करेंट कितना अंगल पीछ मेंड़ फाniejsze हैं तो खाल टान कितना एंगल पीछें अगरेंगल पीछें यह अगरीं म से तो कर्रेंट कितना इंगल पीछें दूसर बार करेंट होगा आपका आई नॉट साइन ओमेगा टी माइनस फाई अप ये सब बाते लिखो फिर इसके पर हम खुर्शन करेंगे दबार के फट अबड लिखो मैं आता हूँ दो मिनिट में इड़े लिता है चलो हेलो एवरिवन प्यूस यह सकीकत आईशा इबुक कर लो आईशा खत्री हो जाना काम देखें ब्यारे बच्चों तो स्टार्ट करते हैं वह सब्क्राइश कर Iya आप में इंड़क्रान कांने सक्षा ePS मान अलरिबिल्ड कर तो सक्ष्च कर दिखें है इसकी इंड़्टर कर देएगे एल देदेंगे 2 मिली हेंड्री, बोलेंगे current और voltage के बीच में जो phase difference है वो πाई भाई 4 है, क्या है, current और voltage के बीच में कितना एंगल है, पाई भाई 4, आपसे ये कुछ भी निकलवा सकते हैं, अगर angle दिया होगा, मालो अगर angle दिया है तो ये गाइब कर देंगे, बोलेंगे च एल निकालो, तो अब ऐसे question में जहाँ angle दिया हो ना, तो ये गाइब कर सकते हैं, वो easily, मेरी बात समझे, और फिर आपको बता देंगे कि भाई हमने कुछ नहीं किया है, इनका जो connection किया है, वो ऐसे ही हमने कुछ 200V, 50Hz से किया है, तो ऐसी ही आपको मज़े लेते रहेंगे, तो ऐसे question में एक ही दिमाग लगाना है, impedance triangle, triangle पर आपको 5 पता है, ये क्या होता है, जैड, जैड और ये क्या होता है, एकसर ये क्या होता है, आप बोलो यार देखो, आप मुझे L find करने के लिए कह रहे हो, आपने angle दिया, ये सब दिया, बहुत को दिया, question में, मैं question आपने तो मैं यहाँ पर 10-5 लगा दू तो क्या हो सकता है, तो 10-5 होगा, perpendicular by base, perpendicular क्या है, Excel, अपने base क्या है, R, और 10 किता दिरका 10, pi by 4, 5 कितना है, pi by 4, pi by 4 मतलब 1 होता है, तो R is equal to क्या हो गया, Excel, अरे इधर 25 जाग ना, 1 से, अरे क्या बात कर रहे हो, 1 हो जाएगा, अब दोस्तों आप बोलोगे, अच्छा, अब Excel होता गया है, 2 pi f l, अब आपको निकालना ही क्या है, इस question में, l निकालना है, तो इस triangle की help साब कोई भी question कर सकते हो, अभी मैं लिखके बता हूँगा, तो R की value कितनी है बता हो, 2, तो हो गया 2 pi frequency कितनी है, 50, लो भाई, l आ गया, l क इतना आ गया, 1 by 55, तो एक question हम लिखते है, ता कि हमें पता लगी question आता कैसा है, तो पहले आप ये note करो, फिर मैं आपको लोगे एक previous question लिखता हूँ, आइडिया लगया ने, कैसे यूज करना है triangle को, 10 file लगा लो, cos file लगा लो, sign file लगा लो, जो मर्जे लगा लो, या आपको करता है कि आपको कैसे यूज करना है, चलो दोस्तो, hello everyone, भूमी, yes, you can download भूमी, कराता हूँ, चलो देखिए, इस्टार करते हैं, इस question के साथ, question बहुत अच्छा है, और एक question काफी है, इस पूरे concept के लिए, question के रहा है, एक AC source है, जो की actually में है, 100 volt, and 50 hertz, एक AC source है, 100 volt, 50 hertz, यानि कि आपको ERMS दे रखा है, क्या दे रखा है, ERMS, जब मैंने पहली भी बोला है, जब कुछ ना दिया हो, तो क्या मानते हैं, दोस्त, कुछ भी ना दिया हो, तो ERMS, और यह है frequency, क्यारा लगाया गया है, 20 ohm resistance, 2 milli henry, series में, यानि कि 20 ohm का resistance है, और 2 mm, 2 milli henry, 2 milli henry का inductor है, और series में connected है, सीरीज में, आपको impedance निकालना है, तो आप बोलो Z का formula क्या होता बताओ, आर स्क्वेर प्लस, XL स्क्वेर, तो क्या आपको R पता है, और XL निकाल सकते है, XL कैसे निकालेंगे बताओ, अगर मुझे XL निकालना है, तो 2 into FL, जो कि ओमेगा ल होता है, यह ओमेगा होता है, तो 2 पता है, पाई पता है, F पता है, L पता है, सारी वैल्यू पूट कर दिमाने दोगो, 2 पता है, 2 तो 2 ही होता है, ठीक है, 2 तो 2 होगा हमारा, 2 है यह पाई है, पाई, पाई को लिख लो 3.14, और जदर 50 है, 50 दो नहीं 100, 100 into 10 की पावर माइनस 3, तो आग यह 2 into 314 into 10 की हो जाएगा, 500, 28, ने 600, 600, 600, 28 into 10 की पावर मतलब हो गया, 0.628, कितना हो जाएगा, 0.628, तो यहाँ पर आपको लिखना है, Z, Z आग का निकल गए, आपका, अंडरूट क्या, देखो ध्यान से प्लीज, दोस्तों ध्यान देंगे, सारे बच्चे, तो आपका Z यहाँ से निक हो जाएगा, तो यहाँ से निकालो, क्या निकालो? तो RMS करेंट, I, RMS का फार्णला बताओ मुझे, I, RMS is equal to E, RMS by resistance, और यहाँ पर resistance R होता है, बटागे यहें पड़ रेश्टेंस, हाँ, रेश्टेंस मतलब, Z, net resistance, इस Z का मतलब क्या होता है, Z का मतलब होता है, net resistance, पूरा रुकावर, टोटल, तो यहाँ पर आपको लिखना अपने का, Z, नहीं पता है बात, बताया हमाने कभी है बात, कि RMS के निचे क्या आएगा, Z, तो E, RMS by Z, अब Z कितना है Z, Z है यह रहा, 20 into 0.628 का स्क्वेर, अचे यहाँ पर 20 का स्क्वेर आएगा न, 20 का स्क्वेर, और यहाँ प्लस होगा, सौरी, ठीक है, यहाँ मैं ठीक क दू, तो हमारा Z का आएगा, दोस्तों, देखो, 20 का स्क्वेर प्लस, एक्सल, एक्सल कितना है था, 0.628 का स्क्वेर, वो पूरा Z यहाँ डाल देंगे, तो 20 का स्क्वेर, 0.628 का स्क्वेर, और E, RMS कितना है बता हो, E, RMS है 100, कोशन में दिया हुआ है, पता आपको, कोशन म 15 नुबर, ठिक है, बहर कैया लिखा है, किस के यह ज़्लक स्क्राइब रहा हुआ, स्बस्वे सि इअड कोशन में, स्टेफ्स ग तो में, स्टेतरो स्क्राइब, तो ापका जोист 5 होगा, 10 आपको, तो 10 5 क्या जाधा है, यह होता है, एक्सल, य criterion यह क्या होता है, लिए टैन एक्सल की वेल्य पता ही है एक्सल की वेल्य कितनी है 0.628 रइशन कितना है 20 कार्ट बिट कर लेना आ जाए अंसर ठीक है कार्ट बिट कर वेए यहांसर 5 निकल जाएगा 5 निकल जाएगा 10 इन वर्स 0.628 0.628 by 20 समझे यह जो 5 रख लेना 10 को तर फेज देना और यही आपका अं मेरी बात ही समझे भाई एक वदाओ किस इंसान के बसकी है मतलब कम टाइम में करने को तो करने को आएगे तो करी देंगे पर प्रॉबलम यह है कि वो कह रहा है कि आर तुमने काम करो 0.628 का स्क्वेर करो फिर तुम इसका 20 के स्क्वेर में जोड़ो फिर उन सब का रूट ल है? वह ही वाली बात है अगंको में नहीं नहीं सीखना ही कि आन्सर आ राए और आपको यह सीखना है कि कौंसर के कैसे लगाते है जब भी एंगल की बात करें आपके आद करोगे, impedance, triangle, जब भी phase difference की बात करें, और वैसे आपको बताईए कि IRMS क्या जाएगा, ERMS by net resistance, net resistance क्या होता है यहापर, Z होता है, तो यहापर Z होता है net resistance, जिसको हम impedance कहते है, तो current हमेशा आएगा net resistance से divide करके, तो इसे note करोगे काफी अच है, तो L, क्या topic का नाम, L, LC नहीं, RC, ठीक है, वो LC थोड़ा अच्छा रखता है, तो यह है RC, RC circuit, वैसे LC oscillation भी होता है, ठीक है, तो RC circuit क्या होता है, समझा रहा हूँ, देखिए, आपना एक लोगे resistance, तो एक resistance ले लोगे, क्यले लोगे, रेइश्टर्स, फिर ले लोगे एक capacitor, रेइश्टर्स लोगे, और दोनों को लगा दोगे, E is equal to E not sin omega t, अब आपको यह देखना है कि वाई साव इसके दर करेंट कितना आएगा, क्यासा आएगा, और भी बहुत सारी बाते कर नहीं, तो अगर आपको याद हो, तो बच्पन में कहानी सुनाईती, कि VR इस तरफ ह होता है, तो आई भी इस तरफ ही होता है, याद है, रेइश्टेंस में, लेकिन यह हम सीरीज बढ़ रहे है, सीरीज, लेकिन अगर याद हो आपको, अगर इस पाले का करेंट इस तरफ है, तो इसका VC नीचे होता है, आप चेक किजिए, पढ़ाया मैंने यह, पढ़ाया कि और लोगे प्योर रिईस्टेंस प्ण होगा, आई लिदि नौट छोड़ो, नीचे है, ओमेगा टी प्लस मतलब इसमें क्या होता है अगर आप पढ़ोगे क्यापिश्टर के लिए वोल्टेज नीचे होता है अरे याद ही नहीं रहता कुछ तुम्हें आर कैसे करेंगे याद है कि नहीं है अरे यार सनो क्यापिश्टर के लिए वी सी नीचे होता है क्योंकि क्यापिश्टर के केस में ना सिर्फ क्यापिश्टर अगर सिर्फ क्यापिश्टर हो तो करेंट होता है आई नोट साइन ओमेगा टी प्लस का पाई भाई टू करवाय यह यानि कि और यह डियाग्रम तो बढ दिया होगा मैंने यह प्योर क्या बएस रिव सर्कीट योड पियो प्योर क्यु प्योर यह दॉट यह दुर यह दूंग यह दुर यह दुटूंग यह दो रहां यह अरे बेफ कूफा माई यह कह रहा हूं सनो अरे यह डियागरम कराएं पर तुम्हें याद नियारा समझारों देखो द। अगर थोड़ा समय खरेम रिवीजन कर रहा हूं बातों को थोड़ा सा एक बार रिवीजन कर लेते थाकि चीज़ा हमारी क्लियर हो जाए ठीक हो जाए स्मझिएगा। त्टा रिवीजन करने हैं हम जान मइचिए थोड़ा सा देखिये राकी चीज़े क्लीर हो जाए। जब एक रूजिस्टेंस होता है हमारे पास क्या होता है रूजिस्टेंस तो हम कहते हैं इसके अंदर ना करेंट और हमारा जो वोल्टेज होता है उन दोनों म से सिंपल थेक मैसा में कहना चाहें, हैं अगर यह हमारा current है , तो हमारा this właśnie this bên prise, यानि इसके उपर कौन होगा ? बताओ, voltage of inductor इसलिए हम ऐसा the current लेकिन मेरे दोस्तों अगर आप थोड़ासा याद करो थोड़ा सा अगर आप याद करो तो अगर हमारे पास एक कैपेसिटर है अगर हमारे पास एक कैपेसिटर है दोस्तों तो आपको यह समझना बढ़ेगा अगर यह कैपेसिटर है तो EMF जो होता है E not sin omega t और जो current निकल के आया था प्लस का पाई वाई टू प्लस का तो यहाँ पर आप क्या देखेंगे यहाँ पर आप यह देखेंगे कि अगर अगर यह मेरा current का एक्सिटर है तो इस बार current आगे होना चाहिए और EMF क्या होना चाहिए पीछे इसलिए voltage को हम पीछे बना रहे है अब आप समझना है के लिए TI कि इसको में बनाया थे लृ offensive आज प्रीवह तक मैं हमने गट को उनसे बनाया थे वाई मेट कान लो यह फ्रीचिशी में द्लो पीछी सब्लब में आप नहीं नहीं यह वाला बोल ना भाद हां दूछ यह यहँ होगा लीछ और करेंट क्या होगा आगे तो इसी कॉंसेट्ट्ट इसनेसर में यहां पर हम क्या सब्धार करें थे, जम पिशेटर रहे हैं, क कि हमाना क्पिश्टर के केस , पॉच्चु बजय्ए है तो हमारा स्टरह गंए इस था कॉरते और करेंट इस तरह है तो हमार्स बार कोई 2 totally good All इस तरफ है VC, एक बर मैं ठीक कर दो चीजों को, देखिए, हम इसका बना रहे हैं फेजर डियाग्राम, तो देखिए इस तरफ आपका VR है, इस तरफ आपका I है, और नीचे की तरफ क्या आपका VC, बात नहीं करेंगे, आप खुछ सोचिए, अगर यहाँ पर दो वेक्टर है, और यह ने एक है VR इस तरफ और एक है VC इस तरफ, वेर इस तरफ और VC इस तरफ है, तो क्या इसका résultant यहाँ पर आएगा, उस resultant को हम इई बोलेंगे, समझे अगर ही वात को? इसके resultant को, resultant को. अब हम Parallogram Law लगाएंगे, using Parallogram law, उसेम चलेगा यह, अगर हम यहाँ पर Parallogram Law लगाएंगे, पेलो ख्रम लगाएंगे, तो आपको क्या देखने को मिलेगा, कि ये, अगर ये resultant है, यह कैँ हमारा, resultant क्या बात है, तो यह कैसे निकलेगा तो आपको याद होगा जो net EMF आएगा अंडरूट याद करो किया है हम लोगों ने VR square and VC square VR square plus VC square और जब इसको लिखेंगे हम I into Z Z का मतलब होता है impedance तो दोस्तों हमें क्या मिलेगा current को common ले लेंगे I square R square plus I square X C square तो यहां पर current से current कर जाएगा दोस्तों और Z मिलेगा Z मतलब impedance, net resistance, पूरा रुकावट इन दोनों का मिलके कितना रुकावट है वो आएगा आपको current से current कर जाएगा क्योंकि square से बाहरा root से बाहरा कि वो simple हो जाएगा R square X C square क्या सब कुछ almost same है Yes, everything is same, बस यहां पर आप ध्यान रखना कि यहां पर Z का मतलब क्या है और X C हो जागा XL की जगा, अब मेरे दोस्तों कर आप कहानी को समझते है, जहां दीजे प्लीज, तो यहां पर ना हम दुवारा ट्रेंगल बना सकते हैं कैसे, अगर इस लाइन को उठा के मैं यहां ले जाओं, यानि अगर मैं VC को उठा के वहां ले जाओं तो मुझे एक ट्रेंगल दिखाई देगा दिखाई आप लोगे ट्रेंगल, जिस ट्रेंगल में यह वाला पार्ट E होने वाला है, यह वाला पार्ट आपका I या फिर क्या होने वाला है, VR या फिर क्या होने वाला है, आई, और यह वाला पार्ट किसके बराबर होगा, यह वाला बताओ, बाते मत करो प्लीज, यह वा था दिख्ञारा करेंट और यह मां के बीच में कितना इंद डिफेंस है फाई फाइज देफेज अब मेरे दोस्तो इसको सॉल्व हम कैसे करेंगे अधार मालों को भी कोशन आता है तो अधुक्क एडवांस वर्जन का ट्रेंगल बनाएंगे जिसमें यह क्या होगा बताओ यह आपका बेस है या आपका है पर पेंडिकलर यह क्या है आपका हाइपो टेनियस अब दुनिया जहान का कोई भी कोशन आए आप इजली सॉल्व कर सकते हो अगर मैं यहां पर करेंट की क्वेशन लिखना चाहूं तो मेरा करेंट होगा आई नौट साइन आप देखो क्या सकत तो हम बोलेंगे ऑमेगा टी प्लस phi. कड इस बार कितना है अधू है इसलिए फाइए ऑन्गल पीछे क्या बताओ, फाई एंगल पीछे इसले है, i is equal to i not sin omega t minus phi, यानि इंडक्टर के अंदर current पीछे होता है, और capacitor के अंदर current क्या होता है, आगे, इसलिए capacitor के अंदर हमने दोस्तों, यहां पर कहा गया, यहां पर हमने यह लिखा है, तो अगर आपको यह triangle याद है, आपको z याद ह है, और आपको यह पता है, current की question क्या है, आप दुनिया जहान का कोई भी question solve कर सकता है, समझ मा गया, तो सेम तरीके से question solve होगा, यानि कि इस question को मैं चाहूं तो, देखे, इस question को जो मैंने आपको दो question कराए थे, इसको मैं लिख सकता हूँ, इसको c लिख सकता हूँ, c, अब म XC, समझे अरी बात को, और calculation खोद कर ले ना फर, यानि कि आगे जितने भी question बनेंगे, एक्सल की जगपर क्या जागा बस, XC, देखो, आगे एक और question कहा थे, मैंने आपको शान्दार ये वाला, तो इस question भी हम क्या आगर सकते बताओ, ये inductor की जगपर ये रहा, टू मिली ह तो आपका जो Z आएगा, Z, वो रुकाबट जो आएगा, R square plus XC का square, अगर आपको I RMS लिखना है, तो क्या होगा बताओ, E RMS by Z, अगर आपको I naught लिखना है, तो क्या होगा बताओ, E naught by Z, अगर आपको EMF लिखना है, तो E naught sine omega T, current लिखना है तो, I naught sine omega T plus का 5, प्लस आएगा क्या बिखना, और एक हो गया impedance triangle, इस triangle में यह होता है, Z, यह होगा आपका 5, यह होगा आपका XC, यह होगा आपका R, दोनों ही triangle use कर लो बस, XC की जगह पर एक बार XC लिख दो, सबको सेम रहेगा देखो, XC लिख दोगे, तो inductor वाला, और XC लिख दोगे तो, क्या बिखन वाला, आप तुम बहुत सर आपने triangle उल्टा नहीं किया, अबे उल्टा करने किया जो अरत है, दोनों बात बराबर ही है, बात समझ माई, तो फटाफट LC, सरी, RC सर्कुट खतम करो, यह आप RC सर्कुट लिख लो, खतम करो, RC सर्कुट, क्या नाव है टॉपिक अनाव? कमपैरिसन लेके चले, एक पर हम तीनों को कमपैरिसन लेके चले, तो आपको क्या मिलेगा दिखाई, कि अगर एक resistance है, तो इसका current और VR ऐसे होता है, अगर एक inductor है, इंडक्टर ध्यान देना, तो अगर समझ माई बात को, तो इंडक्टर यानि L, तो अगर EMF अगर आपने E साइन ओमेगा टी लगाया है, तो यहाँ पर current आपको पता है क्या मिलता है, current मिलता है आपको, I0 साइन ओमेगा टी माईनस का 5y2, अगर अकेला हुआ तो, और यहाँ पर रुकावट होता है, उसको नाम होता है, एक्सल, जो की होता है, ओमेगा L, यानि अगर मुझे कोई भ चुकावट है, और इसका diagram कैसा आता है, कि अगर इस तरफ current है, तो current पीछे रहना चीए, current पीछे कब रहेगा जब voltage का होगा, उपर, लेकिन इसी जगह पे, अगर इसी जगह पर मैं यह कैपिश्टर लगाता, तो मेरा E होता है, E0 sin omega t, ज्यान दिना प्लीज, और मेरा जो current होता, वोता, I0 sin omega t, प्लस का πाई बाई टू, प्लस का πाई बाई टू, अगर दोस्तों, मैं यहाँ पर बात करू, simple, simple, अगर मैं यहाँ पर बात करू, यहाँ पर रुकावड होता है, XC, यानि अगर मुझे current लिखना होगा, current, तो मुझे इस पर current में, ERMS के नीचे के लिखना पड़ेगा, वैसे ही, I0 के नीचे लिखना पड़ेगा, E0 by XC, अगर मैं आपने फेजर डाइगरम की बात करू, तो अगर ध्यान दो, अगर फेजर की बात करू, तो अगर यह मेरा current है, तो मुझे current को पीछ, आगे रखना पड़ेगा, current को आगे, अब यह current आगे करते हैं, पहले हम RL पढ़ लेते एक बर, देखो, जब हमारा R और L लगा होता है, तो EMF तो अभी भी E0 sin omega T होता है, लेकिन अगर आपको इसका फेजर याद हो, तो आप कहते हैं, current अगर इस तरफ है, और VR भी इस तरफ है, current और VR इस तरफ होता है, लेकिन आपको बता VL, देखो ध्यान से, VL, देखो, R के लिए से बना दिया हमने, L के लिए क्या होता है, तो L के लिए VL होता है, तो आप कहते हो, यहाँ पर ना आपका VL उपर होगा, और उपर होने के वैसे, आपका net यहाँ पर आएगा, और net यहाँ पर आएगा, तो इस पर जो एंगल ब और यहां पर हमने जैड निकाला है जैड, आर स्क्वेर प्लस एक्स्वेर, यह जब भी मुझे कोई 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 स्कॉशन करना होगा, मैं हमेसा यूज़ करूँगा जैड को, जैड रुकाबट है इस बार हमारा, ठीक है वैसे ही दोस्तों अगर मैं बात करूँ कि मैंने ए सब्सक्राइब एक पली जो क fibers ए उस त्थ चीज़ रिया रिया ऐसली सल रिया ईस तित्राइब गश्चों अब इस तने इस तरफ यह easy थो तरफ यह मेरा इसकत पहल तो है गा तो हम बोलेगे देखो यार इह उता है अगर इनोट साइंग ओमेगा टी तो करेंट के लिए गटो इसे फाइए एंगल ऊपर है करेंग दिख़र आप लोगो तो मुलेगे हमारे जो करेंट आएगा इनोट आइनोट साइन ओमेगा टी प्लस का फाई मेरी बाद समझे द अब इन दोनों के लिए एक ही ट्रेंगल से हम काम चला सकते हैं, एक ही ट्रेंगल से दोनों के कोश्चन कर सकते हैं, यहाँ पर आप फाई लिखो, यहाँ जैड लिखो, यहाँ आर लिखो और यहाँ कहा लिखो बताओ, अगर कैपिस्टर है तो एक्सी लिख दो, और कैपिस् आज में आ गई तो मज आ जाएगा और समझ नहीं आई तो कुछ करनी है सकते किया बात समझ माई नहीं आया तो बहुत सिंपल जाहो तो एक बार दो मिनेट रि्वाइस कर लो देख लो अपने आपको सम्झा लो फिर हम पढ़ेंगे इस चत्प्टर में LCR सर्किट आप चाहो तो नोट कर लो फिर हम पढ़ेंगे ल्पीर सर्किट चलो अब इस चेप्टर के लास्ट डो अगर अगर तुम सीग गए तुम्हारी शाधी कर आदेगे भेर भकडी जो रिमारी से मारेंगे एफ थोड़ी से चलो सीरीज इस लसर सर्केट एल से एल से घ्र केट सीरीस लसर सर्कुट एस वेरी एजी आध्यार यह तो मजाग कर रहे लग पागले चेप्टर के अंदर क्या रहे कि चीज़ा थोड़ी सी याद रखनी की चल क्या रहा है किसी में सेम है किसी में ऊपर नीचे है देखो सीरीज अगर हम सीरीज LCR की बात करें तो यहां पर साथ दिख रहा है कि एक रेश्टेंस लेंगे दोस्तों हो रहे हो रहे हो रहे एक रेश्टेंस लेंगे अगर एक रेश्टेंस लेंगे और एक लेंगे इंडक्टर और एक लेंगे केबिसेटर बेटा और उसको लगा देंगे एक इम्फ सोर्स से जहां पर यह होगा E is equal to E not sin omega t अब हमें यह देखना है कि यहां पर current current कैसे लिखते हैं तो यहां पर आप ध्यान देजिए कि हम मानते कि इस तरफ जो current है इस तरफ है तो आपको पता हूंकि वीर फी स तरफ है बैटा जो भी बात आहरा न माजां नी कर रहा है मैं दमाग ख्राब हो लां लित जह देखन दो यह चांज हो गया फ्रफ चाहिं ऑफ एपको या चया होता है अगर यह मेरा current है VL उपर होता है क्योंकि current को नीचे रहना है उपर नीचे चल रहा है वार वार देखो यहाँ पर अगर आई है तो VC रहता है नीचे तो यहाँ पर उपर नीचे चलता है कभी उपर कभी नीचे अगर किसी को इतना याद है चुप जाओ अगर किसी को इतना याद है तो एक बात और समझ में जानी चाहिए अब इनका हम फेजर बनाए फेजर तो आपो क्या देखने को मिलेगा फेजर देखना कि इस तरफ हमारा वी आर है और इस तरफ हमारा आई है क्या है वी आरेंड आई तो उपर होगा हमारा वी एल और नीचे क्या होगा हमारा वी सी आप समझे दो बाते अब यहाँ परना मेरे प्यारे बच्चो आपके बनेंगे तीन केसे किते केसे बनेंगे तीन पहला क्या अगर मैं आपसे यह कहे दूचु बजाओ दो वेक्टर है उपर नीचे तो पहला संभावित संभव केस यह है कि वी एल हमारा बड़ा हो जाए वी सी से क्या पता यह पचास और यह दस हो तो उपर किता बचेगा चालिस तो समझे अगर वी एल वी सी से बड़ा हो या सिंपल भासा में कहे दे कि हमारा एक्सेल बड़ा है एक्सी से दोनों एक ही बात है तो यहाँ पर क्या हो सकता है देखिए वी एल बड़ा हो वी सी से या एक्सेल बड़ा हो एक्सी से तो यहाँ यह होने वाला है ध्यान दो प्लीज यह यह होने वाला है कि इस तरफ तो I है इस तरफ VR है आई एंड वी आर इस तरफ है उपर की तरफ ना अगर हमारा VL बढ़ा है तो उपर हो जागा VL माइनस VC कि जो VL VC को माइनस कर लेगा उपर कर लेगा जैसे मैं गव इस हाथ को कोई 10 से खीच रहा है और इस वाले हाथ को कोई 50 से खीस रहा है तो मैं आगे जाओंगा न 40 से इस तरफ नहीं समझें अरे कितना मुर्ख वाली बाते कर रहे हो अगर यह 50 है और यह 10 है तो ऊपर क्या बचेगा 40 50-10 तो वील माइनस वीसी हो जाएगा आप मेरे दोस्तों हमारा ज़र इधर है वील माइनस वीसी इधर है यह होगा इंस इसका रिजलटेंट क्या होगा दो कहा रिसल्टेंट नुसमझें दो का रिसल्टेंट आपको पाता है आर अीसवियार इसका निसूइब और यह है तो इसका वील माइनस वीसी का होल स्कूरर वमारा सिलेटा में क्लुल bên ट nothing तोमारे सुझालिक सिर्फैजर वाना सिर्फैजर गभी तेश्थारा यह उसन न यहां पते हम लो 알았어 आज दोत्या जों अरू झाल क्या बोल रहा हूं मैं हाँ अब जब यहां से हम वो लेंगे इसे क्या लिख देंगे आई इंटु में जैट और जैट का मतलब बार बार नहीं बताऊंगा नेट पूरा मतलब इन तीनों का मिलागे कितना रुखावट है तो यहां से क्या बने का बताओ अधर Vivi डौटई से वूटेज रोम जो जा खाए अग्सकार करेंट टमणिया अब जब घरी तब Гणा तो सब्सेंगा अब चेंगा अढश्यास थाश्ट ने अधिए लिए तो यहां पर दो जैड आ गया क्या यहां पर तो यह जैड निकल गया याने कि अब एक और बात चुब जाओ पहली बात क्या समझना यहां पे कि अगर हमने ध्यान देना अगर हमने लगाया था कि यहीं थे लगाते हमसा, तो हमें current क्या मिलना देखो, अगर यह हमारा e है और यह हमारा current है, तो इन दोने किता एंगल है, फाई और हमारा current नी fellows कुए गर्ने के तो current निकल की आएगा,i is equal to i not sin omega T minor और आपको यह दिख रहा होगा कि यह सेम चीज किसके लिए होता है इंडक्टर के लिए किसके लिए होता है इंडक्टर में सेम होता कर आप याद हो तो कि यहां पर इंड़क्टर जीत रहा है dominating circuit कि सारा काम यहां इंड़क्टर की तरह होगा एक्सल बड़ा है ना dominate कर रहा है जीत रहा है तो इस परकार से हमारा काम हो रहा है फिर मेरे दोस्त हां कि अब यहां पर हम जैड पढ़ लेते हैं करेंट पढ़ लेते हैं तो अब मेरी बात सुनना ध्यान से मैं कहता हूं ट्रेंगल को देखो सिदलर करूं तो अगर आपको यहाद हो ट्रेंगल हे ट्रेंगल में यह ए होता है और यह क्या होता है यह लॉआ था एसबरियार आंपको तो इस पर क्या होगा वियल माइनस समझे पहराज आपको या तो वी सी या तो वियल पर इसमार क्या होगा नहीं समझ में आया अरे तुम बिल्कुल मुर्ख हो गया देखो देखो हम इस वाले ट्रेंगल की बात करें तो इस तरफ विया रहे और यह वाला है इट किसके बढ़र होगा वियल माइनस वी सी और यह किसके बढ़र होगा तो वही मैं कह रहा था यह यहां पर है ठीक है यह अपने मन से बरस रहा ना जैसे बाइक को एक्सलरेट करते हैं अब इसको बोलेंगे फाइव क्या बोलते हैं फेज डिफ्रेंज बिटिविन करेंट एंड वोल्टेज यहां पर वी सी आएगा अब मालनों कोई कोशन आ गया तो क्या तुम कोशन को ऐसी लपेट दोगे अब बोलोगे यह होता है जेड यह क्या होता है आपको यह जो होके आपका जायतकर हैं इनसे करेंट शीन लोगए तो क्या बन जाएगा वोल्टेज वाला ट्रेंगल और यहां पर टेलेक आना दोस्तो तो वह सिंपल सिंपल सी बात अगर मैं कन्क्लूजन थो तो कंक्लूजन किया निकला कि यहला निकला कि यह मुझे आर्म लिखना तो बता हो ए आरे में स्वाइट और जैड गई एंडरूट एक्सल् माइनस जैड निकला भूंग अंट कि यह लौक फॉर्मला अगर मुझे लूरेहाषण इस वाले के अंदर हम ने ये पढ़ा से अंदर फिल क्या होगा हमने को कि हम डे प्ठीस वन से कावाना वल्म ट्पीडवें होगा अफशेश आगर हमारा VC बड़ा हो जाए, VL से, या सिंपल भाज में कहें, तो XC बड़ा हो जाए, XL से, तो यहाँ पर क्या होगा समझना, इस बार डाइग्राम ऐसा बनेगा, देखो, यह आपका है VR, और इस तरफ है I, और इस तरफ क्या हो जाएगा, VC माइनस, क्योंकि अगर आपका VC बाला तो नीचे बाला चीछ जाएगा, और इस बार EMF यह होगा, अब यह बाला होगा 5, current और EMF के बिच का एंगल 5, तो अब मुझे बताओ, क्या इस बार resultant क्या हैगा बताओ, E is equal to, अंडर root बताओ, EMF क्या हैगा net, अब Z निकल लूँ, Z क्या हैगा बताओ, Z, अंडर, Z बताओ, resistance, R स्क्वेर प्लेस, XC माइनस XL का, whole square, अब मुझे बताओ, equations, ट्रेंगल तो बन जागा, बताओ, ट्रेंगल क्यासा बनेगा, सेम ट्रेंगल, यह वाली लाइन किसके बराबर है, वी आर, वी आर, यह वाला E, और यह क्या जागा बताओ, VC माइनस VL, और जब इसका दूसरा ट्रेंगल बनाएंगे, दूसरा ट्रेंगल, तो दूसरा ट्रेंगल में क्या होगा देखना, यह होगा आपका R, यह होगा आपका XC माइनस XL, यह होगा आपका Z और यह होगा आपका 5 पर आप देखो दोनों ट्रेंगल सेम है कोशन साल करने के लिए यहां पर अगर क्या लिख दो गया बता हो XC-XL तो वही बात है को दिकत किसी को नहीं चलो मुझे EMF की अगर यह मेरा EMF है दोस्तो तो EMF से करेंट ऊपर है करेंट क्या है तो साइन ओमेगा टी प्लस का फाई तो देखो यह चैप्टर बहुत टफ नहीं है बस चैप्टर में आपको दिमाग लगाना है अब ठाड केस खुद इमाग लगाओ वेरी गूड ठाड केस यह हो सकता है ठाड केस कि आपका जो वी अल है और वी सी बराबर हो जाए एक्सी या एक्सल बराबर हो जाए तो पता क्या हो देखो अगर ये उपर वाला पार्ट और नीचे वाला पार्ट कट गए समझना मेरी बात को डाइगराम देखो अगर हमारे ये उपर वाले और नीचे वाले पार्ट कट गए बराबर होके तो आई और वी आर क्या बचेगा आई और वी आर, तो हम कहेंगे, कि अगर ऐसा हो जाए, तो हमारा ना, समझो मेरी बात को, हमारा सर्किट सरिफ यह बचेगा, कि यह वी आर है और यह आई है, और इस टाइम पर आपको एक चीज मिलेगी खास, पता है क्या देखो, अगर आप इंपेडेंस को देखते हो, वी यल वी सी बराबर हो जाए, तो यह वाला हिस्सा जीरो हो जाएगा, यानि अब रेजिश्टेंस घट गया ना, रेजिश्टेंस घट नहीं खटा, अले पहले प्लस में था कुछ, अब प्लस वाला क्या हो गया, जीरो, तो रेजिश्टेंस घट जाएगा, यानि कि मेरे या फिर x c- यह हो जागा 0. तो z पता है क्या जाएगा? z जाएगा under root r square जो कि r. यानि z स्रिफ r बचा. रुकावट कम हो गया, क्या हो गया? कम हो गया, रुकावट क्या हो गया? अगर रुकावट कम हो गया, तो current एकदम से बढ़ जाएगा. तो हम बोलेंगे, यहाँ current जो है ना current, वो maximum हो जाता है, current क्या हो जाता है? और जब भी किसी circuit में current maximum हो, तो हम कहते है, circuit, क्या है ये? circuit is at resonance, क्या होता है ये? तो resonance का मतलब क्या होता है, बता हो? resonance का मतलब होता है कि circuit में current क्या हो? तो भाई साब, जब भी आपका VLC के बड़ाबर होगा, Axie Axel के बड़ाबर होगा, तो उसके अंतर जैड होगा, जैड मतलब रुकावट, रुकावट नौर्मल हो जागा, नौर्मल होगा, रिस्टेंस के बड़ाबर होगा, बागी सब कट गए, तो हम कहेंगा उस टेम पर current क अगर सर्कुट में करेंट मैक्सिमूम चाहिए तो एक्सिल क्या हो एक्सिल के बढ़ावावा अगर आपको याद हो अभी हमने पीछे बढ़ा थे यह वाला कि क्यापिस्टर बढ़ा है देख आपको तो इसका नाम क्या बढ़ा है पता आपको यह पेसिटिव कर रहा है बोला क्यों समझे बाए एक्सी बढ़ा है ना इससलिए तो खतम हो गया यह पता है अब इसके उपर रेजनेंट शार्पनेस पढ़ना है हमें रेजनेंस वह पढ़ी लिए हमने क्या टफलाग आप लोग को यह से बताना इमानदारीजन आगर जिस बंदे को डाइ तो क्यापिसिटिव सर्कृट नहीं हाँ इनक्टिव ठीक है मुर्क मेरा दिमाग वह कर दिया तुमने कंफ्यूज ठीक है यार यह बच्चे है बच्चे आज कि दिल के सच्चे कहा है अब बच्चे करे शुरू कहां से करे यहां से सुना लिखना कैसे है फॉस्ट यह सेकंड में डाइगराम फेजर वाला ठीक है फिर सिक्स्ट में आएगा आपका यह वाला कि अगर मुझे आयारम इस लिखना होगा आयनोट लिखना होगा तो जारी इस्तामाल करना है फिर सेम यहां पर आओगे तो आपका सेवन यह रा सेवन्थ वाला पॉइंट हो गश्ट प्रश्टर वाला क्या पिस्टप डॉमिनेटिंग वाला फिर लिख लोगे फिर यह फ़िए आपका एर्स पॉइंट यह वाला होगा तो यह आपका सीरीज एलसी आर का पुश्ट मॉटम कर दिया हमने सीरीज एलसी आर ठीक है और रेजनेंस वागा दिया रेजनेंस का मता हुथा करेंट मैक्सिमम करना तो फटा फटा बढ़िया से नोर्स बनाई है ठीक है नोर्स बनाओ बढ़िया से माफ ही चाता हो कि मैंने इसे खिश-पिश कराया है पर एक बार में समझ माया कि नहाया बढ को चलो नोट कर लो फिरागे वरते है तो है कि है अलो एव्रीवन और ग्लियर प्यारे बच्छो और कि अ गुद लुट इन हना अ है है और डियो अलो एव्रीवन और ग्लियर लिग दॉर्क वर धवे दिवास दिवे प्रिया करिशनु एक्स यार में स्भाई जैड वैरी गोड प्रिया करिशन एक पर आल के लिए लिए लिग देंगे सारे बच्चे एक ही बच्चा बढ़ रहा है क्या स्विए प्रिया करेशन और को इन ही के नुमेरिकल तरियके कितले माकशनु मेरिकल Cod fresh Another रहेंगे डरिवेशन आएंगे आपके वींगर के आसपास पंद्रा से ब् 의ょमन के लिए आए घखता अइद सबने कर लिया ये क करलो वनटू होगा होगा 3 को एफ है爷 वब बत ी जो जहांगो अन्वी all clear बेटा शबबाश 11 को पेपा रहे बेटा फिर फटा फटना सारी derivation कर लो सारी theoretical question कर लो numerical के चक्कर में मत परना कर 11 बाग को पेपा रहे तो बेटा ठीक है भूमी गुर्जर all clear बेटा शबबाश सोवित all clear शबबाश बेटा सोवित बीजर बीजर बेटा बीजर खर टा है कर दो कर दो कर दो दो डन अव्यवन यह से स्कूल में सलिव नहीं होगा सर रिवेशन प्रैक्टिस कर लो और किलियर आशे तिवारी वेरी गुड बटा आशी वेरी गूड रिवाप्तिक समपढ़िंगे न अगली क्लास से मतला हम वो नी पढ़िंगे यह एलेक्ट्रमगनेटिक वेवाला वह ब छोड़ना नहीं चार से बोलूगा चार से एक पेज जूंगा उससे सब पर आएगा फूरा अब है अधिन में अधिन से फ़ले दोनों जाएंगे बिव को एक महीन है पूरा आ था तो क्या हो गया तो आ रहे है क्या रहे तक चारी वह आ रहे दस तो अपना प्रेस्नल तलवार यूज़ करियो सर के लिए घर से तलवार लेगे जाओ बोलो सर इती जल जली कैसे होगा दिवाली कब है तो देखिये देखिये दोस्तो चलो मेरे प्यारे बच्चो इस्टार्ट कर रहे हैं एल सी आर का अगला पाट देखिये हम लोगोंने एल सी आर सरकिट में क्या पढ़ाता आपको याद होगा हमने यह पढ़ा था कि यहाँ पर एल सी आर में एल सी आर में बड़ा तीन केस बनता है अगर वी एल बड़ा है तो वी एल बड़ा है तो जैड की वेल्ड़ आती है आर स्क्वेर प्लस एक्सल माइनस एक्सल का होल स्क्वार अगर करेंड लिखना है तो इस जैड का इस्तमाल करना पड़ेगा चाहे i rms लिखना हो, चाहे i not लिखना हो, कुछ भी लिखना हो, आपको इसका इस्तमाल करना पड़ेगा, दूसरा, आगर हम बोले, तो ये है inductive circuit, है ना, inductive dominating circuit, ये है capacitive dominating circuit, काफी detail में पड़ा था हम लोग ने, फिर एक triangle हमने पड़ा था, और हमने दोस्तों कहा था, इस triangle के help से अब दुनिया जहान के कोई भी question solve कर सकते हो, जहां पर ये angle होता है phase difference between current and voltage, अब ये z है, ये xl minus xe, या फिर xe minus xl, दोनों में से कुछ ही बना सकते हो, पर अगर मैं बिल्कुल precise होके बनाऊ, तो हम लोग ने दो triangle बढ़ा था, xl minus xe और ये था r, अगर मैं आपसे होगा, तो i is equal to i not sine omega t minus phi, minus phi क्यों लिखा मैंने, क्योंकि ये inductor वाला है, और inductor में हमेशा minus ही आता है, लेकिन अगर हम वो diagram बनाए, r, z, xe minus xl, phi, तो यहां पर current क्या होगा, i is equal to i not sine omega t plus phi, plus phi क्योंकि ये capacitive dominating circuit है, समझ मा रहा है, तो ये सब बाते हैं बार-बार कर चुके हैं, आपको बस इनके formula sheet बनाने और काम खतम, आई बस समझ में, आजी ना, तो दोगो यार बहुत simple है, मानता हूँ chapter cutting है, पर कसम खागे बोलो क्या इतना cutting है कि होई न, इस chapter में अगर हम integration differentiation को हटा दे, उसके बार इस chapter में ऐसा पर नीचे simple है, so I hope इस chapter में आप लोग confidence आ रहा हो, confidence नहीं आ रहा है, तभी डरने की बात नहीं है, दुबारा कराएंगे चीजों को बहतर कराएंगे, है न, मजबूती से कराएंगे, बहुत ज़री बाते होनी है, so दोस्तों आप कहानी कहा है, देखिए ध्यान से, कहानी य मैक्सिमम हो जाए, और करेंट मैक्सिमम कब होगा, जब आपक है रेजिस्टेंस मिनिमम होगा, और मेरे दोस्तों, रेजिस्टेंस जो मिनिमम आया था, वो आया था, जैड इक्वल टो आर, जहाँ पर यह रेजिस्टेंस सा रेजिस्टेंस, यह रेजिस्टेंस क्या था, मि आप जेंट की वेल्ई भुबूट कम है क्योंकि बाखी चीज है चीड़ों हो गई तो रेजनेंस में हुआ क्या था एक्चुलि मैं अगर हम बात करें तो रेजनेंस में हुआ क्या ये था कि एक्सेल एक्सी बराबर हो गए थे हम बहूरो सर अ यहां से हम ओमेगा निकाल सकते हैं अगर मैं इसको भेज़ दू ओमेगा स्क्वेर वन भाई एलसी तो अगर हम यहां से ओमेगा निकाले तो क्या आएगा अंडरूट एलसी आप देखिए समझिएगा हुआ इस ओमेगा को बोलते हम एंगुलर एंगलर स्पीड लेकिं अल्ड़ फ्रिक्वेंसि भी थेके यहां पर समझिए एक्सल इक्वल टो एक्सी रेजुएंस की कंदिशन है और रेजुएंसटी कंडिशन से ही हमने ओमेगा निकाला है थिसमुआ ओमेगा का नाम उता है रेजुएंट फ्रिक्वेंसी के नाम होता है अंगुलर रेस्ट अंगुलर रैज़नेंट फ्रिक्वेंसी समझें यह इस फ्रिक्वेंसी पे आपका रेज़नेट करेगा स्रकृट gチャンネル को डाई आगर मैई इस फ्रॉर्मिले को और खोल दू चलिए ऑंगेगा है टी अल-रोट फ्रॉर्मिलेंट को एयलल या है ईल्च तो आगर मैं च्वार extension नों ऐसले हैज़यंश को शर्फ के वह सो कई बार इगर तो आप मुझे वह अगारा यह न्टाइज उतक है तो यह करना है और बटाएंस के लिए रियल के बता हूं एंगुलर अगर आपसे यह बोलने कि भाई साहँ मुझे एंग उल्रसों इंस के लिए अवर सिर्फ बोले को तो आप ऊसे काहनी सुन्जनी को समचिए थोरा गहराई से तो यह इस यहां पर कुछ और बाते आपको सीखनी है, जो बहुत important है, पहली बात है क्या question, तो मैं इस पूरे topic पर question लेता हूँ, दो-तिन question करते हैं, जो इतना question possible है, इस topic के लिए, फिर आगे बढ़ेगे, तो फिलाल आप इसको note करो बढ़िया से, फिर हम कुछ questions लेते हैं, ऐसा नहीं क करते हैं, इस question से, question लिखा है, 20, यह बढ़िया question है, पुरे topic को समझाने के लिए, 20 microfarad capacitor, ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों यहां लगा लो एक, 20 microfarad का capacitor, 0.10 henry inductor, लगालो, and 20 ohm resistance, ठीक है, 20 ohm का resistance लगालो, 20 ohm resistance लगालो, ठीक है, connected in series, series, series में लगाया गया है, लगाया गया है, e is equal to, e is equal to 310, sin 314 t, 314 है, ठीक है, आप कहा रहा है, what is frequency, frequency of emf कितनी होगी, तो इसने आप से frequency बोला है, resonance frequency नहीं बोला है, तो आप, आप लगाते किया आपको यहाद है, e is equal to e not sin omega t, यहाँ से आपको omega मिल जागा, 314, ऐसा question कर चुके होंगे, अब साथ पहले भी, comparison वाला, comparison वाले question नहीं करे गया, करे है न, यह omega है तो 314 किया जागा, omega, तो हम बोलेंगा देखो भीया, frequency मुझे निकालना है, तो पहले question का solution देखो, आप बोलोगे, omega है 314, 314, और omega होता है, 2 पाइफ, तो 2 पाइफ, तो 2 पाइफ, 314 हो गया, तो फिरक्वेंसी कितना हो गया, 314 भाई, 2 पाई, तो 314, 3 इंटू, 100, इंटू 3, 1, 4, ठीक है, पॉइंट हड़ जाएगा, 2 होगा, sorry, पचास आ रहां साटी गया, पचास हर्च कितना रहा है, पचास मेरे हिसाब से, पाइफ, पैरा कोशन दन, फिर कहता है, फाइंट रियक्टेंस, देखिए, रियक्टेंस एक अलग चीज, रियक्टेंस मतलब, रियक्टेंस का मतलब होता है, एक्सल, एक्सल, एक्सी बताया था आपको, इंडुक्टिव रियक्टेंस और क्यापिस्टिव रियक्टिव, त कितना है, L है 0.10, Henry होता है L, इंडक्टर, इंडक्टर, तो 0.10, Henry मतलब 10 की पाहर, माइनस 3, तो यहां से एक्सल निकल जाएगा, यह सॉल वाल्फ नहीं आएगा, एक्जामने करने को, बस अभी concept सीखो, फिर XC कितना निकलेगा बता हूँ, 1 by omega C, यानि कि 1 by 314 है ना omega बता न आप लोगो, omega हो गया 3014, और C कितना दे रखा है, C द रखा है 20, 20 microfarad दे रखा है, 20 into microfarad, 10 की पाहर माइनस 6, किसी कोई पता है 10 की पाहर माइनस 3 कहा सा है, Henry है, milli Henry है, milli Henry, शरिफ Henry था, यहां पर शरिफ Henry है दोस्तो, 10 की पाहर माइनस 3 नहीं आएगा, ठीक है, दुबारा ब question में, L की value 0.10 है, milli नहीं है, इसले नहीं लगाया, पर नीचे capacitor में micro है, तो इसलिए यहां पर 10 की पाहर माइनस 6 लगाया है, तो यहां से हमारे second question भी solve हो जाएगा, दुबारा बोल रहा हूँ, अगर exam में आप solve नहीं कर पाते है, आपके number नहीं cutting गे, क्योंकि इंसान तो इ मैंने का, अच्छा बेटे, अच्छा बेटे, impedance, तुमको impedance चाहिए, क्या चाहिए, impedance, तो impedance होता है, Z, Z होता है, R square प्लस XL माइनस XE, या फिर XL माइनस XL, तो यह देखना पड़ेगा, आपको इसमें बड़ा को है, XL बड़ा है कि XE बड़ा है, बड़े वाले में से छोटे व आप बड़े को छोटे से माइनस कर सकते हो, तो XE square माइनस XL कर सकते हो, या आपका मन करें तो, वैसे answer सेम ही आएगा, क्योंकि स्क्वेर के अंदर है, यह लोग, अच्छा होली स्क्वेर होता है, यहाँ पर, ठीक है है, होली स्क्वेर, तो आप Z की value यहाँ से निकाल सकते हो पर ध्यानक ना, बड़े बाले मिसी छोटे को माइनस करते है, so we are done with the कौन सा question था ही हमारा, third question, तो third question भी हमने लपेड दिया, कोई दिखकती नहीं है, आप देखिए fourth question, fourth question आप से कहता है, fourth question कहता है कि find current, इस circuit में कितना current दोर रहा होगा, तो देखिए किसी भी time पर current का मतल आप से rms current की बात कर रहा है, आप बोलोगे i rms is equal to e rms by z, अब e rms की value नहीं पता, निकाल लेंगे, क्योंकि आपको इस question में उसने e naught दिया हुआ है, e naught है 310, तो आप बोलोगे e rms का formula sir ने पहली सिखा दिया था हमें, कि e naught by root 2 होता है, यानि कि 314 by root 2 by z, 314 by root 2 देखो, e naught by root 2 से हमारा e rms आएगा, 314 by root 2 नहीं समझे, अरे e naught थोड़ी है 314 by root 2, तो यहां पर लिखेंगे 310 by root 2, और निचे z है z, और z की वाल्य वहीं solve करके यहाँ डाल देना, अग तुम्हें लगेगा इतना tough question नहीं भाई, यह वो सिखाने के लिए, concept सिखाने के लिए काम कैसे हो question है, find phase angle between current and voltage, तो इस question के लिए आप 105 लगा दो, सबसे पर त्रेंगल बनाओगे आप, जब भी angle की बाद होगी, मन के अंतरा निचे ट्रेंगल, इस ट्रेंगल में यह वाला 5 होता है, यह वाला z होता है, यह वाला r होता है, यह वाला r होता है, यह होता है, एक्सल माइन से दिया, 310 रूट 2, और यह जएड है, जएड है, जएड की value निकाल के उपर से हाँ डाला है, तो ऐसा कुछ है नहीं, अब देखिए अगला है phase, तो उसके लिए तो 5 लिखो, यह जएड यह आर, एक्सल माइनस, एक्सी, फिर बोल दो यार में 10 5 लगा रहा हो, तो 10 5 क्या हो एक्सल माइनस, ठीक है, फरक नहीं पढ़ेगा नहीं, समझे बात, बड़े वाले में से छोटे को माइनस करना है, वो तो solve करने पे पता लगे है, कोन बड़ा है, कोन चोटा है, आप देखिए अगला रास में कोशन है, फ्रिक्वेंसी को लेके, कोशन कह रहा है, कोशन कह र को पता ही होता है, so you are going to have resonance frequency, क्या मेरी बात समझे, इस question को घर पे try करना, this is the best question, ठीक है न, मेरी बात समझे, यह बहुत best question है, अब मैं आपको एक ऐसी question दे रहा हूँ, question समझना, अरे लिखे होगे क्या करोगे, क्या करोगे लिखके, क्या करोगे, अरे एक सत लिखे लेना, तो जब मैं लिख रहा था, मैंने कहा था, लिखो साथ में, तब समझना आये था, तब कौन सा दाना का रहे थे, देखो अब, सुनो, exam में कुछ questions ऐसे आते है, जिसके अंदर दोस्तों आपसे बोला जाएगा, कि एक resistance है, 10 ohm, एक inductor है, L, एक capacitor है, C, और बोलेंगे आपसे, कि यहाँ पर हमने लगा दिया है, यहाँ लगा दिया मालेजे हमने 220 वोल्ट, 50 हर्च, आप आपसे बोलेंगे, find the current, find the maximum current in circuit, find maximum current in circuit, maximum current, यहाँ आपसे बोलेंगे, current at resonance, current at resonance, कि भाई, resonance पर कितना current होगा, तो सबसे पहले बच्चा देखता है, कि L और C दिया नहीं है, बच् कि पागल जाता है, कि L ही नहीं, L और C कुछ भी नहीं है, बच्चा पागल जाता है, आपर यह question tough है, पर वो बेफको भूल गया, कि यहाँ पर एक word use हुआ है, maximum, और एक word हुआ है, resonance, resonance में और maximum condition में L और C चाहिए ही नहीं होता है, आपको L नहीं चाहिए, C नहीं चाहिए, आपको पता है, अगर आपको current निकालना है, I, RMS निकालना है, तो वो होता है, E, RMS, Y, Z, लेकिन हम जानते हैं, जब भी maximum current होगा, या resonance होगा circuit के अंदर, तो Z की value, R के वराबर होती है, यारि हमें सरिफ resistance चाहिए, हमें L और C की से कोई मतलब नहीं है, तो हम कहेंगे, वहीं और जब कुछ भी बताया ना हो, तो हमें क्या निकालना होता है, RMS, जितो उसने बोला, स्रिफ current find करो, तो भाई, मैं कौन सा current find करूँगा, RMS current find करूँगा, क्यूंकि इस circuit के अंदर, तो 220 by Z, अब Z की value कि उतनी है, दोस्तों बताओ, 10, तो क्यूंकि Z हमारा R के बराबर होत सारे करवाने अभी तो बहुत सारी planning है, तो कि देखो, अगर आपका ray optics खतम होने के बाद, आपका slavos ही खतम हो जाता है, तो कि atom nuclei यह सब न, एक दो दो दिन का chapter है, बहुत चोटे है, और उनमें derivation भी नहीं है, derivation हमारे slavos में नहीं है, यानि कि हमें max to max 2 class लगेगा एक chapter म यानि अगर हमने एक हपते अगर आपका लगतार class लिया तो आप करीबन पूरी second book खतम कर लोगे, इस second book तो नहीं तीन chapter खतम कर लोगे, easily आसा है, इन numerical के साथ, तो हमारा main जो है ray optics हमें फसाएगा, उसके बाद तो slavos आपका दिवाली से पहली खतम हो जाएगा, मेरे को जि स्लेवस खतम होते ही बच्चे भाग जाते है ना, तो slavos खतम होते ही, भीड भी खतम हो जाएगा, कोई tension नहीं है, ठीक है, अब उसके बाद उसके बाद तुम भूलते जाओगे चीजों को भूलते जाओगे, खेल खतम हो जाएगा, main हमारा start होगा, main जो हम start करेंगे, October के स्टार्ट करने वाले है, जिसमें हम chapters को previous year questions, मतलब अभी तो हम कैसे चैप्टर का एक overview ले रहे है, एक chapter में क्या है, क्या नहीं है, बात है कैसे चल रही है, हम chapter को 95-99% चीजों को जान रहे है, लेकिन 100% आपका तब होगा, जब वो practice वाली चीज पर आप आओगे, लौट हो समझे, सो कहानी है, समझ में आगे सबको, आप यहाँ पर J equal to R है, ऐसे question आ सकते है, नाओ दोस्तों आप note कीजिए, फिर हम आगे बढ़ते है, question शानदार था, जानदार था, अच्छा question है, note कीजिए, देखो दोस्तों, प्लीज, अब इस chapter में एक topic होता है, इस topic का नाम क्या बता दू, मैं आप लोगो, topic का नाम होता है, sharpness of circuit, sharpness of circuit and quality factor, quality factor, sharpness and quality factor, अभी क्या होता है, दोस्तों समझते इसको, देखिए, आप समझना है इस चीज को, कि अगर हमारे पास कोई circuit है, देखिए, इसको नग्राप से पढ़ाया जाता है, ग्राप से, तो मालनीची, हमने का यार, इस तरफ हमारा current का axis है, और इस तरफ हमारा frequency है, angular frequency, तो आप लोगो ने पढ़ा, देखो, मालनो, graph ऐसा आया, ठीक, graph ऐसा आता है, वैसे, और समझना इस graph को, देखो, आप को चीज दिखाई देगा, अगर यह frequency का axis है, और यहाँ पर देखना है, इस line के नीचे, इस line frequency पे, circuit में current क्या है, देखो maximum, इस circuit का current भी maximum है, यहाँ का current भी maximum है, और यहाँ का current भी क्या है, maximum, मेरे कहने का मतलब यह है, तो इस frequency का नाम होगा resonance frequency, देखे हमने 3 लिया है, एक बार experiment यह है, experiment number 1, experiment number 2, experiment number 3, आप देखेंगे तो experiment number 3 में हमारा current सबसे maximum है, अगर current इसका सबसे maximum इसका मतलब अगर मैं बोलू कि R3, R2, R1 और रेजनेंस की बात चल रही है, ओमेगा R का मतलब है रेजनेंस फ्रिक्वेंसी, यह क्या हो रखा है हमारा, रेजनेंस की बात चल रही है, तो आप एक बात नोट करेंगे, सबसे शार्प सर्किट कौन सा है, सबसे बढ़िया सर्कि हमारा कोन सा वाला है, R3 वाला, यानि जितना कम रोस्टरंस होगा, उत्तना ज्यादा सार्प सर्किट होगा, उतना बढ़िया सर्किट होगा, उतने फाईद मनसरकिट है, करेंट मैक्सिमम है न? कहानी यह है कि, शार्पनिस आपको समझ में आ गई होगी, शार्पनेश साथ प्रत impose प्रत Unless Your estova αυτό धवने व्वम कई से बताए उसके लिए हमने बनाया क्कॉलिटी ट्रॉइट वार्मौत तो यह थाया ट्रॉब बीचान ग्रेगा साउट टिऑ टिसराइट्स शार्पनेस की क्लिपो इसाइट्स अिक रही होगा को और स्ट्ना साइट्स Ara उसका पहला फॉर्मला बनता है 1 by R under root L by C, आप देखो यहां पर आपको ज्यादा फोकस नहीं करना है, देखे, आप वो कहरा है क्वालिटी फेक्टर को और सिंपल आपको कम रखेंगे, तो क्वालिटी क्या होगी, ज्यादा और जितनी ज्यादा क्वालिटी होगी उतना शार लोग्त आपको ज्यादा क्वालिटी फेक्टर कम रखेंगे, फिर फिर भी एक एक एक्स्टा बता रहा हूँ, कि इसको ऐसे भी डिफाइन करते हैं, What is quality factor? तो बोलते है, it is the ratio of voltage drop, मतलब कितना वोल्टेज एल और सी ने खाया, और कितना अपने लगाया, इससे तो क्वालिटी बता लगीगा नि inclure बात को कितना खाया कितना लगाया उससे भी क्वालिटी का पता लगेगा मालू आपका प्लाइड वोल्टिज कम है तो क्वालीटी फेक्टर क्या होगा ज्यादा होगा मेरी बासम जो अरे दोना नहीं लेना है, quality factor का एक और definition है, देखिए, तो quality factor का एक और definition क्या है, समझेए का ध्यान से, बोला जाता है, समझे, बोला जाता है कि, देखिए, graph को समझे, अलग से बना रहो ता कि आप समझो graph, देखो, यह आपका i है, और यह आपका omega है, अब यहाँ पर मेरे दोस्तो, मैंन एक graph बनाया, मैंने का यह sharpness बताएगा graph, sharp graph है, और मैंने का यह omega r, omega r मतलब resonance का frequency, angular, तो मैंने क्या देखा, कि यह जो विर्थ है, यहाँ से यहाँ तक, यह point और यह point लिया मैंने, यह point मैंने क्यो लिया, क्योंकि यहाँ पर जो current होता है, वोता है i not by root 2, और यहाँ पर भी current distance को देखा, तो इस distance का नाम, अगर मालो, इस frequency का नाम में कुछ रखता हूँ, इसका नाम रखता हूँ, मालो मैं omega 2, रख सकता हूँ, और इसका नाम है omega 1, तो इस distance कितना होगा, omega 2 minus omega 1, तो बोला गया, quality factor जो है न, इस distance पर भी depend करेगा, समझना, किस पर depend करेगा, इस distance पे, जो कि है omega 2 minus omega 1, आप बोलो के सर ऐसा क्यों, समझा रहा हो, देखो, मैंने कहा कि graph है, वो graph ऐसा है, आप मुझे बताओ, ये जो distance है, ये ज्यादा है कि कम है, distance है ज्यादा, अरे मुर्ख हो गया तुम, ये distance क्या है, ज्यादा, आगर distance ज्यादा है, तो quality का है इसकी, कम, इसकी sharpness का है, अच्छा, ये कम sharp का है, यानि पक्का इस distance पर भी quality factor depend करता है, इसलिए बोला गया, omega 2 minus omega 1 के inversely proportional है, ज्यादा distance होगा, कम होगा quality, और बोला गया, यहाँ पर लेंगे हम resonance frequency, यानि कि ये वाली frequency, तो ये भी quality factor होता है, quality factor is, इसको बोलते हैं, देखो, मैं समझाता और उपर के लिखा बताओ, resonance frequency, अभी इसके बारे में बाते करेंगे, जादा हो जाएगा, इसलिए नोट करो, फिर हम आगे बढ़ते, पहले इसके नोट करो, इसके बारे में दुबारा बाते करेंगे अभी, note करो, फटावर, जाँ, हलो एवर्यवन, ओल क्लियर, थैंक्यो देखिए दोस्तो, तो अब तक हम यह बाते करेंगे, सनो, कि quality factor कहीं न कहीं, band के width में भी काम करता है, इसको बोलते है bandwidth, frequency में न, band यूद होता है, तो bandwidth, तो हमने कहा चलो भई, quality factor को से भी define कर देते हैं, हमने कहा, quality factor is the ratio of resonance frequency and bandwidth, जो भी इसका bandwidth हारा, bandwidth समस्ते हो, कि omega 2 minus omega 1, दूसरा frequency by minus पहला frequency, और ये कौन से frequency जहाँ पर rms current है, न, ठेक है, तो हमने बोला भया, omega 2 minus omega 1, देखिए ये जो चीजे है, ये चीजे इतनी simple नहीं है, जितनी simple भासा में आपको बताया जा रहा है, तो please इसकी respect करके revision कर ले बहुत experience के बाद बता रहा हूँ, हम चाहे तो इसको बहुत तगरा, पूरी radio LCR circuit पर काम करता हूँ, पूरी radio पर आ सकता हूँ मैं, और ऐसा है न, कि मैं बता रहा हूँ, आपके काम का है, जो exam point of view से, आपके काम का ये वाला है, ठेक है, और ये वाला एक formula है आपके काम का, बाकी ये सब तो आपको extra बताई गई है, बस, कहानी समझ में आती ही बढ़िया से, तो आप प्लीज इस चीजों को note कीजिए, बढ़िया से, फिर इस chapter में हम चोटी-चोटी बाते करते हैं, देखिए अब इस chapter के अंदर हम आगे बढ़े, तो इस chapter में चोटी-चोटी बाते मेजर मेजर हमारे दो बाते अटकी होई है, मैं बता हम आपको एक transformer है, और दूसरा है अपने पास AC generator, लेकिन उस topic को तो अभी करना ही करना है, पर उससे पहले भी कुछ चोटे मोटे topic होते हैं, जैसे topic होता है अपने पास power, क्या होता है, पावर, अब AC circuit में हमें power निकालना पर हमारी क्या मजबूरी है दोस्तों, हम तो E into I लिखेंगे, और यहाँ पर E का मतलब होता है, E not sine omega T दोस्तों, और I का मतलब होता है दोस्तों, I not sine omega T, तो यहाँ पर E का मतलब E not sine omega T, और I का मतलब I not sine omega T, लेकिन यहाँ पर आप जानते हैं, जैसे ये एक AC circuit है, तो आपने पड़ा होगा, AC circuit के अंदर, current और EMF में कुछ ना कुछ phase difference होता है, क्या होता है phase difference, अगर pure inductor है, तो minus 5 by 2, pure inductor, और सिर्फ pure के पिश्टर है तो plus का 5 by 2, और resistance inductor दोनों है तो minus 5, resistance के पिश्टर दोनों है तो plus 5, हम जानते कुछ ना कुछ phase difference होता है, तो यहाँ पर दोस्तों हम क आप मुझे इन दोनों को multiply करके, बहुत सारा दिमाग लगा के, अपना दिमाग खराब करके, और करीबन 3, 4, 5, 6, 7, 10 page के बाद आपका answer आएगा, पर एक और तरीका है, अगर किसी और book की या standard book को follow करो के तो बहुत लंबा-लंबा करा रखा है, मैं आपको इसी तरीका बतात क्या बोलोगे, हम जानत है विनोद, वैसे आज हमने कोई हसी मजाग नहीं करी, पता है क्योंकि नहीं पढ़ाई के साथ भी कौन था यह, कोन था यह, कहानी यह है, आज हसी मजाग इसले नहीं करी न, क्योंकि आज चेप्टर खतम करना था, तो मैंने का थोड़ा fast, serious होके, यह, को नहीं है, लॉलीपम नामे, लॉलीपम नामे आपका, हाँ, अरे एक, छोड़ो यार, किसे को तुम लॉलीपम बोल रहे हो, हाँ, है, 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 एपी बार डेर, यह, यह, यह ना, यह डॉरीमन लग भी राए, मेरे को, मेरे को, मेरे को, एक बच्चा कमेंट करा, सर आप नुभीता लगते हो, मैंने का, मैं ऐसा नुभीता जिसके पास नहीं है, सुझुका, समझा है, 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 डॉरीमन है, हमारे पास, डॉरीमन है, हमारे पास, देखो, पास सारी को, पास सारी को, आप लोग को यह मैं बोल चुका हम भाई पहले ही चलो ध्यांदू ध्यांदू वी नोई इसी कल टू वी नोगी नोद पी इसी कल टू आई यी आई पाप लोगे एकी वैल्यू कितनी बताओ इन उट वा साइन अट वा ओमेगा टी वा है और आई की वेल जो क्या है ए रहां दो देख रहा ह है यह क्या हो जाएगा आई नोट साइन ओमेगा टी माइनस फाइज कि आप प्रवलम पता है कि अप्र आई प्रॉबलम है ऐसी ऐसी मैथमेटिक्स आपने पहले देखिए बच्पन में बदा रहा हूं फिर भी इनोट आई नोट को साथ ले लो यहां लिग दो टू साइन ओ अब कहांगे लिए इन दोनों को साइड ले लिया अब नीचे टू से डिवाइड और टू से मंटिप्लाई करने जा रहा हूं देखना थेक है तो मैं पी इस इकल टू इनोट आई नोट बाई टू टू साइन अमेगा टी माइनस फाई आप कहानी यह है मैंने जब टू से ड जो किसको किसको हुआ वेड़ा अभी था दिवागी किसको नहीं जो आउ तो यह टू हो है नाई बीटा मैं दोसको टो सिवल तो यह टूर यह हो गया ठीक है चलो Aharich और गवा वाइस था मानलो दो सइने क्षेश्ट को एक of फइल पाई पारग यान आपने इस वाले दितında है है वाई आपने सीम को एक्साइड वाई यानि वेफ प्रें दो्च को शीच्तरा वाई पाई Après इसका आंसर यह होता है इसको याद कर लो तो क्या करें मैंने कहा कोई चीज काला है तो काला है है कईचीजक होती है तो मैं कहता हूँ यह लाल है इसका फर्म्ला होता है तो होता है इसने मास्टर सकतर आंब कर अइसे एक्ने अजया दिखार एक बीटे काने को समझाए editors वो अपने बेटे को भी बेटे को या किसी को लिए यह कुट कुट के बताओ इसाव उनके फॉलवर्स देखो उनके सब्सक्राइबर देखो हम तो यहां कहां कहां से दम लगा देते तब भी फॉलोवर्स निभी बड़ते ठीक है ना मेरे इंस्टागराम पे तीन हजार फॉलॉवर्स मात्री 3000 उस बंदे ने उचल उचल के चोरह य है चलो है कि इस्टार्ट ठीक है तो मैंने अब बता दिया कि देखो सिंबल से ट्रिक बता रहा हूं कभी भी याद नहों उचलो क्या तो कभी भी याद नहों तो क्या करो उचलो पूछलो क्या होता चल अचल नियुक अब यहां पर आधकना जो आपको बता रहो था यह वाला पार्टमर्ट्र जिरो हो जाता है क्यों जाता है average, it is a function of time, it is the function of time, it is time dependent, it is time dependent, reason बतारो मैं आपको, it is time dependent, so, over one cycle, its value, its value, becomes zero, इसके ना value 0 हो जाती तो कितना आसान हो गया काम, अगर हमें जिसको यह information नहीं पता है, वो इसको खोलेगा, खोलना पड़ेगा तब जाके, तो समझना, हम लोग निकाल रहे है, average power, we know average power, average power निकाल रहे है, average power over one cycle, यह लाइन लिखना पड़ेगा आपको, ठीक है, तो होगा कि दोस्तों कि यह वाला part तो 0 हो जाता है, क्योंकि time dependent है, आप कई लोग बोलेंगे 0 क्यों हो जाता है, बहुता है, अगर आपको PhD करना है, तो करो लेकिन होता है, अब मेरे दोस्तों यहां से पी आ गया, यहां देखो मैं जादू करने वाला हूँ, कई लोग को बहुत दर्ध होने वाला है, अब रुख जा, मैं नाम लेके पूछता हूँ, बताओ किसको यह समझ नहीं है, क्या हुआ है, बताओ, क्या 2 को हम root 2, root 2 लिख सकते है, क्या 2 को हम root 2, लिख सकते है, और यह वाला part क्या हो चुका है, 0, यहां क्या बचा, cos 5, तो दोस्तों जो पावर का फर्म होता है, AC circuit के अंदर, ERMS, IRMS, cos 5, क्या मेरी बाता समझे, क्या किसी को मीठा मीठा दर्द हुआ, क्या, नहीं हुआ, good, नोट कर लो प्यारे बच्चों, प्लीज, इसनल मिस्रा डाल जायागा, sorry, I'll check and upload in everyone, चलिए, हो गया, यह, चलो, आगे बढ़ते, अब मेरी बात समय ध्यान से, तो हमने पावर का भी फर्मला पढ़ा, यहां पर हमने पावर का जो फर्मला पढ़ा, पावर, अगर पहले आप जानते हो तो पावर का फर्मला होता था, पावर, यह आपको ट्रू पावर नहीं दे रहा था, लेकिन जैसे हमने पावर नहीं दे रहा था, तो कहानी यह है दोस्तों, कि जब हम सिर्फ यह फर्मला का इस्तवाल कर रहे थे, तो आंसर सही नहीं आ रहा था, तो हम लोग ने जब डेरिवेशन किया, नहीं म्न लगाया, तो हमें मेग एक कॉस्फ और तो इसका प्लशपा वर इन्टो आई भी, दो डू अ, गले गेव ग्रव कर्वावर, गर वह दुम्हक भी, यह लूचित फॉर्मला का जाने बतालक नहीं, ल wreck, तो यह आपके पावर का फर्मला हो गया और जहां पर कॉस्पाइब किसको निकालने नहीं आता इसको लगाँगा मैं इंजेक्शन के लगाँगा अब जिसको नियाता बताओ पूछ लोगी ते और इंजेक्शन बहुत खतरनाक साए मजाग निकर रहा हो देखो भी दिखाता ह उसने बोल दिया कि भाई LCR सरकिट है तो आप बोलोगे यह होता है फाई यह होता है एक्सल माइनस क्या तुम लोग ने हद मचा दिया को सता है बेस अपन में आर भाई जैट तो यहां पर अपनी अपनी वैल्यू पूट करते रहना ठीक है कोई दिकत तो नहीं है बहुत ब यानि मैं आपको में इस चैप्टर में काफी डीप चीजों का समझा चुका हूँ अब देखें पावर एवरेज का फॉर्मला जो निकल के आया बस मैं कहता हूँ उस दिन का इंतियार करो जब हम प्रीवेस एर कोश्चन सेंपल पेपर यह वह सॉल्फ करेंगे और यकीन मान यह वाला कोशन आएगा तो आएगा और वो हम बताएंगे आपको टेंशन मतलो मज आ जाएगा लेकिन फिर भी देखो स्टाइटिक अब तुम बोलोगे स्टाइटिक में बताते फिर तुम प्रैक्टिस ही नहीं करोगे बाई चांस तुम प्रैक्टिस नहीं करते हो तो आव बच्चो के सौ आते हैं तो एकसे आते होंगे तो हीली तोसिंपल सी सिंपल है वह लाष्ट मेरे साथ नहीं हूद नश्यक्ठ मॉक्त का क्सुछ लेना ठीक है प्राक्टिकल में नंबर कुछ लेना ठीक है प्राक्टिगल में बनंबर काट लेथे अपकar एग Рू प्र wen221. लोग तैश दिये थे अबैं अच्टाइस अनिति में 99 90 ऐसे फ़र जाते लोग 97 90 ए आरे में आरे में सिम्पल सी वात है प्रैक्टिकल में नमबर कटेंगे तो हंडड़ लाना टौफ है इसलिए सबस्ते टीचर का ना थोड़ा सा ख्या लगना पड़ता है यार लेकिन टीचर इतना दुख होता है ना इतना दुख कि सोच भी न सकते किसी का 100 में से 100 लिखा हो सकता है अगर स्कूल वाले प्रैक्टिकल के नाम पर कुछी नहीं कराते हैं प्रेक्टिकल के नाम पर कुछ नहीं कराते हैं, इनका सामगरी भी काम नहीं करता है, ठीक है जलो, यार दिखोला वदारा आजा इस स्कूल का टीचर अपने फ्रस्ट्रेशन बच्च पर वदारते, गर पे बीबी से लडाई हो रही है, बच्च से लडाई हो रही है, सहेली से स्कूल टाइम पर, वो तो पुछ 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 वा लेते, यहां उनका डेक्स है, यहां पर पुछ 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 एकदम, चो जाओ, आजे देवगन तो फाल तुम्हें बदनाव हैं, यहां स्कूल के टीचरों का हाल खतार ना आगए, चलो, P average is equal to ERMS, IRMS cos 5, अब यहां प सरकिट में, अगर इस तरफ करेंट है, तो VR भी इस तरफ है, तो एंगल कितना होगा, 0, कितना होगा, तो पावर कितना होगा, IRMS, ERMS, cos 0 degree, तो पावर ओटोमेटिक क्या होगा, बताओ, ERMS, इंटु में, IRMS, बस, ओटोमेटिक आंसरा रहा हैं सही, तो cos 0 degree हो गया, अगर एक pure inductive सरकिट है, अगर आपको याद हो, inductive सरकिट के अंदर, अगर इधर करेंट है, तो VR इस तरफ होता है, तो एंगल कितना होता है, 90, cos 90 0 होता है, बता है किसी को, cos 90, cos 90, कितना है, cos 90 0, तो power average क्या जगा 0, यानि एक्जाम में आएगा, कि भईया, pure capacitive, pure inductive सरकिट में, power consumption on an average कितना होता है, 0, 0 degree नहीं होता है, answer 0 होता है, मुर्क, आदेखको अगर pure capacitive हुआ, pure capacitive में भी power consumption कितना हो, बता हो, देखको इधर होता है, आपको याद हो, दोस्तों, इधर होता है आई, और इधर क्या होता है, वी सी, एंगल दुबारा कितना है, 90, cos 90 0, तो pure capacitive circuit में, pure inductive circuit में, phase difference 90 होता है, जिसके विएस से power consumption क्या होता है, 0, तो ये बाते आपको पता होना चाहिए, कि power consumption 0 होता है, किसके किसके अंदर, pure capacitive और pure inductive के अंदर, pure होना चीए, ठीक है, तो बा लिख लेना बाद में, फिर हमें waterless current पढ़ना है, average वो पढ़ना है, energy in inductor, फिर AC generator और transformer, ठीक है, तो अभी मैं आपको जो पढ़ाने जा रहा हूँ है, energy या हमारा आज का last topic हो ऐसे, energy stored in a inductor, एक inductor में कितना energy stored होता है, energy stored in a inductor, आप देखिए, मान लीजिए, आपके पास inductor ह inductor मतलब L, है कि नी आपके पास, किसके पास नहीं है, ठीक है, तो मान लीजिए, आपके पास है inductor, क्या है, inductor, inductor यानि L, आप हम क्या गर रहे हम देखना जाते हैं, इसमें कितना energy आएगा, अगर इसमें हम current देगे, या इसमें current है आई, तो इसमें कितना energy stored होता है, तो हम पता होना चाहिए इस वर्क को हम एनरजी कहते हैं पता होना चाहिए इस वर्क को हम एनरजी कहते हम एनरजी हमारा होगा पावर in to duty आप किसी कई सारे बच्चों को यह नी पता होगा फावर होता है इंटु आई पता है घुटी अब बच्चे को जब लगता है कि इंटीगरेशन लगाया है तो उनको लगता नहीं मेरे बसके फिजिक्स नहीं है फिजिक्स तील लगाए क्या लगाए अब दिक्क्यत यह है कि तुम लोग डर रहे हो पर डरों मत नो फियर वेन मुनिल सर इस एर मुझा कर रहा है तो यह को यहां डाल देंगे यहां से आपको क्या मिलेगा एक मिलेगा एक मिलेगा एल क्या मिलेगा रोहन क्या मिलेगा आपको आपका गोला सारी रोहन यहां क्या मिलूऐ अपर अरे तो integration यहां आ यह लगा भागना नियाल मुम ने लेकर चुपा जाओ तो यह ल का में बहर किया constant है इसके लिए अवर यह यहा पर यह है यह आई स्कुरवाई टू अब जिन मानियवर को नहीं बता कि X इन्टू डी एक्स का आंसर चाहीं अब बता दू एक्स स्कुरवाई टू। वैसी आई इन्टू डी आई क्या हो जागा आई स्कुरवाई टू। तो यह हमारा ए पावर उनफंटर और इनर्जी इतना होता है तो टॉपिक का नाम था इसको ऐसे लिखते हैं थोड़ा सा हाफ एल आई स्क्वेर ठीक है तो इसी को हम बोलेंगा यू तो यह हो जागा एनर्जी स्टोर्ड इन इंडक्टर एक इंडक्टर में इतना इनर्जी स्टोर होता है क्यों दिक्कत हो नहीं किसी को बोलो पक्का-पक क्या होता है यह पर क्या होता है यहां पर वोल्टेज होता है यह पर क्यों आगे बढ़ते हैं फटा आरe कों है क्यों को आन आख करना हिम्हाँति से करना दिल से करना है और दिमाग शे नोड़ कर लो नोज़ चैन rather mental ingot पूशिन आशी जा पूशना है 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 फूशना है यह जा पूशना है फूशना है यह अधियल आफ है इन फेर दना ने अधिक गट्रीची कर्णा है एग वर आल के लिख देंगे मेरे प्यारे प्यारे ओन्लाइन वाले बच्चे देखर माइक के ता सिस्टम बढ़ा गर दिया मैंने डूल माइक लगा रखा है डूल माइक इंटीग्रेटर शिस्टम है क्या अच्छा अच्छा लगाता हो नहीं मैंने इस पर एक वायर और ओप्टिमाइजेशन अगर इसका तुम वह देखोगे ना सिस्टम इसका बहुत ख वो क्या काटेगा सोच वह दिमागे लिए यह डल मुझे अच्छा लगा और सागर दूसरा की बातों पर ध्यानी देना ठीक है अपनी तरक्की में अपने ग्रोथ में लगे रहना सुभे साम All clear? All clear everyone? 爭ारा हम जसे म्याओ से अवस ना pepperणादि़ ही बातों जस्टम खारवार यड़रो धिज्टा शट हैhã अाल मैंट मैं एफ और उपित्शम है वह द cowbellगे अट्पैक será datasetsनट अबाल्स पार अवसिता الم झाजब च्म जजट हैंचिक क कиях बहत अवस्म हैम झारा हुँ हैं झाल ख कि अटे कि अटे कि अटते हैं टो जाजज से घराइं यहां प्राइजड़ कि आजे की की अटते हैं दोस्तों लव यू कीव सपोर्टिंग दोस्तों थाइंक यू सो मच्छ मुझे सपोर्ट करने के लिए प्यार करने के लिए आज मैं जो भी हूँ आप यूटूब की जंता की हुँ मैं यह इसान कभी नहीं भूलेंगा यह बात हमें से याद रखना कि आप लोगों ने जो मु नोट्बुक से क्यों नहीं बढ़ रहा वाई अगर बिल्कुल और नॉर्मल चीए तो मुनिल सर्फिक्स वाले से पढ़ ले वाई उसमें छोटी-छोटी वीडियो है ठीक है और कोश्चन बैंक के कोश्चन लगा लो यार जो भीजा मैंने आती है बीस नंबर ख्रीशन शुचन लगाक ही था ख्रीशन इन डीक्रिशन लगाउग yes ever भ्याकृ Ugh सिवान सिंग बादाव जाश्मीन अनवी हेलो हेलो प्यारे बच्चो लॉट्स अफ लव और ब्लेसिंग वेलकम बैक तुझा चैप्टर सो चुब जाओ प्लैनिंग क्या है देखो प्लैनिंग यह है आज एसी खतम होगा अल्टरनेटिंग करेंट कल को सा दिन है पांस सारीक पीछे डे है तो छोड़ो क्या करें अब कल कैसे करना है और देखो ग्याइव से तरीक तक दस शप्राइब करने इक नुमेरीकल तो सिदेक्स के फिस्टे लेंगे इंडियमाई लेंगे कि मतलब जाए लेंगे तीसा चाप्तर चाप्तर पाचबा छटा साथा इन चाप्ट्रinh नुमेरीकल टीसरा चौथा वाचपा शटा साथ वा इसके मो हो टॉफ नुमरीकल क्रिंगे जादा निंगे तर द Поэтому क्रिंगे शांसे के प hearts तो लाइट बंद कर तो फिरागे बढ़ते यानि कि अवाज आ तो रही है क्या बात कर रहे हूं कि नितिन मिस्रा मैंने वो अपडेट में डाल दिया है वो आज ही आपको देख जाएगा थोड़ सा टाइम लग रहा है कि आपके यह अप्डेट चल रहा है मतनमे लगा दिया है प्रसेश में ठीक है मैंने टीम को मेसेज कर दिया नितिन मिस्रा आपका समय क्वाइब हो गया ही आज ही आप पर एपर गहाँर के अंदर थे नितिन नितिन जो आपने बोला हैब हो मैंने सेम तो स्टूम instructor Chemistry chemicalids yo जो आपने बोला है ना लो मैं स्केट थेख नहीं कि बच्चे कहेँग है तुमने नही Parliament प्राइड वाली पूरा तो दोस्तो प्लैनिंग समझ में आ गई दस तारीक से हम स्टार्ट गरेंगे रे आप्टिक्स और आपके आसे वह छुट्टी बंद फ्राइडे वाली छुट्टी बंद और सटेडे वाली छुट्टी पने यार मैं सटीने फस्ट गया कोई निचुट है है मैंने चल रही है है चलो अरे यार वो मैं सालो का होताने क्लाइव ठीक है रिवी दना ठीक एचलो सो दो जान चलो स्टार्ट करते हैं यह के साट करते हैं अगशं का लच्शर अब मेहणत यह ताइम आ गया है अपना टारिट रहेगा हाब बच्चका फिस अब तुम बोलोगे सारी क्या बाते कर रहे हो। फिजिक्स में 95 प्लस लाने सच में इजी है। बोलो कैसे ? एक practical बाते कई करते हैं. मैनेना का 70 नंबर का paper आता है। किooky tracking paper आपक से लेकर 16 या 18 आप्स तक नुमेरिकल देंगे। या 13 नंबर का भी आसकत है numerical, यानि numerical न, numerical average मालने थे कि 15 marks के आपको numerical दे देंगे वो, चलो, तुम्हारी किसमत बहुत घटिया है, तुम बिलकुली घटिया इंसान हो, लो, बहुत घटिया किसमत है, 20 नंबर के numerical आगया, तो 70 में से न, सोचो, 70 में से 20 के numerical गए, तो 50 नंबर की आपके पद है क्या नहीं है, theoretical question, derivation, conceptual question, लेकिन इतने भी तुम बेकार तो रहोगे नि, मैं आपको guarantee देता हूँ, कुछ ऐसे questions है, जो हर साल पक्का ही आते है, same to same, हम numerical में अगर बहुत महनत ना करें, और हर चेप्टर से सिर्फ गिंती के दददस question याद करके चले जाए, य 20 में से 8, 8 नंबर में ओर्टिक लगा देंगा, वो आ जाएगा, पक्का बोलगा, पक्का, अब बताब कितने होगे, तुमारे पस कितने नंबर आ गए, 58 नंबर, आप समझो, अब यहाँ पर क्या है, हमारे बच्चे हुए, कितने नंबर बच्चे हुए, 12, आप ये 12 नंब लिगो और एक्टिंग करते रहो, एक्टिंग करते रहो कि मैं ट्राई कर रहा, क्यों मैं समझाता हो, जैसे मुझे पता लग गए है, यह कॉश्चन वायड सावने लोका है, बोगो इतने मुर्ख थोड़ी हम लोग, इतने मुर्ख नहीं कि पता न चले कौन से चप्टर का क्वेशन वह फॉर्मॉला लिख दो अगर दो नंबर का क्वेशन है तो फॉर्मूला लिखते लिए तुन्वारे हाथ में आध्य नंबर आ गए myths तो ऐसे आध्य आध्य नंबर करके अगर तीन-चारर में एक अध्याधर नंबर लेंगे तभी तुम थोड़ा बढ़िया से पढ़िके जा रहे हो, बात को मान के जा रहे हो, तो यकीन मानों, आप 65 लिया होगे, 70 में से, और अपको 92, 93, 95 दिखाई देगा आपके रिजल्ट में, देखो प्रैक्टिकली बात करो, डरने वाली क्या बात है इसमें, सबकुछ नुमेरिकल थो जाते हो, तो यकीन मानों, यार नहीं आता है इतना टफ, हाँ, एक कोशन ऐसा आएगा, जो जे लेवल का होगा, एक ही कोशन आता हर साले, यह इतिहास गवाए, तो इस कोशन के पीचे भागना है क्यों है, दो नंबर का आता है, वो दो से तीन नंबर का, इसलिए बच्चो लेकिन 95 तुम्हारी जेम में है, बहुत सारे बच्चों के आते, आप यकीन मानू, बहुत सारे बच्चों के आते, तो आप खुछ सोचो ना, यार प्रैक्टिकली, प्रैक्टिकली बात क्या गरो, कि चल कुछ भी नहीं, मैंने फॉर्मला भी याद नहीं मुझे, एक भी निम अधर तुम ज्यादा नहीं, सिर्फ डेरिवेशन और थेरी पढ़के जाते हो, तब भी आपको 35 नमर मिल जागा, 70 में से इजिली, ऐसे बता रहा है आप लोगो, पर टार्गेट हमारा 95 पुलस ही है, अब हो कैसे आएगा, मैं दिलवाँगा, मुझे पता कैसे दिलवाना है अब काम की बादे करते हैं, अरे भाई, तुम मुर्ख हो, लास्ट मैं ऐसे ऐसे कोशन बता दूगा, वो पेपर में जागे देखेगा और तुम बोलोगा, यह कैसे कर दिया इसने, इस बंदे ने कर कैसे दिया कि यह सेम टू सेम पेपर में आगे, बच्चे चौक जाते हैं बच्चे पेपर देखे आते हैं, फिर क्याते हैं, आपको कैसे पता था, अरे पता किया है, अगर मैं पेपर बनाऊंगा, मेरी मेंडल्टी क्या होगी, यह अच्छा कोशन है, यह डाल दू, तो अच्छे कोशन है, हम टिक लगा देंगे, बोलेगे, हम बगवान है, ऐसा न लगता है, एक्सपीरियंस बोलते हैं इसको, चलो, अब हां समझ में आ गया, चलो, तो कहानी यह है, कि आज की वादे करते हैं, नितिन मिस्रा कोडिनेशन कंपाउंड के एक ही लक्चर है, यह हुआ नहीं है, रे आप्निक्स के दो लक्चर है, नहीं यार, ओल्ड ओल्ड औ और उसका है, जो स्टाइटिंग का है, सुनो, कहानी सुनो, ध्यान से, स्टाइट करते हैं, अभी हम अपन पढ़ने जा रहे है, वाट्लेस करेंट, ठीक है, देखिए, वाट्लेस करेंट, क्या पढ़ रहे हैं लोग, वाट्लेस करेंट, अब वाट्लेस करेंट का पावर ना लगे ना कंस्यूम हो पावर क्या मतलब है देखिए अगर मैं हर बार आपको या दिलाओं तो पावर का फर्मुला हमारा होता है पावर एबरेज का फर्मुला आपको बता है इन दोने के बीच में कुछ ना कुछ फेस डिफरेंस होता है जिसको हम फाई बोलते हैं याद आप लोगो अरे नर्ख में जाओगे याद नहीं है तो टो पूब कि नीचे देख रहा था बहुत देर से क्यों हां बताव पिछला देख रहा था कभी नीचे का अब होगा इसके और इसके गांपनेंट आंट यादे अगर अगर इधर एक्स है और यहां पर ठीटा है तो इस तरह पताए क्या एगा एक्स कॉस्टीटा और इस तर और यह ठीटाई तो ऊपर होगा X खॉस्ठीटा इचे होगा Xáyn ठीटा दोस्तु तो अगर यह I RMS है और यह 5 तो जैसे यह X है तो ऊपर क्या हो गया X कॉस्ठीटा ये I RMS फायगा आय। आरम में सकाव्वर और इस तौरफ आंदे जोगा आई आरे में साइन फॉइल स्वेल आया में सब्सक्राइए अब कहानी को संबंजना अब मैंने कहा देखो ध्यान से थ्यान से यह आपका यह दिकर्ण को और इसवाले खलेंट को देखो देखा यह करेंट यह करेंट 90 पर है, e rms and i rms sin phi, दोनो 90 degree पर है, यानि कि आगर हम power का फर्मला देखे, तो हमें कितना एंगल पूट करना पड़ेगा, 90, कितना पूट करना पड़ेगा, तो इस वाले current के लिए, इस वाले current के लिए, e में और i में कितना एंगल है, तो cos 90 क्या होगा, तो power क्या निकल के आए जीरो आंसर देता है, क्योंकि इसका e और i के बीच में एंगल कितना हो जाता है, इस वाले को देखना ही नहीं है, आपको इस वाले को देखना पड़ेगा, तो cos 90 क्या होता है, ओबिसली बात है, एक चीज़ी जीरो है, तो सब ओटोमेटिक हो जाएगा, ऐसे बतारो हम आप को, और जब यह 0 होगा, तो आंसर क्या आएगा, यानि कि, यहां नहीं कि हमने क्या सिखा, क्या होता है, current, current, which, which has no power consumption, जिसके अंदर power consumption क्या हो, बताओ, 0, which has no power consumption, और क्या सकते हो कि power average क्या होता है, इसका, 0, ऐसा current जिसके लिए power 0 हो जाएगा होता है, यानि इस current से हमारा कोई लीविल नहीं आएगा, कोई watt नहीं आएगा, क्या नहीं आएगा, तो wattless current का formula क्या होता है, बताओ मुझे, IRMS sin 5, IRMS sin 5, समझे, तो IRMS sin 5 आपका होता है, wattless current, और इसका कोई power consumption नहीं होता है, क्यों, क्योंकि वो ERMS और IRMS वाला, कितना एंगल बना रहा है, 90, 90 क्या होता ह नहीं नोट कर लो, फिर दोस्तों अपनी स्टार्ट करेंगे, transformer and AC generator, फटाफट दोस्तों, हेलो everyone, प्रिय कृष्ण भाई, थैंक्यू, धन्यवाद, राधे राधे सिल्पी यादव, प्रिय कृष्ण जी, थैंक्यू सो मच, नितिन मिस्रा, येस, कमिस्टी सेक्शन भी चेक कर वादेते हैं, कर लो यार, व्ली थैंक्यू, ज्यूस कॉष्ण भाई, ठीक एंक्यू, भाई, राधे व्ली शुटीू, थैंक्यू, नितिन मिस्टी प्रिया, नितिन अभी प्ली टूविट आपचित पर एसी के कोईशन्स कर लेंगे हम, तरकि हाथ वाथ ये चप्टर मजबूत हो जाए. अजय कोईशन्स कर लेंगे हम, तरकि हम जाए. मीठे रस्य से भरी रे माहरानी लागे, मैंनु खारो खारो चमना जिद्धा पानी लागे. डन एब्रिवान, ओके. अब दोस्तों, एक ऐसा टॉपिक हम पढ़ने जा रहे हैं, इतिहास गवाह है कि इस टॉपिक को पहली बार में सिर्फ कोई नहीं सीख वाया. इस टॉपिक को जो पहली बार में सीख लेगा, आप मुझे बोलना भाई, मुझे पांच लाग दे दो, मैं दे दूँगा, पांच लाग प्रापर, प्रापर, प्रापर पांच लाग, एक रुपे भी कम नहीं, बजाग निकर रहा है, अगर पहली बार में सीखने कोई काश, काश, मैं इतना होता कि मैं कहता है, बाई, पांच लाग दूँगा, और मेरे को चेक काटने में दिक्टत नहों तकलीफ नहों, यहां मैं चेक काटूँगा, मेरा आत्मा कट जाएगा, आज भाई, पांच लाग यार देखा भी नहीं आज तक, ठीक है, पांच लाग इखटे नहीं देखा, अज तक, सच बोल रहा हूं, मैंने इखटे देखा है, मैक्स टुमैक्स, अब अगर मैं बड़ा आदमी होता है, तो मेरे को को दिक्टत यह पांच लाग इसको दिया, पांच लाग उसको दिया, पांच लाग, यह हम छोड़े, कोई बात ने, प्रनव भाई, बढ़ा भाई, बढ़ा बढ़ा आई आगा बढ़ते, ट्रांस फॉर्मर, देख़े ट्रांस फॉर्मर क्या होता है, समझेगा, यह ट्रांस फॉर्मर क्या होता है, इस बात को समझे, देखे, ट्रांस फॉर्मर क्या होता है, इस बात को समझे, ट्रांस फॉर उमर एक कहानी लेते हैं कहानी समझाता हूं मालो यह उत्रा खंड है UK क्या यह यह यो के वच्छे कई सारे बच्छे बड़ा कूल बनेगे भाई मैं तो UK से आयों घूमके UK से आयों पदा तुम्हें हमारे टाइम पहसी बोल देते हैं अभी हमें UK का ट्रिप हो रहा मारा यू क वट रखन दोस्तों मेरा फेज़िए रिशिकष नहीं रिशिकेश फेडरीट जगे वहां जाके जो शांत्सी की अनुभूति होती होती है वाह वाह बजाओ UK उत्रा खंड में दैम तुम्हें हो गया बत उत्रा खंड में डैम लगा हुआ है क्या लगा हुआ है तैम उस डै के लगें मैं से ना बिज़ी बनाते हैं कि मनाते न घूमते घूमते है एलक्रों सकता है इसा तो होता है तो दिल्ली में तो बिजली पैदा करते को इल्से करते पर इतना तो इसमें पॉलिशन अब लाना वहीं से लाना है उत्राखन से लाना है मैक्सिमम बिजली आप प्रब्लम यह है कि बिजली लाए तो लाए कैसे इतना दूर हो यह ऐसा हो सकता है जो पावर लॉस है चुब जाओ पावर लॉस है उसको रोकने गाए तरीका है कि आगर हम यहां पर शौड़िड़ बहादे तो बढ़ांने से नब पावर लॉस कम हो जाता है था या पावर कि वोल्टेज बढ़ाने से पावर लॉस कम होगा, और लॉंग डिस्टेंस ट्रांस्मेशन कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं, लॉंग डिस्टेंस पे ट्रांस्फर कर सकते हैं, हाई वोल्टेज पे, तो लोगों ने का या अब वोल्टेज कैसे बढ़ाए, वोल्टेज बढ़ा द कुश्चन है इंस याटी में टाउन एक टाउन से बिजली को हाँ सिटी की तरफ पहुंचा रहा है ठीक है चुब जाओ तो इस टैप ट्रांसफॉर्मर फिर मालों बिजली हमने हाई वोल्टेज पर भेज दिया अब भाई साब आप लोग घर गली में महले में घर में घर में जा रही है हाई उल्टेज की बिजली डारेकस तो निरेक घर में भेज नहीं सकते हैं तो क्या करते हैं घरखे आसपास एरिया में पार्क में दूबारा क्या प्राइब लगाते यह एस टैप डाउन यानी जो वोल्टेज आ आपने बढ़ा दिया था अधे आपकि आपका नुकसान नहों मेरे बाद समझे तो ट्रांसफॉर्मर्मर ऐसी डिवाइस है जो वenne Estelle रूटीज बढ़ाता ऑर झार इन पर डूर से भिजली अगर घर तक पहुंचानी है तो आपको हाई घोल्टेज पे ट्रास्फर करना है और हाई घ्राइज के से रोगार से खेbelां दिटावाहिओ खुंट करेंगे तो पावर लॉस इस कहानि को लिन को हैं कि यहाई घोल्टेज प्रॉर्ण कई पउंंट्स लिखने था बचारों मैं क्या-कई पॉंंट्स लिखोगे कि हाईडिन लों डिस्टेंस त्रांपमेशन इस डन ऑन हाई वॉल्टेज हाई वोल्टेज की हेल्प से हम लॉंडस ट्रांपिर कराते क्वाने अद आ एकजाम में आता है और कहानी क्या है मेरे दोस् तो ऐसे ना एक बॉक्स टैप का होता है ठीक है आप देखना कभी इसको रियल में तो आपको दिखाएगा ऐसे पट्टिया लगाई जाती बहुत सारी पर मैं दो पट्टि लगा रहा हूँ अब तुम्हें इमेजिन नहीं कर भागे यह सरी क्या है तो अगर मैं आपको इमेज श क्या है अनेट से निकाल लोगे अंदर ना ऐसे ही बाइंडिंग होती है देखो यहां पर ऐसे बाइंडिंग की जान रहा करते हूँ यहां से यहां से हम कहीं से कई यहां पर हमें कोई लगा देते हैं कि कई से समझाता हूब और यहां पर भी हमें कोई लगा देते हैं यहां भी coiling करते हैं अब आई आप पे डिपेंड करता है कि आप coiling कैसे कर ओगे मैं यहाँ पर ज्यादा coiling कर रहा हूं देखो देखो और यहां से मैं output लोंगा output मतन्द मुझे आगे जहां भेजना मैं भेज सकता हूं अब कहानी को समझना दिल से और दिमाग से कहानी यह है सागर बात ने हंसिता नियंता है कि आपने कहाणी समझी है में इसका जो प्रेंसिपल समझा रहाऊ है यह जो सब्सक्राइब क्या ओंग्रम द्षिस यह किस नियम पर काम करता है यह काम कि इसके लोगा के गत्रों कि तका सबस्ते हूं old insists ऐसे कि होतले हैं आप अधिक वड़ прalosa सफ्नीन जुए अज़ा जी अगर और को तो सक्षाओंत कर्वाट्ट में इसको ट्राम में सक्ष क्थार एड़ distraction कि षक्षार पढ़ा आप लोग ने कि पहले में अगर करेंट चेंज हो तो दूसरे में ओटोमेटिक करेंट पैदा हो जाता है तो होगा क्या जैसे ही डैम से करेंट यहां पर आएगा जैसे डैम से वह तर्वाइन से पूरा सेटप से करेंट इसमें आएगा ओटोमेटिक करेंट इसमें भ पीसिकल टूडी वाई यह ओता है एवस्का फॉरमल लो यहां पर रे को पहला हुआ इवन मांड रहे तो यहां पर टी वाइड यहां मांडुकि नंबरी कोईश च áबे लगе करने जा रहे ऑच्कgo तो इंपोर्टेंट कॉल है आप इससे नोट करो इंपोर्टेंट कॉल मतलब को डिलिवरी वाला बंदा आया है एक्चलिन मेरे को कोई चीच खड़ी दना है तो मैंने उसके लिए कार्ड बन वाया एया माई करवा सकते हैं तो ना कार्ड से इजिली देखो दोस्तो देखो कानी यह है कि हमने बोला कि यहां का जो EMF होगा वह होगा D5 by dt N1 और यह आपका इंपूट वाला है बता है आपको इंपूट कि एक तरह से मालो यहां पर कितना इंपूट मिला है और यहां पर आउटपूट के अगर हम बात कर एक प्रकार से तो यहां अपर EMF कितना होगा E2 जो कि होगा D5 हमने बोला कोई लीकेज नहीं है कोई फ्लक्स लीकेज नहीं है कुछ भी लीकेज नहीं मान रहे हैं मान रिप्स पूरा पूरा एनरजी यहां तक पहुंचेगा तो D5 by dt यहापर क्या जागा एंटू अब एक चीज का हमेंसा ध्यान रखना है कि EMF number of turns पर डिपेंड कर रहा है यहां पर number of turns जादा रखेंगे तो यहां पर यहां पर नमबर अफ टरंस क्या रखेंगे कम ताकि यहां पर वोल्टेज क्या रहे है एक तरह से कम वोल्टेज क्या रहे है लेकिन यहां number of turns बढ़ाने से क्या होगा बताओ यह में बढ़ जाएगा तो लो भाई क्या होगा यह स्टैप अप यानि कि अगर आप अन्टू नमबर अफ टरंस आफ सेकेंड बढ़ा कर देते हो number of step down ठेक है तोगर आपका end to छोटा पर गया एंटू बतलब यहां का कम पर जाए क्या हो जाए कंप पर जाए तो इसको बोलते हैं step down इस्टैप डाउन ट्रांसफॉर्मर इसको भी छोड़ो लेगिन यह कम होना चीए तो यहीं ट्रांस्फॉर्मर्मर्य इसके फॉर्मले देख लेते हैं तो फॉर्मल एक डिवाईस है जो वोल्टेज को आप डाउन करने एकाम आता है यह किसके ऊपर काम करता है यह काम करता है mutual inductance पे, mutual inductance क्या कहता है, if the current changes in primary coil, induced current appears in secondary coil, लिख देना mutual inductance के बारे में लिख दोगे? ठीक है, तो यहाँ पर please mutual inductance के बारे में यहाँ पर लिख देना, क्या कर देना? लिख देना, मेरे students, ठीक है? ठीक है? चलो, तो कहानी यह है, अब mathematics की बात करते सुनो, formulae, numerical solving के लिए कुछ formulae की बाते करने है, तो पहला आप ध्यान रखिए, देखे, पहला क्या हम मान रहे है, कि अगर हम divide कर दे e2 by e1, तो क्या निकल के आएगा मेरे मुर्ख दोस्तो, ध्यान दो, मेरे प्यारे प्यारे संदर संदर बच्चो, देखे, अगर e2 और e1 को divide देखे, और बहुत basic question आता है, इसके उपर, दूसरा क्या हम formula बना रहे है, ध्यान देजिए, हम मानते है, no power loss, हमने कही दिया, यहाँ पर कोई भी energy का waste नहीं हो रहा, तो power of first equal to power of second, power of first equal to power of second, तो देखे, e1 i1 is equal to e2, कई लोग बोलेंगे यह कहां से आगया, भीया, पावर voltage into current, voltage into current, यहाँ से बहुत अगरी बात पता लगती है, बहुत अगरी बात क्या पता लगती है, देखो, e1, चलो, e2 by e1 निकालो, क्या आएगा, बताओ, e2 by e1, आपका आएगा, i1 by i2, करके देख रहे हैं, यकिन नहीं हो तो, अरे cross, मैं, यार, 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 य इतनी बड़ी बात है, इतनी बड़ी बात है, हमें लग रहा था, कि transformer भगवान है, voltage को बढ़ा रहा है, voltage को घटा रहा है, voltage बढ़ारे का मतलब क्या है, energy आपने बढ़ा दी, अगर मैं ऐसे बहू कि भाई, मैंने voltage को बढ़ा दिया, तुम कह रहे है, energy कैसे बढ़ जाएगी energy cannot be created, nor be destroyed, तुम तो law of conservation of energy को खतम कर रहे हो, तो physics का सबसे बढ़ा नियम है, law of conservation of energy, physics का सबसे बढ़ा नियम है, तुम कहरे, voltage बढ़ गया, नहीं भया, voltage बढ़ा है, पर किसी घाटे के साथ, मैं समझा रहा हूं, देखो, क्या घाटे के साथ, समझना मेरी बात को, कि ये formula हम आउट्पुट में, voltage को बढ़ा होगे, तो current तुम्हारा घट जाएगा, क्योंकि E2 और I2 दोन आपस में क्या है, inverse, यहनि transformer तुम्हें बेफ़पो बना रहा है, वो तुम्हारा voltage बढ़ा रहा है, और current को घटा रहा है, ताकि energy conservation रहे है, नहीं समझा बढ़ी बात को, जैसे म 2 रुपे का सिक्का है ले ले, कहे रहे हैं, कहे रहे हैं, 2 रुपे के नोट देखे निए गया, लिए होटे थे तुम्हो Alea, तो यहिए वाली बात है, छुब जा बात सणो, तो पहले तुम्हारे पास 500 रुपे के नोट और 2, फिर बाद में, बाद में क्या हुआ, बाद मे यानि कि अगर तुम्हारा 500 को 1000 किया जा रहा है तो 2 रुपे को 1 रुपे के जा रहा है तो बात बरावरी है तो ट्रांस्फोर्मर कोई जादू नहीं है बस होगे ऐसा डिवाइस है जो आउटपूट करेंट को बढ़ा सकता है तो आउटपूट वोल्टेज को बढ़ाएगा तो हागे करेंट को घटा आदेगा तो क्या यहां पर law of conservation of energy वैलिड है हाँ जी तो एक्जाम में कुशन आता है कि क्या transformer के केस में law of conservation of energy उबे होता है उबे बच्चा कहता है अरे वेटे बढ़ जाता है हमें बढ़ जाता है यह तो बढ़ जाता है हमें पता ही है हावे energy तो मेरा नीट का वेपर बहुत बढ़िया गया है ठीक है अरे ऐसी मैं बोलते रहा हूं बच्चों की गलती क्या है बच्चे सारे concepts को नहीं सीखते मैं ऐसी मजाक उड़ा रहा हूं मजाक मजाक कर रहा हूं मैं यह कह रहा हूं अगर आप इमांदारी से पढ़ते सच बोल रहा ह है एक सो एक सो असी में से एक सो असी नीट नीट के जो भी उसका चल रहा है पता रही क्या चल रहा है कि हां जो भी है क्यारे सर कुछ नहीं करना है एंसियाटी लेवल बढ़िया से पढ़ना है इमांदारी से पढ़ना है रिवीजन करने शॉर्ट नोट्स बनाने है और बह तो यही कहा रहा हूं कि देखो यार, things becomes easy, वह बच्चे काफी, मतलब हार्ड वर्किंग भी रखता है इसकी बातों से, बहुत हार्ड वर्किंग लडगी है, ठीके नाम याद न्याद न्या रहा है, मतलब नाम मेरे को याद ही न्या रहा है, तो कहानी यह है बिटा कि, देखो आपको फॉर्मुला क्या कहता है पता होना चीब, बहुत ही मांदारी से पढ़ना है, बचे का करते हैं ऊपर उपर से पढ़ लिया है, और ऊपर से पढ़ो को तो कैसे नीट निकलेगा, कैसे कोई भी एक्जाम निकलेगा, आपको बहुत गहराई से जाना पड़ेगा, तो आपके पास इन दोनों फॉर्मुला की हैल्प से आप कोशन कर सकते हो, यहाँ पर कुछ थ्योरिटिकल बाते हैं आपको बता दू, थ्योरिटिकल बाते क्या होती है, कि अगर हम उने देखो, जान दो, ई2 बाई एवन दिखर आपको, इसको ना आर बोलते हैं, वैसे ही, एन अरे आई टू पता है, यह आर क्या होता है, बता है किसी को, बिहार वाला नहीं, ठीक है, देखे, आर का बतला है, ट्रांस्फोर्मेशन रेशियो, क्या बोलते इसको, ट्रांस्फोर्मेशन रेशियो, ट्रांस्फोर्मेशन रेशियो, देखे, यह ट्रांस्फोर्मेशन रे गदाऊन है नमबर उफ टरंस का रिशो है अरे परी फिलिक्स में एन टो एन बनबन बताने क्या होता है एन वन मतलम भी नमबर ऑफ टानीशन फॉर्स टैन्ट मतलम फॉर्स्ट अर तुमतलम नमबर अभ ट्रंस अफ बाइंट आर आई वन भाई तो एन टुब उए एन वन एटू बाई एवन आर मतलब transformation ratio अब एक और छोटी सी बात जो आपको दिल में जहन में दिमाग में रुख जाओ पहले कि यह स्विच आफ हो जागा रिकॉर्डिंग वाला सिस्टम हमारा सारे competitive exam ना यकीन मानों दिल से बोल रहा हूं मैं बहुत टफ नहीं है यार बहुत टफ सच में नहीं है अगर आप इमानदारी से चीज़ों को पढ़ते हो अगर आप मतलब आपको ना एक सपना से जाना पड़ेगा तभी आप मैनत कर सकते हो मतलब आपको किसी को ड्रीम करना पड़ेगा कि यह मेरे को चाहिए और उसके पागल होना पड़ेगा कैसे आप कुछ ऐसी चीजी सोच लो जो आपके अउकास से बाहर है उसके लिए महनत करो इसमाल लो किसी को सोचो कि मेरे को ना बढ़िया सा घर लेना है एक बढ़िया से गारी लेनी है अब उसके पीशे मेरा एक सिंपल सा एम है कि रहने के लिए एक बढ़िया सा घर लेना है ठीक है मतले सिंपल से रहने के लिए कम से कम एक घर होना चाहिए वह लेना है यह अपने लिए कार लेना है या फ्यूचर के लिए अपने बच्चों के लिए या किसी चीज के लिए भी कुछ बढ़िय या फ्यूचर सोच के कुछ ना एम बनाओ, अपने आपको जीरो पर मानों, यह भी मत मानों कि आपने विदे कुछ पढ़ा है, जीरो पर मानों कि भई मैं बिल्कुल जीरो पर हूँ, उस एम को दिन रात सोचो, सच में वो लाइन बहुत हेट करती है, सपने वो जो तुम्हें सोने न दे, सच है यह, मेरे को फर्क ही नहीं परता है, रात को चार बच जाते हैं, काम करते हुए, पांच बच जाते है, छे बच जाते है, दो घंटे सो गए, तीन घंटे सो गए, हेल्थ, थोड़ी हेल्थ पर ही फाक्ट आएगा, मानता हूँ, लेकिन आप अगर एक्सरस पेपर लो, पेपर पर टारगेट लिखो कि भाई मुझे ये वाला काम करना है, इस चाप्टर का रिवीजन, इस चाप्टर का शॉर्टन, मुझे माईंड मैप बनायाना और प्समोलाशी बनाना है, और जब तक वह काम ना आप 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 सोना ही, सोना ही नहीं है, ऐसे करने अब यहां पर कहानी को समझना तो अब को बता दिया टालने रही और खाड़ी अगर कोई लॉस होगा आगर कोई लॉस होगा तो क्या लॉस होगा ट्रास्फॉर्मर के अंदर तुम यहाँ पर लॉसे की बात किरते हैं कि यहाँ पर लॉसे की बात किरते हैं बाइज जितना भी होगा हीट लॉस तोगा और ज्या जीट होगा है हमीं। हमम समस्ते हो ... मतल। के रूप में एनर्जी होगी अवासे से करता है अब द2 करता है यह हो कि पर दो लगिया, जितना आप सोच रहे हो कि जितना यहां पर Flux होतना हो पहुच दो रहे रास्ते में लीक भी तो हो सकता है चलिए Flux सब्सक्राइब तुम दूनों की करवाद है क्या आपस में लगे हुए तुसको देख क्यों रहे फिर अच्छा वह देख रहा है तुम भी देखोगे अच्छा बहुत वह यार अध्यां दो यह बोतल लेन देन में टाइम लगा रहे हैं दो सब मतलब क्या होता है जीजए ट्रांस्फर्मर है अब कुछ विए सूचिए है अगर आगर करेंट वहाँ पर है אות हो दो मिटी करेंट है तो मेंगनेट फिल्द भी होगा तो जब मेंगनेटिक फिल्ड यहाँ पर लोहा ही को है यह कोई अपर उपक्तुल्स की कि मैंगनेटिक फिल्ड हो यहा Southeast जिसके विए से यहीट हो जागा, क्या हो जागा, समझभाए एडी करेंट क्या होता है, तुम्हारे स्लेवस में नहीं आसी बताया है, वह आया कार्ड, आ रहा हो एक मिनिट उको, सुनो, कहानी क्या है, जो शीट होगी उसके, किसकी ट्रांसफ़र्मर की, उससे मैगनेटिक फ च्धीलत कराएगा, तो वहाँ पर क्या होगा एक करेंट, समय को है एडी करेंट, को बचाहिग बहुते है तो और आटी करेंट का मतलब है एक करेंट समझाता हम देखो, करेंट को बलक अफ मटेरियल, बलक पूरे में, बलक गशल सब्सक्राइब करेंगे तो अगर आपको एडी करेंट को पैदा नहीं होने दिना है तो आप प्लास्टिक से इसको एलिमिनेट कर दो प्लास्टिक लगा दो तो यह चीजे होती है पर अभी हमने बेसिक बात इस समझा ठीक है बांगी को कंट्रोल नहीं कर सकते हैं हमिंग लॉसका इसक्रोल कर सकते हैं काई करके बढ़िया तो यह आपका हो गया ट्रांस्फॉर्मर आप इसे नोट कीजिए फिर हम पढ़ेंगे हमारा लास्ट टॉपिक है शप्टर का एसी जन्रेटर इस्टार्ट करते हैं लास्ट टॉपिक एसी जन्रेटर आप बताओ क्या यह नाम आपको मुर्ख बना रहा है यह नाम आपको बना रहा है मुर्क कौन कहया है हम पहली से ऐसे बनानी सकता है और च्छों दोस्तों एसी जन्रेटर एक ऐसी चीज है जोमिस्लीडिंटिक अविश्ण क्रियास कर रहा है क्योंकि एक से और आ कि रहा है Carson Energy को हमने जनरेट कर दिया Energy cannot be created cannot be यानि cannot be created na तो energy क्रेट नहीं सकता तो यह misleading है energy कभी create नहीं होते तो सरे एसी जनरेटर में होता क्या है current आता है फ़र किसी और बज़े से किस वज़े से सम्झाते हो लिए हे यहांपर बहर है कि यह होऊता है और हाई रफटारमें पानी आ रहा है। और हमने क्या किया है बगल में ही बगल में एक सेटप कर रखा यह सेटप आपने मेरे से बड़ा सा इलेक्ट्रो मगनेटिक इंडक्शन में फिर भी मैं आपको रिवाइस करवा दू देखिए इस सेटप की खास बात क्या है कि यहां पर एक कोईल है कोईल जिसमें नंबर अफ अब यहां से बैल्डिंग करके एक्सिस निकाला है यहां पर होते है slip rings इसका नाम क्या होते है इस रोड को रोटेट कराने में हेल्प करते है इसका नाम होता है S1 S2 लिख देता हमें चलो और यहां से हम इसका वो ले सकते है आउटपोट जो करेंट पैदा होगा उसको हम ल तो यह लोड का मतलब कुछ भी लगा दो, पंखा, AC, Transformer, इंसान, जो मर्ज लगा दो, ठीक है, तो यह S1, S2 का नाम होता है, Slip Rings, समझना भी रुख जाओ, अभी हम AC generator पढ़ रहे है, S1, S2 का नाम है, Slip Rings, क्या नाम है, Slip Rings, यह क्या करता है, helps in rotation, helps in rotation, helps in rotation, rotation में help करता है, rotation मे है, help, क्या करता है, helps in rotation, आप कहानी समझाओ, कहानी यह है, कि यहाँ magnet का North Pole, यहाँ magnet का South Pole, और हम क्या करते है, यहाँ से माल मैंने पंखे लगा दिया ऐसे, इसको बोलते है, turbine, क्या बोलते है, turbine, अब जैसे ही, मैंने बहुत rough idea ले रहा हूँ, आप लोग को समझाने के लिए जैसे यह पानी तेजी से जटके से, पाइट के थुरू या कैसे भी, जैसे बहुत तेजी से इस पंखे से ठखाएगा, क्या पंखा घूम जाएगा, तुम लोग की beef बढ़ा देता, मलाक कर रहा हूँ, जैन ido, कहानी यह है, नक्सान आपका हो रहा है, हमारा हो रहा है, सबक वाला पार्ट ऐसे टर्वाइन घूमेगा तो समझो तो इससे जुड़ा हुआ जो रहोड हमने लगाया रहोड बैल्डिंग करके क्या यह भी घूमेगा और जब गूमेगा और जब में एक कोईल घूमेगा क्या वह रहा है मैगनेटिक फिल्ड में कोईल घूमता है तो इससे लिवे पैदा होता है क्या पैदा होता है क्योंकि हम लोग ने पढ़ा है इसे न होता है डीफायवड़ जिट्यू जहां पर न होता है नमबर खुण अब यहांपर अगर आगर बात करें तो यहां पर अन की सब्सक्रेंट लोगात्ogo चम्होछ पाइज निटेटा होका है कि जो ताइम लोग ada ट्रम को होता है तुछ व्21 मेलम मेंस तर। तो एक चाहिए और बी जगा बी एक जगा ए और डिफ्रेंसियेशन ऑफ कोस्त आ होता है देखो यार प्लीज मुझे माफ करना कर तुम्हें इतनी बात नहीं कहता हूं यह तो डिफ्रेंसियेशन एंटीग्रेशन एंटेल लगाए लगाए करवा तेल इस अब लोग अभी तम के नहीं सना करवा तेल देशना अरे गाना था बहुत फेमस हाँ कोने खेल अभी तो महके कर वा तेल ऐसा कुछ था हो चलो सुन ध्यान दू प्लीज तो सरसो तेल होता है इसका बतलब ठीक है सरसो का तेल मुहें तुझे पता है कि अच्छो रहा है है सरसो तेल तो युहीं बदनाम है सरसो तेल तो चलो चुब जाओ यह माइनस यह नवाव क्या होताब यह दिखता है ? तो यहां पर लुद्वाव नुट। मतलब है नवाव neural तो यहांपर अनुट। तो आपने का इसको देखा है तो यह जो EMF इसका नाम है Alternating EMF, क्योंकि यह जो EMF है, साइन का फंक्शन है, अगर हम EMF और टाइम का अगर आप बनाएंगे बिटा, मेरे सुन्दर, मेरे बच्चो तो वह ऐसे होता है ऐसे होता है, क्योंकि साइन का फंक्शन है, यानि यह EMF बार-बार चेंज होगा, बार-बार क्या होगा? चेंज, अगर हम इसी को कोईल के रजिस्टेंस से डिवाइड कर दे, तो यह E के निचे क्या जाएगा? आर, यहाँ E के निचे क्या जाएगा? आर, यह साइन ओमेगा आर, यही तो alternating current है, alternating current, तो इसका graph कैसा आता है? ऐसा, sinusoidal graph, क्या आता है? sinusoidal graph, यानि कि इस बार जो current की value होगा, अपने आप चेंज होगी, current की value कब 0 होगी? जब 0 degree पर current क्या होगा? 0, 180 degree पर current क्या होगा? मतलब sign का function है, क्या है? sign का function, क्या आप मेरी बात समझे? यहीं, ग्यारा, नो, आट, जीरो, पंदरा, सोला, नो, जीरो, तो current change होता है, current, और जब current change होगा, तो हम बोलेंगे alternating current, तो आप सुनो, मैं आपको क्या कह रहा था, कि energy cannot be created, not be destroyed, हम यह कह रहे थे, current पैदा हो गया, AC generator, current पैदा हो गया, वावावावावावावावावावावावा यानि की kinetic energy, यह पानी का energy ही turbine को खुमा रहा है, और turbine के घूमने के बएसे लोहा घूम रहा है, और लोहे के घूमने के बएसे coil घूम रहा है, यानि की current जो है, पैदा नहीं हुआ है, अच्छली में, यहां की mechanical energy, क्या बहुत है, mechanical, kinetic potential यह सबना, mechanical energy, आपको electrical में मिला है, यान energy convert होता है, एक form से दूसरे, जैसे for example, देखो, अभी मेरा हाथ है यह, अब देखो, अब मेरे mechanical energy से क्या हो गया, heat energy पैदा हुआ, यह पैदा हुआ, heat, तो मेरे mechanical energy से heat पैदा हुआ है, वैसी वो जो dam की energy है, dam को देखते हैं, उचाई पे बनाते हैं, पानी को उचा कर देते है फिर छेट करते हैं, उपर से पानी को नीचे गिराते हैं, ताकि तेजी से पानी के energy जाता हो, तेजी से घूमे टरवाइन, तो हम mechanical को किस में convert कर रहे है, electrical energy में convert कर रहे है, यानि कि हमने AC generator में AC को generate नहीं किया है, तो यह इसकी theory थी भाई, चप्टर आपका, समाप थोता है, कुछ रहे गया, तो मुझे बताओ, मैं करा जिता हूँ, कुछ रहे गया होगा, तो कर बादेंगा या लग से, रहे गया कुछ, ठीके मेरे प्यारे बच्चों में तो यह चाता हूँ कि आप लोगा खूब भला हो, आप लोग की जो भी situation है, उससे उठो आप लोग, तो यह यहाँ पर, mechanical energy is converted to electrical energy, लिग रहता हूँ मैं, ME converted to EC, electrical energy, और एक और बात, मैं request कर रहा हूँ, अभी भी लेट नहीं हुआ है, याकिन मानो, लेट कभी होता ही नहीं है, एक्चुली मैं हकिकती है कि बच्चा पढ़ना ही स्टार्ट करता है आपका नोवंबर के टाइम पे, अक लेट कभी नहीं होता है, जब आप, जब आप स्टार्ट कर दोगा ना दिल से बहुत बढ़िया से महनत करने को ready हो, आप आगे बढ़ोगे, 11 सबकी बरबाद होती है, 12 आधी सबकी बरबाद होती है, लेकिन अगर दिल से महनत करोगे, ऐसा थोड़ी होगा कि चीज़े तु जो भी सिच्वेशन है लाइफ में, हेलो एवरीवन, अरे नोर्स को खुद क्यों ने बनाती हूँ, करेंट सेंस्टिविटी चेप्टर 4 में था बटा करा दिया मैंने, विसाल बटा देखो और नोर्स बनाव जो लिखा है उसको देखो नोर्स बनाव वही लिखो, अगर को कॉंसेप्स तुमारी जेव में डाल दिया हमने, जेव फटी थी, क्या बात कर दो, ऊपर वाली जेव में डाला थे लो, हेलो सर नोट्स दे दो, अरे नोट्स मेरे पास है, मैं डाल सकता हूँ, और आप खुद क्यों नहीं बनाता हूँ, मैं समझ नहा रहा, हेलो एवरीवन एक पर all clear लिख देंगे, मेरे सारे बच्चे प्यारे प्यारे, all clear लिख देंगे, एक पर दोस्तो, यस जस्वल क्या बात है, वाई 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 एवरीवन, lots of love and blessing, भगवान आपका भला करे, टेक केर, लव यू आल, अच्छा तुम लोग मुझे एक बात आओ,